चलिए बाबा, आज मैं कराने वाला हूं एक जबरदस्त chapter, A plus graded chapter है, छह मार्क इस चैप्टर से आएगा ही आएगा। चलिए शुरू करते हैं समझना वैल्यूएशन का chapter, valuation under custom, valuation under GST हो, वैल्यूएशन अंडर कस्टम्स हो, दोनों का थॉट प्रोसेस सेम है और एग्जाम में दोनों से एक क्वेश्चन आना पक्का है। चलिए शुरू करते हैं समझना chapter number four of your customs, जिसका नाम है वैल्यूएशन। सर ये चैप्टर का लिंकिंग दीजिए। देख बेटा क्या होता है, आप जब इंडिया के बाहर से गुड्स इंपोर्ट करते हो, पहला चैप्टर बेसिक चैप्टर था, सेकंड चैप्टर में हमने सीखा कि इंपोर्ट कैसे करते हैं सर, सेकंड चैप्टर में हमने ये सीखा एक्सपोर्ट कैसे करते हैं। यस सर, जब भी एक बार गुड्स इंपोर्ट हो जाए तो जब गुड्स पोर्ट पे आ जाते हैं तो सर आपको बिल ऑफ एंट्री फाइल करना होता है। यस सर, हमें बिल ऑफ एंट्री फाइल करना होता है। बिल ऑफ एंट्री जब फाइल करोगे तो आपको कस्टम ड्यूटी देना होता है। Custom duty is equal to value into rate of duty into rate of exchange. सुनिए बाबा, एक्सपोर्ट ड्यूटी के लिए भी कैलकुलेशन सिखाऊंगा, लास्ट में सिखाऊंगा क्लास का, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन समझा दूंगा, टेंशन मत लीजिए, करा दूंगा। अभी के लिए आप ये समझिए कि अगर आपने कुछ गुड्स इंपोर्ट किए हैं तो आपको देना पड़ेगा कस्टम ड्यूटी। कस्टम ड्यूटी होता है value into rate of duty into rate of exchange. Sir पिछला चैप्टर जो क्लासिफिकेशन का चैप्टर था उसमें हमने सीख लिया था कि rate of duty correct classification कैसे करना है। करेक्ट क्लासिफिकेशन करोगे तो करेक्ट आइटम का रेट ऑफ ड्यूटी मिल जाएगा। यस सर, इस चैप्टर में पहले हम सीखेंगे section number 14 read with custom valuation rules, जो आपको बताएगा कि कस्टम में वैल्यूएशन कैसे करना है। जैसे जीएसटी में होता है, ट्रांजैक्शन वैल्यू लेते हैं, कुछ ऐड करते हैं, कुछ डिलीट करते हैं और वैल्यू आ जाता है। वैसे ही यहीं पे भी हम कुछ वैसा ही सेम सिमिलर कुछ एक्टिविटी करेंगे। सर रेट ऑफ ड्यूटी जो है वो तो आपने ऑलरेडी बता दिया था। यस बाबा, मैंने बताया था कौन सा क्लासिफिकेशन लेना है आपको, करेक्ट क्लासिफिकेशन बताया था कि अगर आपका समझ लीजिए इंडिया के बाहर से ये आइटम आया है तो इसको आपको कैलकुलेटर में क्लासिफाई करना है या टाइपराइटर में क्लासिफाई करना है, वो हमने सीखा था। ठीक है, करेक्ट क्लासिफिकेशन करोगे तो करेक्ट रेट ऑफ ड्यूटी मिलेगा। अब किस दिन का रेट ऑफ ड्यूटी लेना है, समझ लीजिए रेट ऑफ ड्यूटी चेंज हो गया तो किस दिन का, विच डेट का rate of duty is to be taken, वो हम सीखेंगे इस चैप्टर में सेक्शन नंबर 15 में। ठीक है सर, उसके बाद ये भी हम सीखेंगे कि रेट ऑफ एक्सचेंज कौन सा लेना है। देखिए बाबा, रेट ऑफ एक्सचेंज क्या होता है, generally rate of exchange notified होता है। जनरली क्या, हमेशा सीबीआईसी नोटिफाइड होता है, सीबीआईसी नोटिफाई करता है। लेकिन सर सीबीआईसी का नोटिफाई किया हुआ किस दिन का रेट लेना है, विच डेट का रेट।
विच डेट का rate has to be taken, वो हम सीखेंगे। सेक्शन नंबर 14 का एक प्रोवाइजो है, प्रोवाइजो बताएगा कि आपको रेट ऑफ एक्सचेंज किस दिन का लेना है। तो अब हम समझने वाले हैं वैल्यू, वैल्यू सेक्शन नंबर 14 पढ़ेंगे, read with custom valuation rule पढ़ेंगे। टेंशन मत लीजिएगा, कस्टम वैल्यूएशन रूल फटाफट सारे समझा दूंगा आपको, मजे से समझ में आ जाएगा। उसके बाद रेट ऑफ ड्यूटी लेंगे, रेट ऑफ ड्यूटी से रेट ऑफ एक्सचेंज मल्टीप्लाई करेंगे, आ गया बेटा कस्टम ड्यूटी आ गया। बस इतना ही सीखना है हमें। चलिए समझना शुरू करते हैं। आ जाइए वैल्यूएशन चैप्टर में। वैल्यूएशन का जो चार्ट है उसमें मैंने एक फर्स्ट चार्ट बनाया है। फर्स्ट चार्ट जो है वो इंट्रोडक्शन चार्ट है, ताकि आपको समझ में आ जाए कि वैल्यूएशन कौन सा लेना है। सुनिए, समझ लीजिए मैं एक एक्सपोर्टर के पास गया और एक्सपोर्टर को बोला मुझे चाहिए कुछ सामान इंडिया में। उसने मुझे बोला आपको कितना यूनिट चाहिए? मैंने बोला मुझे एक यूनिट चाहिए। उसने बोला ठीक है, हम एक काम करेंगे, आपका सामान फैक्ट्री के बाहर ही छोड़ देंगे, फैक्ट्री के बाहर से आप उठा के ले जाइएगा, एक सामान के लिए हम इतना टेंशन नहीं लेंगे। तो इसको बोलते हैं एक्स फैक्ट्री प्राइस। उसने बोला एक लाख रुपए लगेंगे सर, एक यूनिट मांगा तो एक लाख रुपए, ज्यादा यूनिट मांगूंगा तो कम रुपए लेगा। यस सर। तो अभी सुनिए, पहले मैंने उसको बोला कि ठीक है तू मुझे प्राइसिंग बता। उसने बोला सर अगर मेरी फैक्ट्री के बाहर से ही ले जाओगे तो मैं ले लूंगा एक लाख रुपए। उसको हम बोलते हैं ex factory price. Ex factory price क्या होता है? उसका प्रोडक्शन कॉस्ट प्लस प्रॉफिट को बोला जाता है। समझ लीजिए उसको प्रोड्यूस करने में गुड्स को अस्सी हजार रुपए लगे, उसने अपना बीस हजार रुपया मुनाफा कमाया और उसने आपको एक प्राइस बोला। उसको उसने अगर बोला सर ये मेरा एक्स फैक्ट्री प्राइस है, मतलब सारा जिम्मेदारी आपका है, आपको चाहिए इंडिया में गुड्स, राइट? तो आपको यहां से उठाना पड़ेगा उसकी फैक्ट्री से, ट्रक में डालना पड़ेगा, ट्रक से उसको कस्टम पोर्ट पे लाना पड़ेगा, पोर्ट में अनलोड करवाना पड़ेगा, शिप में लोड कराना पड़ेगा और यहां से इंडिया लेके आना पड़ेगा। सारा जिम्मेदारी आपका रहेगा। तो सर एक्स फैक्ट्री प्राइस क्या होता है? अगर आपको किसी एक्सपोर्टर ने बोला सर एक्स फैक्ट्री प्राइस अपना एक लाख रुपए है, मतलब आप क्या समझोगे एक्स फैक्ट्री से? आप ये समझोगे कि जो एक्सपोर्टर आपको दे रहा है सामान वो बोल रहा है मेरी फैक्ट्री से आके ले जा बेटा तू, और मेरी फैक्ट्री में अगर मेरी फैक्ट्री से लेके जाएगा तो आपसे लूंगा, समझ लीजिए एक लाख रुपए उसने बोला। एक्स फैक्ट्री प्राइस होता है उसका प्रोडक्शन कॉस्ट, बनाने में उसका कितना खर्चा हुआ, समझ लीजिए उसका बनाने में अस्सी हजार लगा, बीस हजार रुपए का मुनाफा। तो सर उसको हम बोलते हैं एक्स फैक्ट्री कॉन्ट्रैक्ट, जिसमें वो बस आपसे अपना प्रोडक्शन कॉस्ट और प्रॉफिट ले रहा है, बस बोलेगा सर आप आगे का खर्चा कर लीजिए, आपकी जिम्मेदारी है। ठीक है सर, समझ लीजिए मैंने उसको बोला और कोई ऑप्शन अवेलेबल है क्या, तो उसने बोला ठीक है सर एक और ऑप्शन अवेलेबल है, हम आपको एफएएस प्राइस देते हैं, फ्री alongside the ship price. ये प्राइस क्या होता है सर? अगर एक कॉन्ट्रैक्टर के साथ आपने, मतलब एक एक्सपोर्टर के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है, एफएएस कॉन्ट्रैक्ट जनरली क्या होता है, इंटरनेशनल ट्रेड में 11-12 टाइप के अलग-अलग टाइप ऑफ कॉन्ट्रैक्ट चलते हैं। कैसा सर? जैसा आप चाहो वैसा आप कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हो, अगर आपका एक्सपोर्टर वैसा कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए रेडी है। पहला कॉन्ट्रैक्ट एक्स फैक्ट्री, मैंने उसको बोला अरे यार एक्स फैक्ट्री से उठाना तो बड़ा दिक्कत का काम हो जाएगा, थोड़ा आगे पहुंचा दे। तो उसने बोला एक काम करेंगे सर, शिप के बाजू तक आपका गुड्स पहुंचा देंगे, फ्री अलोंगसाइड शिप, मतलब शिप के बाजू तक आपका गुड्स को पहुंचा देंगे। वो प्राइसिंग आपको अगर उसने दे दिया, अगर आपके और आपके सप्लायर के बीच में कॉन्ट्रैक्ट है फ्री अलोंगसाइड द शिप, तो सर एफएएस प्राइस में क्या-क्या इंक्लूडेड रहता है सुनिए। अगर आपको कॉन्ट्रैक्टर ने बोला एफएएस, मतलब कॉन्ट्रैक्टर बोल रहा है मेरी फैक्ट्री का एक्स फैक्ट्री प्राइस प्लस मैं उसी को लोड करवा दूंगा आपको शिप, मैं उसको ट्रक में लोड करवाऊंगा, ट्रांसपोर्टेशन लोकल भाड़ा वगैरह जो होगा वो दूंगा और गुड्स को पहुंचा दूंगा पोर्ट में। पोर्ट में जो भी सी एंड एफ एजेंट के मेरे चार्जेस लगेंगे वो लगने दीजिए, और मैं इस गुड्स को अनलोड करा के मेरी जिम्मेदारी रहेगी यहां तक पहुंचाने की। उसके बाद आपकी जिम्मेदारी है, आप उसको शिप को शिप में लोड कराइए, शिपिंग कंपनी से बात कीजिए, इंडिया लेके आइए, वो सब आपका जिम्मेदारी है, मैं पोर्ट तक पहुंचा दूंगा। तो अगर आपका एक एफएएस कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, एफएएस कॉन्ट्रैक्ट अगर मैं किसी के साथ करता हूं तो सर उसमें वो क्या बोलेगा, वो बोलेगा अंडर एफएएस कॉन्ट्रैक्ट मतलब क्या हुआ, एफएएस कॉन्ट्रैक्ट का मतलब होता है कि sir seller is required to deliver the goods alongside the ship, ship के बाजू तक वो डिलीवर कर देगा, मतलब पोर्ट तक डिलीवर कर देगा। आपको एक बात समझना पड़ेगा, यूएस से अगर इंडिया गुड्स आ रहे हैं तो यूएस पोर्ट पोर्ट ऑफ एक्सपोर्टेशन होगा और इंडिया प्लेस ऑफ इंपोर्टेशन होगा। क्या sir? US place of exportation होगा जहां से एक्सपोर्ट हो रहा है, इंडिया प्लेस ऑफ इंपोर्टेशन होगा। सुनिए, अब उसने अगर आपको free alongside ship contract दिया है तो उसका मतलब यह है कि मेरी जिम्मेदारी है यहां तक मैं पहुंचा दूंगा। All the expenses till the goods reach alongside the ship to be borne by the seller. Seller क्या करेगा, सारे खर्चे बियर करके गुड्स को यहां तक पहुंचा देगा। यहां तक आके रिस्क उसका है सर, यहां जैसे ही गुड्स पहुंच गए उसके बाद रिस्क एंड रिवॉर्ड आपका हो गया, आप जानो आपका काम जाने, ऐसा बोलेगा वो। Risk of the goods transfer to the buyer, he is required. आपको क्या करना है, अपने गुड्स को लोड कराना है, कोई भी अगर ड्यूटी एक्सपेंसेस वगैरह देने हैं यूएस पोर्ट में तो आपको देने हैं, और यहां से जो भी ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा होगा वो देके गुड्स को इंडिया तक लाना है। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। सुनिए, तो मैंने आपको बोला अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट होता है एक्स फैक्ट्री प्राइस, तो सर एक्स फैक्ट्री प्राइस मतलब वो तो अपनी फैक्ट्री से बोल रहा है, आपकी जिम्मेदारी है, तो वहां से लेके इंडिया तक लाने का खर्चा आपका। अगर आपके कॉन्ट्रैक्टर ने बोला, अगर आपके एक्सपोर्टर ने बोला कि सर हम आपको एफएएस कॉन्ट्रैक्ट देंगे, मतलब वो बोल रहा है शिप के बाजू तक लाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी, शिप तक, शिप के बाजू तक अगर गुड्स पहुंच गए उसके बाद सारे रिस्क एंड रिवॉर्ड आपके, आप जानो आपका काम जाने, खर्चे सारे आपके लगेंगे। ठीक है, अगर सर मेरा एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ FOB contract, sir FOB contract क्या होता है? सेलर ने आपको बोला एफओबी दूंगा, एफओबी का मतलब क्या होता है? फ्री ऑन बोर्ड, मतलब यहां तक तो लाई गई, इसके बाद शिप में ऑन बोर्ड भी करवा के देगा, मतलब एफएएस फ्री अलोंग साइड कॉन्ट्रैक्ट का जो भी प्राइस होगा उसमें जो भी लोडिंग चार्जेस होंगे वो लोडिंग चार्जेस भी इंक्लूडेड रहेंगे। तो अगर उसने एफओबी प्राइस आपको दिया है, मतलब आपको समझना है एक्स फैक्ट्री प्राइस से आते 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 गुड्स अलोंग साइड द शिप आ गए, उसके बाद जो भी शिप में लोडिंग के खर्चे होंगे, जो भी एक्सपोर्ट ड्यूटी होगा वो भी देगा एक्सपोर्टर, और आपको एक एक्स फैक्ट्री आपको बताएगा एफओबी प्राइस। एफओबी प्राइस मतलब आपको ये समझना है, ठीक है, मेरे गुड्स पोर्ट पे, यूएस पोर्ट पे आ जाएंगे, मतलब उसके पोर्ट ऑफ एक्सपोर्टेशन तक आएंगे, एक्सपोर्टेशन से ले, एक्सपोर्टेशन पोर्ट से शिप में लोड भी करवा देगा, एक्सपोर्ट ड्यूटी भी दे देगा, मतलब आपका टेंशन और कम है, तो आपको वो एफओबी कॉन्ट्रैक्ट देगा अगर वो उसने आपको एफओबी कॉन्ट्रैक्ट दिया। ठीक है सर, उसके बाद का खर्चा, यहां तक इंडिया तक लाने का खर्चा, ये सारा आपका है। ठीक है सर, तो एफओबी कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है? The seller is responsible for loading the goods on the ship, all the expenses from the factory till the goods load in the ship, till loading of goods in the ship are undertaken by the seller. Post loading, the risk of the risk is transferred to the buyer who has to bear transportation and insurance. मतलब इंडिया तक लाने का खर्चा अब आपका है। ठीक है, मैंने उसको बोला अरे बेटा बहुत सारा क्वांटिटी का ऑर्डर दूंगा, इंडिया का सीआईएफ प्राइस बता, इंडिया में पहुंचा के देना पड़ेगा आपको। उसने बोला क्वांटिटी ज्यादा है, ठीक है चल सीआईएफ कॉन्ट्रैक्ट दे देता हूं। ठीक है, सीआईएफ कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है सर? देखिए इंडिया के पोर्ट तक पहुंचने का जितना खर्चा है, कॉस्ट, इंश्योरेंस एंड फ्रेट, मतलब कॉस्ट मतलब क्या हुआ? कॉस्ट मतलब हो गया एफओबी। ठीक है, एफओबी के साथ वो इंश्योरेंस और फ्रेट देने का भी जिम्मेदारी लेता है, तो वो जो आपको प्राइस देगा उसको हम बोलते हैं CIF contract, cost, insurance and freight. Cost मतलब FOB cost plus insurance plus freight भी वो बियर करेगा, मतलब समुंदर का, समुंदर का या एयर से अगर आ रहा है एयर का ट्रांसपोर्टेशन, जो भी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है, प्लस यहां से लेके यहां तक इंडिया तक आने का जो भी समुंदर का मराइन इंश्योरेंस वगैरह लगेगा सर, या फिर अगर एयरक्राफ्ट में आ रहे हैं, व्हीकल में आ रहे हैं, जो भी cost of transportation and insurance है वो भी वो देने के लिए रेडी है और आपके गुड्स यहां तक पहुंचा देगा बोला।
सुन लीजिए, सीआईएफ कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है। शिप जैसे इंडियन पोर्ट को हिट कर गया, इंडिया पोर्ट ऑफ इंपोर्टेशन है, यहां तक के खर्चे को बोलते हैं कॉस्ट इंश्योरेंस एंड फ्रेट। और पता है आपको, आपको कस्टम ड्यूटी किस किस वैल्यू पे देना है? सीआईएफ वैल्यू पे देना है। तो आपको क्या सीखना है? आपको सीखना है अगर क्वेश्चन में दे दिया एक्स फैक्ट्री प्राइस, तो आपको एक्स फैक्ट्री प्राइस में सारे खर्चे जोड़ने हैं कि सर शिप तक गुड्स पहुंच गया, शिप में गुड्स लोड हो गया, शिप से चलते हुए गुड्स इंडिया पहुंच गए, इंडिया के पोर्ट को जैसे ही हिट कर लिया उसको हम बोलते हैं cost, insurance and freight, CIF value. CIF value is the value on which you are required to pay custom duty. आपको कस्टम ड्यूटी CIF value पे देना है। देखिए इधर, in if in CIF contract the seller is responsible for the goods for the expense till the port of importation. Port of importation क्या है? Indian port. Freight insurance is the responsibility of the seller. Post importation, unloading of the goods at the port, custom clearance, payment of duty borne by the buyer. मतलब यहां तक पहुंचा दूंगा सर, उसको बोलते हैं सीआईएफ वैल्यू। सीआईएफ के बाद सर जो भी खर्चा है वो आपका है, उसके आगे का बात नहीं किया जाता है। ठीक है सर, मैंने आपको चार कॉन्ट्रैक्ट सिखाए। अगर आपका एक एक्स फैक्ट्री कॉन्ट्रैक्ट होता है, एक्स फैक्ट्री में तो सर प्रोडक्शन कॉस्ट और प्रॉफिट ऐड होता है। अगर आपका एफएएस कॉन्ट्रैक्ट होता है, मतलब उसकी फैक्ट्री में प्रोडक्शन कॉस्ट, उसका एक्सपेंसेस जो भी हुआ, उसका प्रॉफिट वगैरह मिला के फिर गुड्स को लोड करके पोर्ट तक भेजने का, वहां पे यूएस पोर्ट में, बेसिकली यूएस में जो भी उसके खर्चे हो रहे हैं उसकी, उसको इंक्लूड किया जाएगा एफएएस में। एफएएस से फिर लोड होगा शिप में, तो सर शिप में लोड करने का और प्लस एक्सपोर्ट ड्यूटी पे करने का अगर वो जिम्मेदारी ले रहा है तो वो आपको एफओबी कॉन्ट्रैक्ट दे रहा है। फिर वहां से अगर इंडिया में पोर्ट गुड्स पहुंच गए तो उसको हम बोलते हैं, अगर इंडिया तक पहुंचेगा, पहुंचने का जिम्मेदारी ले रहे हैं तो सर उसको हम सीआईएफ वैल्यू बोलते हैं, cost, insurance and freight. And CIF value is the value on which you are required to pay custom duty. ये जो आपको वैल्यू है, वैल्यू मतलब सीआईएफ वैल्यू। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। सुन लीजिए, आपको एक बात का ध्यान रखना है, यूएस से लेके इंडिया तक आने के सारे खर्चे आपको जोड़ देने हैं। सर सुनिए, अगर मेरा गुड्स इंडिया पोर्ट को हिट हो गया, उसके बाद के खर्चे कुछ भी इंक्लूड मत कीजिएगा अपने वैल्यूएशन में। देखिए, शिप जैसे ही इंडिया पहुंच के इंडिया का बॉर्डर को, इंडिया के पोर्ट को हिट कर देता है, बेटा सारे खर्चे हो गए, बस उसी को वैल्यू बोलते हैं। अब समझ लीजिए, यहां से कोई अनलोडिंग हुआ सर, यहां से आपने पोर्ट ड्यूटी देके सर ट्रक वगैरह का खर्चा देके घर लाए, या समझ लीजिए यहां से आईसीडी में भेजा गया, इनलैंड कंटेनर डिपोट या कंटेनर फ्रेट स्टेशन। जो ये कंटेनर आईसीडी क्या होता है? आईसीडी ड्राई पोर्ट होता है। ड्राई पोर्ट मतलब सर आपके गुड्स आ गए सी पोर्ट पे, यहां पे। अब क्या होता है, दिल्ली के लोग हैं समझ लीजिए, अब दिल्ली के लोगों के लिए, हमारे लिए यहाँ पे दिल्ली में समझ लीजिए एक पोर्ट नहीं है, तो सर अगर दिल्ली में कोई पोर्ट नहीं है तो मैं कहां से एक्सपोर्ट इंपोर्ट करूं? तो गवर्नमेंट ने क्या किया, दिल्ली में भी एक पोर्ट बना दिया और उस पोर्ट का नाम दे देगा इनलैंड कंटेनर डिपोट। बेसिकली क्या होगा, गवर्नमेंट क्या करेगा, यहां से शिप से गुड्स को अनलोड कराएगा, यहां गुड्स लाके पोर्ट पे छोड़ देगा। और इस पोर्ट में बस एक ही डिफरेंस है, इस पोर्ट और इस पोर्ट में, इस पोर्ट में समुंदर नहीं है, बाकी ये पोर्ट ही आपका जगह है जहां आपको गुड्स देने हैं, जहां से आपको गुड्स क्लियर कराने हैं। याद रखिएगा, जैसे शिप यहां आ गया ना, इंडियन पोर्ट को हिट कर दिया ना, उसके बाद के अनलोडिंग खर्चे, यहां तक लाने के खर्चे कुछ भी ऐड नहीं होंगे, हमेशा याद रखिएगा। गवर्नमेंट क्या करता है, कभी-कभी एक पोर्ट के बाजू में इंडिपेंडेंट पोर्ट नहीं बनाता, एक कंटेनर फ्रेट स्टेशन बना देता है, क्योंकि मेन पोर्ट बहुत बिजी होता है, एक गोडाउन बना देता है। और गोडाउन में जब कंटेनर आ जाते हैं, आप जाइए गोडाउन से क्लियर करा लीजिए। तो ये मेन फ्रेट, मेन पोर्ट का ही एक एक्सटेंडेड पोर्शन होता है। तो अगर आप कंटेनर फ्रेट स्टेशन जाके क्लियर कराते हो तो भी याद रखिएगा, यहां जो खर्चे हुए, यहां से यहां आने के जो खर्चे हुए, कुछ भी इंक्लूड नहीं किया जाएगा। आपको बस एक लॉजिक याद रखना है, इंडिया में शिप आई, इंडियन पोर्ट को हिट हो गई, तब तक के खर्चे तो मैं डालूंगा अपने वैल्यूएशन में। सर इंडिया में जो भी खर्चे हुए, एट द पोर्ट खर्चे हुए, अनलोडिंग का खर्चा हुआ, सर लाने का खर्चा हुआ, कुछ भी इंक्लूड मत कीजिएगा। क्या आप लोगों को यह पॉइंट क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया है? क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं? यहां के खर्चे, अनलोडिंग के खर्चे कुछ इंक्लूड नहीं करना है। हमेशा जब तक एक शिप इंडियन पोर्ट को हिट ना करे तब तक के सारे कॉस्ट इंक्लूड करने हैं। और सर इसी को हम बोलते हैं assessable value. CIF value is only the assessable value जिसपे बेसिकली आपको ड्यूटी देना पड़ता है। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर हो गया। अब सुनिए, अब मैं आपको सेक्शन नंबर 14 पढ़ाऊंगा। सेक्शन नंबर 14 जब पढ़ाऊंगा along with cost, insurance and freight, हमेशा याद रखिएगा सीआईएफ मतलब cost, insurance and freight. CIF value, CIF value को ही हम बोलते हैं cost, insurance and freight. CIF value ही वो वैल्यू होता है जिसपे आपको ड्यूटी देने की जरूरत है। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब सुनिए, अब हम समझने वाले हैं सेक्शन नंबर 14। सेक्शन नंबर 14 आपको बोलता है सर आपके पास सीआईएफ वैल्यू तो है, लेकिन क्या होता है सीआईएफ वैल्यू को गवर्नमेंट बोलती है थोड़ा बहुत तोड़ मरोड़ के फिर एक अमाउंट बनाएंगे और आप उस पर ड्यूटी दीजिएगा। हाँ सर, हाँ बाबा, सुन लीजिए, समझ लीजिए। सेक्शन नंबर 14 जब हम पढ़ते हैं तो हमें along with custom valuation rules पढ़ना पड़ता है। कस्टम वैल्यूएशन रूल्स को मैंने इसी चार्ट में मिक्स कर दिया है और समझा दिया है। चलिए समझना शुरू करते हैं। आपके दिमाग में अगर एक थॉट क्लियर रहेगा कि यूएस से मैं गुड्स लिया, खरीदा, उसको यूएस में जो भी खर्चा हुआ, लोड करवाया, इंडिया तक लाया, तब तक का खर्चा इंक्लूड करना है। इंडिया में एक बार शिप हिट हो गया उसके बाद के खर्चे इंक्लूड नहीं करने हैं। ठीक है सर, सीआईएफ वैल्यू ही आपका असेसेबल वैल्यू होता है। सुनिए, सर एक बात बताइए मेरे को, समझ लीजिए एक मदर वेसल था, मुझे एक बात बताइए, आप बताइए, एक मदर वेसल था, बड़ा सारा शिप था, वो इंडिया के पोर्ट पे आ नहीं पा रहा था, तो मदर वेसल यहीं खड़ा हो गया, ठीक है, और अब छोटे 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 बोट यूज किए गए, मतलब यहां से अनलोडिंग कराया गया और इस बोट से गुड्स को यहां लाया गया। मेरा क्वेश्चन आपसे यह है, क्या ये खर्चे इंडियन पोर्ट से पहले हैं, क्या ये वैल्यू में इंक्लूड किए जाएंगे, यस और नो? आप सोच के बताइए। ये मदर वेसल का अगर कोई पार्किंग चार्जेस लिया गया, क्योंकि मदर वेसल पोर्ट तक आ नहीं पा रहा था, इसको बाहर ही खड़ा कर दिया, इससे इधर अनलोडिंग किए गए, अनलोडिंग का खर्चा हुआ, छोटे छोटे बोट यूज किए गए, ये छोटे छोटे बोट के जो चार्जेस थे वो आपसे लिए गए, क्या वो सीआईएफ वैल्यू में इंक्लूड किए जाएंगे, यस और नो? यस सर, इंक्लूड किए जाएंगे। मैंने बोला पोर्ट तक पहुंचने से पहले जो भी खर्चे होंगे सारे इंक्लूड होंगे। इंडियन पोर्ट तक पहुंचने से पहले जो भी ये खर्चे हुए अनलोडिंग के, मदर वेसल बड़ा वेसल को बाहर ही खड़ा रखा, उसके पार्किंग चार्जेस ले लिए। अब सुनिए, ये जो बड़ा वेसल होता है इसको अब बोलते हैं शिप। शिप का जो भी डेमरेज होता है, डेमरेज, डेमरेज मतलब ये शिप ने क्या किया, अपना एंकर फेंका और एंकर फेंक के यहीं खड़ा हो गया। तो ये जो शिप के पार्किंग चार्जेस होते हैं ना, शिप डेमरेज मतलब मदर वेसल का पार्किंग चार्जेस, इसको भी आपको इंक्लूड करना है। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब सुनिए सर, मेरे गुड्स आ गए यहां पे, अनलोड कर दिए, अनलोड करने के बाद पोर्ट पे ही पड़े रहे। अगर पोर्ट पे पड़े रहे तो पोर्ट पे क्योंकि आपके गुड्स पड़े हैं तो पोर्ट अथॉरिटीज आपसे डेमरेज चार्जेस लेता है। मेरा क्वेश्चन आपसे ये है, बता दीजिए, अगर आपके गुड्स अनलोड हो गए, उसके बाद अगर पोर्ट पे पड़े हैं और आपसे डेमरेज मतलब पोर्ट पे पार्किंग चार्जेस लिए गए, क्योंकि आपके सामान पड़े थे, सामान का कोई पार्किंग चार्जेस अगर लिया गया, तो सर इसका ये जो डेमरेज चार्जेस है क्या मेरे को वैल्यूएशन में इंक्लूड करना है? हमेशा याद रखिएगा, पोर्ट से पहले का खर्चा सारा इंक्लूड करना है। पोर्ट पे अगर कोई खर्चा हुआ कुछ भी इंक्लूड नहीं करना है सर, नहीं करना है, नहीं करना है, नहीं करना है। हमेशा याद रखिएगा, शिप जब तक पोर्ट आया तब तक के खर्चे सारे ले लूंगा, पोर्ट को शिप हिट कर दिया उसके बाद के खर्चे, अनलोडिंग के खर्चे कुछ नहीं लूंगा। बस ये कॉन्सेप्ट ध्यान में रखिएगा। डन सर, पॉइंट क्लियर है। आ जाइए समझते हैं वैल्यूएशन। अब सुनिए, वैल्यूएशन गवर्नमेंट ने सेक्शन नंबर 14 में 14.1 रखा है एंड 14.2 रखा है। सुनिए, सेक्शन नंबर 14.2 बोलता है, सेक्शन नंबर 14.1 बोलता है कि वैल्यू हमेशा ट्रा, ट्रांजैक्शन वैल्यू होगा। ट्रांजैक्शन वैल्यू मतलब सीआईएफ वैल्यू होता है, ठीक है। अभी के लिए आप ट्रांजैक्शन वैल्यू मतलब सीआईएफ वैल्यू लीजिए, ठीक है, अभी के लिए।
मेरा और उस बंदे के बीच में क्या ट्रांजैक्शन वैल्यू है? सर जैसे जीएसटी में सीखा था transaction value is the value of supply, वैसे यहीं पे भी सर सर सेक्शन नंबर 14(1 बोलता है आपको ट्रांजैक्शन वैल्यू लेना है। उसके बाद सेक्शन नंबर 14(2 आया, 14(2 बोला टैरिफ वैल्यू। सर ये टैरिफ वैल्यू क्या है? कभी कभी क्या होता है गवर्नमेंट कुछ कुछ आइटम जैसे गोल्ड, सिल्वर, ये सब आइटम्स के लिए ना गवर्नमेंट एक वैल्यू फिक्स कर देता है, बेटा तू ला कितने में भी, ड्यूटी तेरे को हमने जो टैरिफ वैल्यू फिक्स किया है उसी पे देना है, उसको हम बोलते हैं टैरिफ वैल्यू। टैरिफ वैल्यू क्या होता है? कभी कभी गवर्नमेंट कुछ कुछ आइटम्स के लिए एक टैरिफ वैल्यू फिक्स कर देता है। Assessable value is the value on which you are required to pay duty. Assessable value या तो 14(1 का वैल्यू हो सकता है या 14(2 का वैल्यू हो सकता है। 14(2 का वैल्यू क्या होता है? 14(2 का वैल्यू टैरिफ वैल्यू होता है। फॉर नोटिफाइड गुड्स गवर्नमेंट क्या करता है, गोल्ड एंड सिल्वर एक्सेट्रा के वगैरह के केस में सीबीआईसी एक वैल्यू फिक्स कर देता है। आप मुझे बताइए, इंडिया के बाहर से गोल्ड लाए, आप जो वैल्यू में लाए वो लोगे या गवर्नमेंट ने जो फिक्स किया है वो लोगे? गवर्नमेंट ने जो फिक्स किया है उसी पे ड्यूटी देना है। ठीक है सर, मैं इंडिया के बाहर से कैलकुलेटर लाया, गवर्नमेंट ने तो वैल्यू फिक्स नहीं किया, तो क्या करूं? अगर टैरिफ वैल्यू में आप नहीं आ रहे हो तो बेटा आ जाइए, आपको उठाना पड़ेगा ट्रांजैक्शन वैल्यू, ट्रांजैक्शन वैल्यू लेना पड़ेगा। Transaction value is the value of supply, value of supply नहीं, transaction value is the assessable value. यहां पे असेसेबल वैल्यू बोल रहे हैं, assessable value on which you are required to pay duty, जिस पे ड्यूटी असेस किया जाएगा उसको हम असेसेबल वैल्यू बोलते हैं। ठीक है सर, तो आपने मुझे बताया सर कि अगर वैल्यू की बात करें तो वैल्यू मतलब हमें असेसेबल वैल्यू लेना है, और असेसेबल वैल्यू जो होता है गवर्नमेंट बोलता है या तो 14(2 के हिसाब से ले या 14(1 के हिसाब से ले। हमेशा जनरली 14(1 के हिसाब से ही होता है, लेकिन अगर आपने इंडिया के बाहर से ऐसे कुछ आइटम लाए जिसमें टैरिफ वैल्यू टैरिफ वैल्यू लगता है, मतलब गवर्नमेंट ने वैल्यू फिक्स कर रखा है, तो आपको टैरिफ वैल्यू के हिसाब से देना है। सर अगर गवर्नमेंट ने टैरिफ वैल्यू फिक्स नहीं कर रखा है मेरे आइटम के लिए तो, तो बेटा आ जा सेक्शन नंबर 14(1 जो बोलता है कि सर ट्रांजैक्शन वैल्यू पे ही आपको ड्यूटी देना पड़ेगा। मेरा बात आपसे सुनिए, ट्रांजैक्शन वैल्यू का मतलब क्या होता है सर? ये ट्रांजैक्शन वैल्यू क्या होता है? अगर आपको याद है हमने जीएसटी में पढ़ा था कि sir value of supply is the transaction value and transaction value is always the price paid और payable when parties are unrelated and price is the sole consideration. क्या आपको याद है जीएसटी में? यस सर, जीएसटी में हमने पढ़ा था सर प्राइस पेड और पेएबल हम दोनों रिलेटेड नहीं है, और सर मैंने उसको सिर्फ पैसा दिया है, तो सर वो होता है ट्रांजैक्शन वैल्यू। मतलब मैंने आपको क्लास दिया, आप मुझे दस हजार रुपए दोगे, हम दोनों तो अनरिलेटेड हैं, एंड प्राइस इज द बाबा unrelated as per GST, otherwise तो रिलेटेड है। ठीक है, हाँ सर रिलेटेड कैसे? अरे बाबा टीचर एंड स्टूडेंट रिलेटेड, ठीक है, लेकिन जीएसटी के हिसाब से रिलेटेड नहीं है। ठीक है, तो प्राइस पेड और पेएबल, आपने मुझे दस हजार रुपए दिया है, हम दोनों अनरिलेटेड हैं और आपने सिर्फ मुझे पैसा दिया है, तो आपको याद होगा जीएसटी में भी ट्रांजैक्शन वैल्यू को वैल्यू ऑफ सप्लाई बोल दिया गया था। वैसे यहां पे भी असेसेबल वैल्यू जब आप निकालते हो वैल्यू जब आप निकालते हो तो आपको ट्रांजैक्शन वैल्यू लेना है। सर ट्रांजैक्शन वैल्यू क्या होता है? ट्रांजैक्शन वैल्यू प्राइस पेड और पेएबल ही होता है, प्लस अगर आप दोनों अनरिलेटेड हो and price is the sole consideration, मतलब आपने उसे सिर्फ पैसा दिया है तो सर प्राइस पेड और पेएबल, मैंने समझ लीजिए एक मशीन मंगाया, एक लाख रुपए में मशीन मंगाया, ठीक है, हम दोनों रिलेटेड भी नहीं हैं and price is the sole consideration, मैंने उसे कुछ भी अलग से नहीं दिया है, दोनों कंडीशन भी मीट हो गई सर, और मैंने सिर्फ उसे एक लाख रुपए दिया है, गवर्नमेंट बोलेगा बेटा एक लाख रुपए में ड्यूटी दे और भाग ले यहां से। अब सुनिए सर, ये जो प्राइस पेड एंड पेएबल है सर, समझ लीजिए उसने मुझे एफओबी कॉन्ट्रैक्ट दिया था, तो क्या एफओबी वैल्यू लूं? सुनिए अब इन्होंने क्या किया, प्राइस पेड एंड पेएबल को थोड़ा सा एक्सटेंड किया कि ट्रांजैक्शन वैल्यू का मतलब होता है प्राइस एक्चुअली पेड और पेएबल, मतलब आपने समझ लीजिए एक मशीन इंडिया के बाहर से मंगाया, एक लाख रुपए उसे दिए हैं, पचास हजार देने बाकी हैं, प्राइस पेड और पेएबल क्या है, एक लाख रुपए प्लस पचास हजार, डेढ़ लाख रुपए आपने देने हैं, तो प्राइस पेड और पेएबल। अब सुनिए, समझ लीजिए उस बंदे ने आपको उस बंदे ने आपको सीआईएफ वैल्यू दिया था, हमेशा याद रखिएगा आपको लेना है when sold for export to India. समझ लीजिए यूएस से एक बंदे ने, मैंने एक यूएस के बंदे से गुड्स खरीदे, ठीक है, और उसने क्या किया, सेल प्राइस तो दुबई का प्राइस बताया। अरे दुबई का प्राइस नहीं लेना है आपको, जब यूएस वाला बंदा इंडिया में बेच रहा है, when sold for export to India, export to India, जब उसने इंडिया में बेचा गुड्स को तो आपसे क्या प्राइस लिए वो लेना है। और सर कौन सा प्राइस लेना है, at the port of importation, मतलब सीआईएफ वैल्यू लेना है। हमेशा याद रखिएगा आपको करना है एक बात, सुनिए sir, transaction value is equal to price paid और पेएबल। सर प्राइस पेड और payable when goods are sold for export to India. Sir जब उसने आपको इंडिया में गुड्स बेचे हैं, ऐसा नहीं है आपने बोला मैं तो इंडिया में बैठा हूं तो दुबई गुड्स भेज दे, दुबई में जो सेलिंग प्राइस है वो बता, नहीं, आपको जब उसने इंडिया में गुड्स बेचे आपको तो आपसे कितना रुपया ले रहा है वो लेना है। प्लस आपको ये नहीं लेना अगर उसने एफओबी दे दिया तो एफओबी प्राइस नहीं लेना है, आपको लेना है price for delivery at the time and place of importation. India में डिलीवर करने का कितना प्राइस ले रहा है, मतलब इन्होंने सिंपल चीज ये बोला है यहां पे कि रमेश अगर आप कोई यूएस के बंदे से गुड्स मंगा रहे हो, पहला बात आप उसे कितना दे रहे हो, किस चीज के लिए, इंडिया में गुड्स बेचने के लिए, और इंडिया के पोर्ट तक गुड्स पहुंचाने के लिए उसे कितना दे रहे हो, वो वैल्यू आपको लेना है। प्लस आप दोनों अनरिलेटेड हो and price is the sole consideration, तभी उस ट्रांजैक्शन वैल्यू को एक्सेप्ट किया जाएगा। सुन लीजिए, मैंने एक यूएस के बंदे को बोला कि सर मैं आप आप एक यूएस के बंदे को एक लाख रुपए दे रहे हो, क्यों दे रहे हो? क्योंकि वो गुड्स इंडिया में बेच रहा है आपको। Thirdly for delivery at the time of importation, मतलब सीआईएफ वैल्यू लेना है। अगर आपको उसने एफओबी वैल्यू दिया, दिया है, उसमें cost of transportation, cost of insurance include होगा, क्योंकि for delivery At the time and place of importation, India place of importation है, इंडिया के पोर्ट तक का जो प्राइस है वो लेना है आपको। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। सुन लीजिए, यूएस के बंदे ने आपको बोला कि सर आपको गुड्स चाहिए, मैंने बोला हाँ। अब यूएस का बंदा है, उसके पास पड़ रहा है समझ लीजिए दुबई, और इंडिया दूर पड़ रहा है। उसने बोला सर दुबई भेजने के गुड्स का प्राइस एक लाख, इंडिया भेजने का 1.2 लाख। अगर वो इंडिया बेच रहा है तो 1.2 लाख ले रहा है, आप 1.2 लोगे या 1 लाख लोगे? When sold for export to India price लोगे, ठीक है। और सर उसने मुझे बोला एफओबी प्राइस बोला है, समझ लीजिए। उसने क्या किया, यूएस पोर्ट में एफओबी प्राइस आपको अस्सी हजार यहां बताए और एक लाख यहां बताया। आप मुझे एक बात बताइए, रास्ते के खर्चे बीस हजार रुपए हैं, आप कौन सा लोगे? आप एफओबी प्राइस लोगे या सीआईएफ प्राइस लोगे, बताइए। इन्होंने बोला at the port, Indian port पे आपको लेना है फॉर डिलीवरी। वो अगर डिलीवरी देता है इंडियन पोर्ट पे तो वो प्राइस आपको लेना है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। सर अगर वो इंडियन पोर्ट पे डिलीवरी नहीं दे रहा है तो आपको cost of transportation, cost of insurance include करके लेना पड़ेगा। आई होप ये पॉइंट क्लियरली समझ में आ गया होगा। चलें आगे। यस सर, समझ में आ गया। अब सुनिए सर, मैंने एक यूएस के बंदे को बोला मुझे गुड्स चाहिए, उसने मुझे गुड्स भेज दिए। तो सर असेसेबल वैल्यू हमेशा सेक्शन नंबर 14(2 के हिसाब से अगर एप्लीकेबल है 14(2 लेना। 14(2 जनरली एप्लीकेबल नहीं होता है। अगर 14(2 एप्लीकेबल नहीं है, मेरे केस में टैरिफ वैल्यू एप्लीकेबल नहीं है, तो मुझे ट्रांजेक्शन वैल्यू लेना है, ठीक है। ट्रांजेक्शन वैल्यू होता है प्राइस एक्चुअली पेड और payable for the goods, for the goods when sold for export to India, export to India price लेना है। और सर उसके बाद for delivery at the time and place of importation, Indian port पे डिलीवर करने का जो प्राइस है वो आपको लेना है। कौन सा लेना है, कब लेना है ट्रांजैक्शन वैल्यू? जब बायर एंड सेलर अनरिलेटेड है। And sir price is the sole consideration. Sir अगर बायर एंड सेलर रिलेटेड है तो, तो वैल्यूएशन रूल में आ जा। सर अगर प्राइस सोल कंसिडरेशन नहीं है तो, तो बेटा वैल्यूएशन रूल में आ जा, ठीक है सर। सर मुझे उसने एक्सपोर्ट किया इंडिया में, वो प्राइस दिया है। समझ लीजिए मैंने एक यूएस के बंदे को बोला, यूएस का बंदा is not my related person, ठीक है। मैंने एक यूएस का बंदा को बोला कि मुझे गुड्स चाहिए, उसने बोला ठीक है सर मैं गुड्स इंडिया भेज दूंगा। इंडिया में बेसिकली उसने आपको सीआईएफ प्राइस दिया एक लाख रुपए। मुझे एक बात बताइए, और आपने उसे एक लाख रुपए ही, आपने उसे पे, आपने उसे बोला एक लाख रुपए वगैरह नहीं दूंगा, बार्गेनिंग वगैरह किया, बार्गेनिंग करने के बाद आपने उसे सिर्फ अस्सी हजार रुपए दिए हैं। मेरा क्वेश्चन आपसे यह है कि ट्रांजैक्शन वैल्यू एक लाख रुपए लोगे या अस्सी हजार लोगे, बताइए। उसने आपको सीआईएफ बोला था एक लाख, आपने बोला सीआईएफ मैं अस्सी हजार रुपए दूंगा आपको। आपका जो वैल्यू लिया जाएगा कस्टम ड्यूटी कैलकुलेशन के लिए, वो वैल्यू कौन सा लिया जाएगा? एक लाख लिया जाएगा या अस्सी हजार लिया जाएगा, ये बताइए। What is the price paid और पेएबल? आपको उसे कितने रुपए देने हैं, एक लाख देने हैं या अस्सी हजार देने हैं? सर मुझे तो उससे अस्सी हजार रुपए देने हैं, एटी थाउजेंड। तो सर जो प्राइस एक्चुअली पेड और पेएबल है, देखिए वर्ड यूज किया गया है एक्चुअली, जितना आप उसे एक्चुअली देने वाले हो वही लेना है। आप एक्चुअली उसे अस्सी हजार देने वाले हो तो अस्सी हजार ही लीजिएगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। पहले आपने बोला सेक्शन नंबर फोर्टीन वन, फोर्टीन वन में आपने पढ़ाया ट्रांजैक्शन वैल्यू लेना है। सर ट्रांजैक्शन वैल्यू क्या होता है? ट्रांजैक्शन वैल्यू होता है प्राइस पेड और payable when he is selling the goods to India and Indian port पे at the port of importation price लेना है। हम दोनों रिलेटेड नहीं है and price is the sole consideration. ठीक है सर, मैंने क्या किया, मैंने ले लिया, समझ लीजिए मैंने क्या किया, यूएस से एक बंदे से आईफोन मंगाए। ठीक है सर, मैंने क्या किया, आईफोन का ट्रांजेक्शन वैल्यू मैंने उसको एक्चुअली दिए आठ हजार रुपए। अस्सी हजार का आईफोन होता है, मैंने उसे आठ हजार दिए हैं। बाबा एक बात याद रखिएगा, आपके जब पोर्ट, पोर्ट पे गुड्स आ जाएंगे ना, तो आपको एक बिल ऑफ एंट्री फाइल करना होता है। आप जब बिल ऑफ एंट्री फाइल करोगे तो आपको सेल्फ असेसमेंट करना होता है। सेल्फ असेसमेंट में आपको बताना पड़ता है कस्टम ड्यूटी का कैलकुलेशन होता है value into rate of duty into rate of exchange. आपने यूएस वाले बंदे को बोला देख बेटा एक काम करेंगे, मैं तेरे को, सुनिए ठीक है, आपने वैल्यू कितना देना है, अस्सी हजार रुपए। पता है आपको क्या होता है, जब आप ये बिल ऑफ एंट्री फाइल करते हो ना तो आपको एक डिक्लेरेशन देना पड़ता है। रूल नंबर इलेवन बोलता है डिक्लेरेशन दे बाबा। डिक्लेरेशन क्यों देना है? डिक्लेरेशन ये देना है कि sir rule number eleven of the custom valuation rule भी साथ में पढ़ा रहा हूं। रूल नंबर इलेवन बोलता है कि डिक्लेरेशन देना होगा इंपोर्टर को या उसके एजेंट को, disclosing full and accurate value. मुझे एक बात बताइए, आपने आईफोन कितने में मंगाया? अस्सी हजार रुपए। अस्सी हजार रुपए बोल के आपको एक डिक्लेरेशन देना पड़ेगा। ठीक है सर। सर हम चीटिंग करेंगे, हम एक काम करेंगे, सिर्फ आठ हजार रुपए वैल्यू बताएंगे इधर। अगर आप आठ हजार रुपए वैल्यू बताओगे ना, रूल नंबर ट्वेल्व उसी के बाद आता है। जब आपका इधर बिल ऑफ एंट्री जाएगा ना, तो जो ऑफिसर बैठा हुआ है ऐसे करके देखेगा, बोलेगा हाँ आईफोन्स आए हैं इंडिया में और तूने आईफोन आठ हजार रुपए में मंगाए हैं, मुझे तो डाउट है तेरे ड्यूटी पे। सुनिए, अगर प्रॉपर ऑफिसर को कोई डाउट हो गया as to the truth and accuracy of the transaction value declared, तो याद रखिएगा वो अप्लाई करेगा वैल्यूएशन रूल और वैल्यू फाइंड आउट कर लेगा। कैसे फाइंड आउट करेगा सर? बोलेगा अभी अभी इंडिया में सेम आईफोन अस्सी हजार में आए हैं, तूने आठ हजार में मंगाए, मैं तेरा वैल्यू रिजेक्ट करता हूं और इस पे अस्सी हजार का वैल्यू लगा के वैल्यूएशन क्लोज कर देगा।
हमेशा याद रखिएगा, मैंने अभी तक आपको क्या पढ़ाया, आपको असेबल वैल्यू पे ड्यूटी देना है। सर असेबल वैल्यू क्या होता है? असेबल वैल्यू या तो टैरिफ वैल्यू होगा या ट्रांजैक्शन वैल्यू। 14(1 बोलता है कि आपको ट्रांजैक्शन वैल्यू लेना है। समझ लीजिए ट्रांजैक्शन वैल्यू मतलब प्राइस पेड और payable when the parties are unrelated and price is the sole consideration. ठीक है सर, सारे मैचिंग है। अब आगे बढ़िए। सर ट्रांजैक्शन वैल्यू का आपको एक डिक्लेरेशन देना होता है। रूल नंबर 11 बोलता है कि आप एक डिक्लेरेशन दीजिए कि जो आपने ट्रांजैक्शन वैल्यू डिक्लेयर किया है वो एकदम परम सत्य है, आप झूठ नहीं बोल रहे हो। बेसिकली आपको एक डिक्लेरेशन देना पड़ता है जब आप value of bill of entry file करते हो क्लियर करने के लिए। ठीक है, अब आपने जब डिक्लेरेशन दिया तो रूल नंबर 12 बोलता है आप जैसे ही डिक्लेरेशन दोगे ऑफिसर चेक करेगा आपका डिक्लेरेशन कि जो वैल्यू डिक्लेयर किया, हाँ क्या गुड्स आया है, क्या वैल्यू डिक्लेयर किया। अगर ऑफिसर को डिक्लेरेशन में कोई डाउट हुआ तो तो वैल्यूएशन रूल लगा देगा। अगर डिक्लेरेशन में नो डाउट तब आप आगे बढ़िए। तब आगे ये बोला जाता है कि सुनिए, अगर वैल्यू में कोई डाउट नहीं है तो सर अब आपको चार कंडीशन सेटिस्फाई करने पड़ेंगे। अगर आपने चार कंडीशन सेटिस्फाई कर दिए तो सर आपको याद रखना है आपका ट्रांजैक्शन वैल्यू जो 80,000 का था वही आपका एसेबल वैल्यू बन जाएगा और एसेबल वैल्यू पे ही आपको ड्यूटी देना है। मतलब आपका जो सीआईएफ वैल्यू था उसी को एसेबल वैल्यू बोलते हुए आपको उसी पे ड्यूटी देना पड़ेगा। लेकिन एसेबल वैल्यू में भी छोटा मोटा एडजस्टमेंट रूल नंबर 10 के हिसाब से करना है। सुन लीजिए, मैंने आपको बोला जैसे ही आपके गुड्स इंडिया में आ गए तो सर एसेबल वैल्यू का मतलब होता है टैरिफ वैल्यू। अगर टैरिफ वैल्यू एप्लीकेबल नहीं है तो transaction value, transaction value means price paid और payable plus for export, export to India price लेना है और सर सीआईएफ प्राइस लेना है, पोर्ट ऑफ इंपोर्टेशन पे प्राइस लेना है। ठीक है सर, उसके बाद पार्टीज अनरिलेटेड अगर है and price is the sole consideration अगर है तो बेटा एक डिक्लेरेशन दे दे। Rule number 11 of the custom valuation rule बोलता है आप एक डिक्लेरेशन दीजिए कि आप जो बोलोगे परम सत्य बोल रहे हो, एकदम सच बोल रहे हो। उसके बाद रूल नंबर 12 आता है, आपने एक बार डिक्लेरेशन दे दिया, अब ऑफिसर क्या करेगा, आपका PO to check, to check the truth, ठीक है, उसको अगर सब कुछ सही लगा तो वो बोलेगा ठीक है बेटा, क्या तूने 3-2 का कंडीशन सेटिस्फाई किया है? 3-2 का कंडीशन समझाऊंगा। यस सर, मैंने तो सेटिस्फाई किया है। अगर 3-2 का कंडीशन सेटिस्फाई किया है तो एसेबल वैल्यू होगा ट्रांजैक्शन वैल्यू। ट्रांजैक्शन वैल्यू क्या होता है? सीआईएफ वैल्यू होता है। बस रूल नंबर 10 में कुछ छोटे मोटे एडजस्टमेंट बोले हैं, जोड़ा काटा करना है, काम खत्म। क्या आप लोगों को यहां तक पॉइंट क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया है? क्या हम आगे बढ़ सकते हैं?
यस सर, यहां तक 100% क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सुनिए सर, अगर मैंने थ्री टू के कंडीशन सेटिस्फाई किए तो तो सीआईएफ वैल्यू पे ड्यूटी दूंगा। सर अगर समझ लीजिए थ्री टू का कोई कंडीशन सेटिस्फाई नहीं किया, बेटा देख अगर तेरा transaction value PA PO accept नहीं करता तो पीओ वैल्यूएशन रूल लगा देता है। अगर तो price is not the sole consideration, valuation rule आ जाता है। पार्टीज रिलेटेड होते हैं, वैल्यूएशन रूल आ जाता है। और थ्री टू का कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होता है तो भी वैल्यूएशन रूल आ जाता है। सुनिए सर, अब ये थ्री टू का क्या कंडीशन है? चार कंडीशन है जो मैंने यहां लिख रखे हैं। थ्री टू में चार कंडीशन दिए हुए हैं। रूल नंबर थ्री सब रूल टू बोलता है कि ये चार कंडीशन आपको सेटिस्फाई करने हैं तो ही आपका ट्रांजैक्शन वैल्यू एक्सेप्टेबल होगा। सर ये चार कंडीशन क्या है? Number one, no restriction as to the disposition और use of the goods by the buyer. मतलब समझ लीजिए यूएस के बंदे ने आपको कैलकुलेटर्स इंडिया में बेचे, मुझे क्या बेचा? कैलकुलेटर्स बेचा इंडिया में, और बोला रमेश इस पे एक कंडीशन है कि ये कैलकुलेटर तू सिर्फ गरीब लोगों को बेचेगा, जो एनजीओज वगैरह है उनको बेचेगा। अगर उनको बेचेगा तो इसने क्या किया, मुझे सौ रुपए का आइटम सिर्फ पचास रुपए में दे दिया है। कंडीशन क्या है? मुझे इन गुड्स को सिर्फ एनजीओ को बेचना है। मुझे एक बात बताइए, मेरे और यूएस के बंदे में ट्रांजेक्शन वैल्यू कितना है? उसने मुझे कितने में दिए हैं? प्राइस पेड और पेएबल कितना है सर? सर प्राइस पेड और पेएबल तो फिफ्टी रुपीज है, लेकिन ऑफिसर क्या बोल रहा है, रमेश पता है क्या होगा, ये जो कंडीशन उसने अटैच किया है इसके कारण उसने प्राइस कम करके ही तेरे को दिया है। यस सर, मैंने बोला यस सर। तो आप ऑफिसर बोलता है रमेश मैं एक बार गुड्स अगर पचास रुपए में ड्यूटी लेके क्लियर कर दूंगा, किसका भरोसा है कि तू एनजीओ को देगा या जाके कहां बेचेगा? CA STUDENTS को ज्यादा जरूरत है, तूने CA STUDENTS को बेच दिया सौ रुपए में, तो मुझे क्या पता तू पचास में बेचेगा कितने में बेचेगा। ऑफिसर बोलेगा देख रमेश, अगर उसने कोई रेस्ट्रिक्शन लगाया है, मतलब प्राइस रिड्यूस्ड है, मैं वैल्यूएशन रूल लगाऊंगा रमेश, और वैल्यूएशन रूल लगा के वैल्यू निकालूंगा। ऑफिसर आपका वैल्यू को रिजेक्ट कर देगा। हमेशा याद रखिएगा कोई कंडीशन नहीं होना चाहिए फॉर द यूज और डिस्पोजिशन कि सर आप उसे कैसे बेचोगे या कैसे इंडिया में यूज करोगे, क्योंकि अगर उसने कंडीशन लगाया है तो बेसिकली कंडीशन के साथ थोड़ा बहुत प्राइस रिडक्शन तो दिया होगा। ऑफिसर बोल रहा है मुझे क्या भरोसा, तू बोल रहा है इंडिया में एनजीओ को बेचेगा, क्या करेगा तू क्लियर होने के बाद, वो तो तेरा ही मामला है। तो मैं तो आज जो फेयर वैल्यूएशन है उस पर वैल्यू करके गुड्स क्लियर करूंगा। ऑफिसर फिफ्टी रुपीज को एक्सेप्ट नहीं करेगा, वैल्यूएशन रूल लगा देगा। सर वैल्यूएशन रूल क्या बोलता है? आइडेंटिकल गुड्स का वैल्यू लगाएगा। बोलेगा रमेश तूने पचास रुपए में कैलकुलेटर लाया ना, कल मिस्टर शर्मा जी, शर्मा जी भी ये कैलकुलेटर लेके आए थे, उन्होंने सौ रुपए लगाए थे।
कितना लगाए थे सर? सौ रुपए लगाए थे। उनके लिए हमने सौ रुपए में कस्टम क्लियर किया, वैल्यूएशन में क्लियर किया है, तो चलिए सौ रुपए लगाएंगे, आइडेंटिकल गुड्स का वैल्यू लगा देगा, सौ रुपए पे आप पे ड्यूटी ले लेगा। चलिए सर डन, क्लियर है। लेकिन अगर गोपाल कंडीशन है तो चलेगा। सर ये गोपाल कंडीशन क्या होता है? जी फॉर ज्योग्राफिकल एरिया का कंडीशन। आपको अगर यूएस के बंदे ने बेचने के समय बोला आप इन गुड्स को सिर्फ सदर्न इंडिया में बेचना या नॉर्दर्न इंडिया में बेचना या ईस्ट इंडिया में बेचना, वेस्टर्न इंडिया में बेचना या समझ लीजिए सिर्फ दिल्ली में बेचना, अगर उसने ज्योग्राफिकल कंडीशन लगाया तो वो कंडीशन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ज्योग्राफिकल कंडीशन अगर कोई लगा रहा है तो जनरली प्राइस इंपैक्टेड नहीं होता है। इसलिए ये बोल रहे हैं अगर ज्योग्राफिकल कंडीशन लगाया है कि इसी ज्योग्राफी में गुड्स को बेचने हैं, इसी एरिया में गुड्स को बेचने हैं तो चलेगा। होता है ना, कार डीलर्स को जो कार यूएस इंडिया के बाहर से बेचा जाता है उनको बोला जाता है आपको सिर्फ दिल्ली का ही डिस्ट्रीब्यूटरशिप दिया गया है, आपको दिल्ली में ही बेचना है, ठीक है सर। उसके बाद O for any other restriction not impacting the value. अगर उसने कोई रेस्ट्रिक्शन ऐसा लगाया जिसके कारण प्राइस में कोई इंपैक्ट ही नहीं है, उसने बोला सर कार आपको दे रहा हूं लेकिन इंडिया में फर्स्ट जनवरी से पहले कार को लॉन्च नहीं करना है, भेज रहा हूं आपको कार ताकि आप उसको रेडी रखो, पहला जनवरी से पहले लॉन्च नहीं करना है। अगर ऐसा रेस्ट्रिक्शन है जिसके कारण प्राइस इंपैक्टेड ही नहीं है तो वो रेस्ट्रिक्शन के कारण आपका वैल्यू रिजेक्ट नहीं किया जाएगा, आपका ट्रांजैक्शन वैल्यू एक्सेप्ट हो जाएगा। पी क्या होता है सर? पी ए का मतलब होता है पब्लिक अथॉरिटीज का अगर कोई रेस्ट्रिक्शन है, समझ लीजिए आपने इंडिया के बाहर से अगर समझ लीजिए सिगरेट्स वगैरह मंगाए और सिगरेट पे उन्होंने बोला आपको एक स्टिकर चिपकाना पड़ेगा, सर वो एक व्यक्ति का लंग्स के साथ आपको स्टिकर वगैरह चिपकाना पड़ेगा, तो सर अगर ऐसा कोई कंडीशन है जो इंडिया में पब्लिक अथॉरिटी ने बोला है, इंडिया में पब्लिक अथॉरिटी बोलता है अगर आपको सिगरेट बेचना है सिगरेट के ऊपर लंग्स वाला एक स्टिकर लगाना पड़ेगा, तो सर अगर यूएस के बंदे ने आपको सिगरेट बेचते हुए बोला आपको पब्लिक अथॉरिटी वाला रेस्ट्रिक्शन फॉलो करना है, इंडिया का पब्लिक अथॉरिटी का या इंडिया का लॉ का अगर कोई रेस्ट्रिक्शन है वो फॉलो करना है, तो उसके लिए आपका प्राइस रिजेक्ट नहीं किया जाएगा। ये सारा रेस्ट्रिक्शन के कारण आपका प्राइस रिजेक्ट नहीं किया जाएगा। डन सर, पॉइंट क्लियर है। नालायक यश बोल रहा है सर मुकेश, ठीक है मुकेश मूवी बहुत देख रहा है आजकल नालायक। सुन सर, सर क्या बोल रहा है ये, अगर इंडिया के बाहर से गुड्स आया, अगर इंडिया के बाहर से गुड्स आया तो सर हमेशा याद रखिएगा ऑफिसर बोलेगा Ramesh transaction value price paid और payable for when parties are unrelated and price is the sole consideration। आप एक काम कीजिए, रूल नंबर 11 में डिक्लेरेशन दीजिए, सब कुछ सही डिक्लेयर किया, ऑफिसर आपका डिक्लेरेशन एक्सेप्ट कर लेगा। अब बस थ्री टू का चार कंडीशन देखेगा। पहला बात, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं होना चाहिए आपके गुड्स के ऊपर। अगर कोई रेस्ट्रिक्शन है मतलब प्राइस इंपैक्टेड होगा, अगर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है तो बेटा चलो आगे बढ़ते हैं। सर अगर गोपाल रेस्ट्रिक्शन है, geographical area restriction, any other restriction not impacting the price, public authority का restriction and P A public authority and L legal restriction अगर है तो कोई बात नहीं सर, गोपाल रेस्ट्रिक्शन है तो चलेगा, आगे बढ़िए।
उसके बाद sales should not be subject to a condition for which value can not be determined. Sir ये क्या है, सुनिए, ऑफिसर यहां बैठा हुआ है, आपका गुड्स का वैल्यूएशन कर रहा है, ठीक है, आपके गुड्स आ गए हैं इंडिया में, ऑफिसर थोड़ा कंफ्यूज है। क्यों कंफ्यूज है मैं आपको समझाता हूं। यूएस के बंदे ने आपको जब गुड्स बेचे ना, उसने बोला सर अगर मैं आपको मोबाइल फोन बेचूंगा तो मोबाइल के साथ आपको मोबाइल का कवर भी लेना पड़ेगा, ऐसा एक कंडीशन लगा रखा है उसने। रेस्ट्रिक्शन नहीं है, यूज ऑफ द गुड्स के लिए कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, लेकिन खरीदने के लिए रेस्ट्रिक्शन कंडीशन लगा रखा है। क्या कंडीशन है? अगर एक मोबाइल बेचूंगा तो साथ में कवर भी खरीदना पड़ेगा। पता है इस कंडीशन में क्या प्रॉब्लम होता है, ऑफिसर को क्या प्रॉब्लम होता है, सुनिए। मोबाइल है अस्सी हजार रुपए का, ठीक है, एक काम करते हैं नाइन्टी फाइव थाउजेंड का मोबाइल है, ठीक है, एक सुन सुन एक सेकंड, एक लाख रुपए का मोबाइल है, हजार रुपए का कवर होता है, ठीक है सर। अब इंडिया में ना इस पे ड्यूटी कितना है, इस पे मोबाइल फोन पे ड्यूटी बीस परसेंट है सर। कवर पे ड्यूटी कितना है, कवर पे भी ड्यूटी, एक काम करेंगे, आ, मोबाइल फोन पे ड्यूटी समझ लीजिए तीस परसेंट है, कवर पे ड्यूटी दस परसेंट है। मतलब मुझे एक बात बताइए, आप जब मोबाइल प्लस कवर इंडिया में मंगाओगे तो एक लाख पे तीस परसेंट मतलब आपको तीस हजार रुपए देने हैं, और एक हजार के कवर पे दस परसेंट मतलब आपको एक हजार, थर्टी वन थाउजेंड आपको ड्यूटी देना है, ठीक है, करेक्ट ना। लेकिन लोग क्या करते हैं, लोग बहुत चालाक है। लोग क्या करेंगे, अगर ऐसा कोई कंडीशन इसलिए लगाते हैं, क्यों मैं आपको बताता हूं। ये जो यूएस वाला बंदा है ना, ये मुझे जब बेचेगा सामान तो ये क्या करेगा, मोबाइल प्लस कवर बेचेगा, बोलेगा मोबाइल के साथ तो कवर लेना ही पड़ेगा आपको, ऐसा एक कंडीशन लगा रखा है, अगर मोबाइल खरीदोगे कवर भी खरीदना पड़ेगा। सर, ये क्या करेंगे बताता हूं, ये बेवकूफ बनाएंगे गवर्नमेंट को। एक हजार का मेरे को यूएस वाले बंदे को कितना देना है, एक लाख एक हजार। मैं बोलूंगा हाँ एक लाख एक हजार ही दूंगा। सुन तू एक काम कर, मोबाइल का वैल्यू एक हजार दिखा, कवर का वैल्यू एक लाख दिखा। मोबाइल पे लगेगा एक हजार पे लगेगा तीस परसेंट, कवर, कवर पे लगेगा एक लाख का वैल्यू दिखाया, कवर पे लगेगा कितना दस परसेंट, मतलब कितना हुआ एक हजार इंटू तीस परसेंट सर तीन सौ रुपए, और एक लाख इंटू दस परसेंट दस हजार रुपए। मैंने क्या किया, एक दस हजार तीन सौ का ड्यूटी दिया, देना था थर्टी वन थाउजेंड का। सुनिए, थर्टी वन थाउजेंड माइनस दस हजार तीन सौ, कितना का बेवकूफी कर, गवर्नमेंट को कितना बेवकूफ बनाया, बीस हजार सात सौ। इसलिए ये ऑफिसर कंफ्यूज्ड है कि अगर ऐसा कोई रेस्ट्रिक्शन डाला हुआ है, सेल अगर कोई सब्जेक्ट टू कंडीशन है for which the value can not be determined. Officer बड़ा कंफ्यूज है इधर, बोल रहा है सर ये जो वैल्यू है ना इसमें मुझे बड़ा कंफ्यूजन हो रहा है, इसने क्या किया, ऐसा एक वैल्यू बना के भेज दिया है, अब मुझे बड़ा कंफ्यूजन हो रहा है, अगर ऐसा कोई कंडीशन है जिसमें एक आइटम लोगे तो दूसरा आइटम भी लेना पड़ेगा, तो सर ऑफिसर आपका वैल्यू को रिजेक्ट कर देगा और क्या करेगा सर, वैल्यूएशन रूल लगा देगा। चलिए और एक कंडीशन समझाता हूं।
यूएस के बंदे ने मुझे बोला कि सर मैं आपको गुड्स बेचूंगा, मोबाइल बेचूंगा, ठीक है, नहीं ठीक है, समझ लीजिए बेल्ट बेचूंगा, ठीक है, और मैंने उसे क्या बेचना है, मैंने उसे वॉलेट बेचना है, ठीक है। अब उसका बेल्ट अगर समझ लीजिए एक लाख रुपए का बेल्ट है और मेरा वॉलेट एक लाख रुपए का है, मैं जब उसे बेचूंगा यूएस में उसका ड्यूटी लगना है तीस परसेंट, तो उसे देना पड़ेगा तीस हजार रुपए। इंडिया में मुझे एक लाख पे बीस परसेंट ड्यूटी, बीस हजार का ड्यूटी देना पड़ेगा। मैं, हम लोगों ने क्या चालाकी किया पता है, मैंने उसको बोला बेटा एक काम कर, कंडीशन है ना, मैं तू मुझे वॉलेट बेचेगा, तू मुझे बेल्ट बेचेगा तो मैं तुझे वॉलेट बेचूंगा, यही कंडीशन पे गुड खरीद रहा हूं। समझ लीजिए ऐसा कंडीशन अटैच्ड है कि मैं बेल्ट तभी खरीदूंगा जब तू मेरे से वॉलेट खरीदेगा। तो सर इधर लोग क्या करते हैं ना, एक हजार का वैल्यू दिखा देंगे, एक हजार, और ये भी एक हजार, मैं तुझे एक हजार दूंगा, तू भी एक हजार का वैल्यू दिखा दे, दोनों बेवकूफ बनाएंगे गवर्नमेंट को, तू अपने गवर्नमेंट को बेवकूफ बनाना, मैं इधर एक हजार पे सिर्फ दो सौ रुपए दूंगा, तू अपने गवर्नमेंट को सिर्फ तीन सौ रुपए देना, हो गया, मैं तेरे को हजार रुपए दे दूंगा, तू मुझे हजार रुपए दे देना, चैप्टर क्लोज हो गया। तो गवर्नमेंट ने बोला अगर कोई सेल में कंडीशन है कि एक गुड्स बेचूंगा तो अगर ये गुड्स खरीदूंगा तो तुझे ये गुड्स लेना पड़ेगा, अगर तू मुझे ये गुड्स बेचेगा तो उसके साथ ये गुड्स भी बेचना पड़ेगा, अगर सेल में ऐसा कंडीशन है तो सर ऑफिसर रिजेक्ट कर देगा उस वैल्यू को और लगा देगा वैल्यूएशन रूल। आई होप आप लोगों को पॉइंट क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। No subsequent sale proceed to accrue to the seller. ठीक है, सुनिए, सेल में क्या था, सेल में बोला गया रमेश हम आपको गुड्स भेज रहे हैं, ये जो कैलकुलेटर है ये आपको भेज रहे हैं, ठीक है, सौ रुपए का कैलकुलेटर सिर्फ पचास रुपए लगा के आपको भेज रहे हैं। आप एक काम कीजिए, कस्टम पोर्ट पे पचास रुपए में समझ लीजिए दस परसेंट ड्यूटी है, पचास रुपए में दस परसेंट मतलब पांच रुपए का ड्यूटी दीजिए और ले जाइए गुड्स। उसके बाद सुनिए, उसके बाद जब आप इसको कस्टमर को बेचोगे, अगर आप इस कस्टमर को दो सौ रुपए में बेचते हो तो आपको सब्सिक्वेंटली, आप इंपोर्टर हो ना, आप सब्सिक्वेंटली जो भी सेलिंग प्राइस होगा दो सौ में बेचा ना, उसका दस परसेंट हमें देना पड़ेगा। तो अगर मैंने दो सौ में बेचा, दस परसेंट मतलब बीस रुपए देना पड़ेगा। तो मुझे एक बात बताइए, मेरा इंपोर्ट वैल्यू क्या पचास रुपए था या सत्तर रुपए था? बताइए, मेरा इंपोर्ट वैल्यू सिर्फ पचास था या बाद में बीस रुपए भी दे रहा हूं? प्राइस पेड और पेएबल पचास था या सत्तर रुपए था? सर प्राइस पेड तो पचास प्लस बीस बाद में दे रहे हो तो सत्तर रुपए हो गया ना सर। तो इसी केस में ऑफिसर बोलता है, ऑफिसर बोलता है अगर आप सब्सिक्वेंटली उसे कुछ देने वाले हो, अगर आप उसे कुछ सब्सिक्वेंटली देने वाले हो तो सुनिए, आप जो भी उसे सब्सिक्वेंटली देने वाले हो वो आप ऐड कर दीजिए। मैंने बोला मुझे तो मालूम ही नहीं है, मैं इंडिया में अगर इसे तीन सौ में बेचूंगा, तीन सौ का दस परसेंट मतलब तीस रुपए दूंगा। अगर इंडिया में इसे सौ रुपए में बेचूंगा, सौ का दस परसेंट सिर्फ दस रुपए दूंगा। सर आज स्टैंडिंग ऑन टुडे जब आप वैल्यूएशन कर रहे हो, मुझे नहीं पता मैं इंडिया में बेच के कितना रुपए उसे देने वाला हूं। अगर आपको पता है कि इंडिया में बेचने के बाद कितना देने वाले हो तो, तो बस सीआईएफ वैल्यू में ऐड कर दीजिए। लेकिन अगर आपको मालूम नहीं है तो ऑफिसर बोल रहा है अगर आपको एडजस्टमेंट नहीं पता है, for which adjustment can not be done, तो बेटा अब तो वैल्यूएशन रूल लगाऊंगा और वैल्यू फाइंड आउट कर लूंगा। मैंने आपको थर्ड कंडीशन भी बता दिया। Fourth condition, sir buyer and seller related है, अगर आप और वो रिलेटेड हो तो ऑफिसर बोलेगा इस केस में भी वैल्यूएशन रूल लगेगा, हम आपका वैल्यू को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। आई होप आप लोगों को पॉइंट क्लियर हो गया होगा। मैंने आपको बोला सेक्शन नंबर 14 में आपको वैल्यू वैल्यूएशन फाइंड आउट करना है। सेक्शन नंबर 14(2 बोला टैरिफ वैल्यू लेना है। अगर मेरे गुड्स का टैरिफ वैल्यू नहीं है ट्रांजैक्शन वैल्यू ले लूंगा। ट्रांजैक्शन वैल्यू मतलब प्राइस पेड और पेएबल। कब कब जब पार्टीज अनरिलेटेड है and price is the sole consideration. ठीक है सर, अब मैं क्या करूंगा, रूल 11 में जो बोला हुआ है एक डिक्लेरेशन दे दूंगा। मैंने डिक्लेरेशन दिया, रूल नंबर 12 बोलता है अगर ऑफिसर को एक्सेप्टेड है, ऑफिसर अगर डिक्लेरेशन एक्सेप्ट कर लेता है तो आगे बढ़िए। ठीक है सर, अगर ऑफिसर ने डिक्लेरेशन एक्सेप्ट कर दिया तो 3(2 में कुछ कंडीशन है। कंडीशन क्या क्या है सर? नो रेस्ट्रिक्शन, ठीक है, no restriction, no condition, no condition attached, ठीक है। उसके बाद thirdly sir no subsequent sale proceed, subsequently आप उसे कुछ नहीं दे रहे हो। एंड फोर्थली इधर बोला हुआ है नॉट रिलेटेड पर्सन, अनरिलेटेड होने चाहिए। अगर आपने 3-2 का कंडीशन सेटिस्फाई कर दिया तो ये बोलते हैं रूल नंबर 3-1 बोलता है कि अगर आपने 3-2 का कंडीशन सेटिस्फाई कर दिया है, रूल नंबर 3 सब रूल 1 बोलता है assessable value is the transaction value which is basically your CIF value but subject to adjustment. छोटा मोटा एडजस्टमेंट करेंगे और काम खत्म। क्या ये पॉइंट आपको 100% क्लैरिटी के साथ क्लियर है? यस सर क्लियर है। सर समझ लीजिए मैंने डिक्लेरेशन गलत सलत दे दिया तो क्या होगा सर? तो बेटा वैल्यूएशन रूल लगा दिया जाएगा। सर अगर समझ लीजिए बेसिकली उसे एक्सेप्टेबल नहीं रहा तो वैल्यूएशन रूल लगा देगा। सर 3-2 का अगर कंडीशन सेटिस्फाई नहीं किया तो, तो रूल नंबर 3-3 बोलता है बेटा आजा वैल्यूएशन रूल में। देखिए इधर नहीं, रूल नंबर 3-4 बोलता है, सुनिए 3-4 बोलता है अगर 3-2 का कंडीशन सेटिस्फाई नहीं किया तो रूल नंबर 3-4 बोलता है वैल्यूएशन रूल लगा देगा। सर एक बात बताइए, हम दोनों रिलेटेड पार्टी हैं लेकिन प्राइस इंफ्लुएंस नहीं है, प्रूफ कर दे ऑफिसर को। रूल नंबर 3-3 बोलता है अगर अनरिले-, अगर रिलेटेड पर्सन है फिर भी प्रूफ कर देता है ऑफिसर को कि सर प्राइस इंफ्लुएंस नहीं है। देख इधर रूल नंबर 3-3 बोलता है even if buyer and seller are related transaction value accept हो जाएगा अगर relationship did not influence the price, relationship के कारण आप बोल रहे हो सर हमारे रिश्ते के कारण हमारा प्राइस में कोई इन्फ्लुएंस नहीं है। सर अगर आप वैल्यूएशन रूल लगाओगे ना, rule number 4, rule number 5, rule number 7, rule number 8, rule number 9, ये सब भी लगा लीजिए सर, फिर भी मैंने जो वैल्यू डिक्लेयर किया है वही वैल्यू आने वाला है। डेमोन्स्ट्रेट कर दीजिए ऑफिसर को। इफ इंपोर्टर डेमोन्स्ट्रेट कि जो डिक्लेयर किया है वैल्यू वो क्लोजली अप्रोक्सीमेट करता है to valuation rule number 4, 5, 7 and 8, तो ऑफिसर बोलेगा बेटा तू तो अच्छा बंदा है, तेरा वैल्यू मैं एक्सेप्ट कर लूंगा। वैल्यू अगर आपने ये प्रूव कर दिया तो रूल नंबर 3 1 बोलता है असेसेबल वैल्यू ट्रांजैक्शन वैल्यू ही बन जाएगा। देखिए ये लिंक समझना बहुत जरूरी है। मैंने सेक्शन नंबर 14 1 आपको बोला, 14 2 बोला टैरिफ वैल्यू ले लेना। टैरिफ वैल्यू अगर नहीं है तो सर 14, हाँ 14 1 बोलता है कि आप अगर ट्रांजैक्शन वैल्यू ले लीजिए। Transaction value means price paid और payable when goods are sold to India at the port of importation price लेना है, when the parties are unrelated and price is the sole consideration. दिमाग में एकदम फ्लो फिट हो जाना चाहिए, ठीक है। उसके बाद सर आप एक डिक्लेरेशन दे दीजिए ऑफिसर को, declaration as to the truth कि जो बोल रहा हूं सही वैल्यू डिक्लेयर कर रहा हूं। अगर आपका डिक्लेरेशन रूल नंबर 12 में ऑफिसर को एक्सेप्टेबल है तो, तो वो आगे बढ़ जाएगा। अब अगर ऑफिसर देखेगा 3 2 का कंडीशन, चार कंडीशन है, चार कंडीशन है, रेस्ट्रिक्शन कुछ नहीं होना चाहिए, कंडीशन कुछ अटैच नहीं होना चाहिए, उसके बाद सब्सिक्वेंट सेल प्रोसीड उसको कुछ भी नहीं जाना चाहिए, एंड सर पार्टीज अनरिलेटेड होना चाहिए सर, तब रूल नंबर 3 2 का कंडीशन सेटिस्फाइड है। अगर 3 2 का कंडीशन सेटिस्फाइड है तो 3 1 के हिसाब से बोला गया है सर आपका ट्रांजैक्शन वैल्यू ही असेसेबल वैल्यू बन जाएगा। लेकिन सर अगर समझ लीजिए मैंने रिलेटेड पर्सन भी है, अगर रिलेटेड पर्सन भी है लेकिन 3 3 बोलता है अगर रिलेशनशिप के कारण प्राइस इन्फ्लुएंस नहीं हुआ है तो भी आप 3 1 में जो ट्रांजैक्शन वैल्यू है उसी को basically assessable value will be your transaction value. Sir समझ लीजिए अगर रिलेशनशिप के कारण प्राइस इन्फ्लुएंस्ड है, 3 2 का कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं है, तो रूल नंबर 3 4 बोलता है कि बेटा अब तो वैल्यूएशन रूल लगेगा। मुझे 100% क्लैरिटी है, आपको 100% क्लैरिटी है या नहीं बताइए फटाफट। पानी है? यस सर, 100% क्लैरिटी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सुनिए, एक छोटा सा बात बताइए मेरे को कि सर ये जो रिलेटेड पर्सन होता है, क्या आपको याद है जीएसटी में मैंने आपको रिलेटेड पर्सन पढ़ाया था? यस सर, जीएसटी में आपने पढ़ाया था S C O P E, scope plus family प्लस सोल एजेंट आपने पढ़ाया था सर। कस्टम्स में भी रिलेटेड पर्सन का सेम डेफिनेशन है सर। एस का मतलब आपने बोला था shares, shares greater than equal to 25% in both of them. Sir आपने बोला था अगर एक व्यक्ति दो आदमी है उस बी लिमिटेड सी लिमिटेड में 25 25% शेयर होल्ड करता है तो बी एंड सी रिलेटेड है। आपने बोला था अगर कोई किसी को कंट्रोल कर रहा है, कंट्रोल मतलब जब आप किसी का share greater than 51% greater than equal to 51% hold करते हो, holding subsidiary companies basically related person होते हैं। ओ फॉर ऑफिसर और डायरेक्टर्स रिलेटेड होते हैं, पार्टनर्स हमेशा रिलेटेड होते हैं, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेटेड होते हैं, प्लस फैमिली रिलेटेड होता है, प्लस सोल एजेंट रिलेटेड होता है। सर आपने जीएसटी में पढ़ाया था, सेम जो मैंने जीएसटी में पढ़ाया वो यहां भी एप्लीकेबल है, बस ये 5% कर दिया है। मतलब अगर मैं, याद रखिएगा, अगर ए लिमिटेड, बी लिमिटेड और सी लिमिटेड में पांच पांच परसेंट शेयर भी होल्ड करता है तो बी एंड सी रिलेटेड हो जाएंगे। जीएसटी में ये पांच पांच की जगह आपको पच्चीस पच्चीस याद रखने हैं, कस्टम्स में पांच पांच है, बाकी सब सेम है। जीएसटी में फैमिली को डिफाइंड है, यहां फैमिली डिफाइंड नहीं है, मतलब फैमिली आपके लिए हो गया parents, grandparents, brother, sister, father, mother, सब फैमिली। ठीक है एवरीवन, कुछ बोला नहीं है। तो sir scope plus family plus sole agent related person नहीं होंगे। अगर सोल एजेंट को आपको रिलेटेड पर्सन बोलना है तो sole agent should be falling in family और any one of the scope. मतलब sole agent related person customs में नहीं होते। हो सकता है यूएस के बंदे ने एक ही एजेंट अपॉइंट कर रखा है इंडिया में, वो क्यों इंडिया में दो दो अपॉइंट करेगा एजेंट? तो अगर उसने एक एजेंट रखा है तो भी वो उसका रिलेटेड पर्सन नहीं है, लेकिन एजेंट रिलेटेड हो जाएगा अगर वो कहीं फैमिली या स्कोप में फॉल हो रहा है। देखिए मैंने क्या बोला, रिलेटेड पर्सन का डेफिनेशन रूल नंबर टू में दिया गया है, जो बोलता है scope plus family plus sole agent. Sole agent तभी रिलेटेड होगा जब वो फैमिली या स्कोप में फॉल हो रहा है, और यहां पे शेयर्स आपको पांच परसेंट देखने हैं। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब सुनिए सर, अगर ऑफिसर बोल रहा है कि वैल्यूएशन करना है, क्यों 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 वैल्यूएशन करना है? मैंने जो डिक्लेरेशन दिया उसे एक्सेप्टेबल नहीं है। ऑफिसर क्या करेगा? मैंने सुनिए, आपने गुड्स इंडिया में आ गया, आपका गुड्स आने के बाद आपने फाइल किया एक बिल ऑफ एंट्री, ठीक है sir, bill of entry file किया। जब आप बिल ऑफ एंट्री करोगे, सेल्फ असेसमेंट करोगे, डिक्लेरेशन दोगे कि सर जो जो मैंने अमाउंट बताया है वो परम सत्य है, यहां जो ऑफिसर बैठा हुआ है इसको एक्सेप्टेबल नहीं है। अगर इसको एक्सेप्टेबल नहीं है तो जो आपने असेसमेंट किया है ये रीअसेसमेंट कर देता था। क्या आपको याद है मैंने आपको इंपोर्ट्स में पढ़ाया था कि सर आप कीजिएगा फाइल अपना बिल ऑफ एंट्री, कीजिएगा सेल्फ असेसमेंट, ऑफिसर के पास जाइएगा, ऑफिसर को अगर सही लगा तो आपको क्लियरेंस ऑर्डर दे देता है, लेकिन अगर ऑफिसर को डाउट लगा तो रीअसेसमेंट कर देता है। रीअसेसमेंट कैसे करता है? रीअसेसमेंट करता है वैल्यूएशन रूल लगा के, जो आज हम सीखने वाले हैं।
डन सर, पॉइंट क्लियर है। सर एक बात बताइए, अगर ऑफिसर को मेरे ऊपर डाउट होगा तो क्या होगा? A proper officer has a doubt as to the truth and accuracy of the transaction value declared, तो सर वो आस्क करेगा, ask the importer to furnish information, document, evidence, and after receiving the evidence और डॉक्यूमेंट, इफ नो रिस्पॉन्स या आफ्टर रिसीविंग द डॉक्यूमेंट अगर उसको स्टिल डाउट है, वो, वो आपसे एडिशनल डॉक्यूमेंट मांगेगा, ए तो बोल रहा है वहां से पचास हजार में मंगाया, एक लाख का फोन कैसे मंगाया, तू एक काम कर डॉक्यूमेंट लेके आ, ये लेके आ, वो लेके आ, सारा मंगाएगा आपसे। अगर उसको फिर भी डाउट है तो वो आपका ट्रांजैक्शन वैल्यू रिजेक्ट करेगा। अगर आपने उससे रिक्वेस्ट किया कि मुझे बताइए आपने मेरा ट्रांजैक्शन वैल्यू क्यों रिजेक्ट किया, तो उसे आपको बताना पड़ेगा कि ट्रांजैक्शन वैल्यू क्यों रिजेक्ट किया है। उसके बाद वो रीअसेसमेंट कर देगा वैल्यूएशन रूल लगाते हुए, रूल नंबर 4 टू रूल नंबर 9 लगाएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग रूल है। क्या आप सब रेडी हैं समझने के लिए वैल्यूएशन रूल? वैल्यूएशन रूल समझ लेते हैं। ऑफिसर को आपने क्या किया, मैंने बोला सेक्शन नंबर 14, सेक्शन नंबर 14 2 बोला टैरिफ वैल्यू, टैरिफ वैल्यू अगर नहीं है आपका गुड्स का। सेक्शन नंबर 14 1 बोला बेटा ट्रांजैक्शन वैल्यू उठा ले, ट्रांजैक्शन वैल्यू प्राइस पेड और payable when parties are unrelated and price is the sole consideration. Sir अब रूल नंबर 11 का आप डिक्लेरेशन दीजिए, बिल ऑफ एंट्री फाइल कीजिए, डिक्लेरेशन दीजिए। रूल नंबर 12 में ऑफिसर चेक कर रहा था, अगर ऑफिसर को डाउट हुआ तो वैल्यूएशन रूल लगाएगा, ठीक है सर। अगर 3-2 का कंडीशन मैंने सेटिस्फाई नहीं किया तो वैल्यूएशन रूल आ जाएगा। अब सुनिए वैल्यूएशन रूल क्या बोलता है। आपने ऑफिसर को बोला मैंने ये फोन इंडिया के बाहर से मंगाया है और सर मैंने सिर्फ 8000 रुपए दिए हैं। ऑफिसर क्या बोलेगा, बेटा ये तो आईफोन है और ये कल ही एक आदमी ने मंगाया था इंडिया में, तू 8000 में मंगा रहा है, उसने कल आइडेंटिकल गुड्स, ऑफिसर रिजेक्ट कर रहा है और ऑफिसर बोलेगा सेम टू सेम यही का यही, यही कंपनी उसी जगह से यूएस से ही मंगाया, एप्पल से ही मंगाया है, identical goods same to same goods मंगाया है, एप्पल से ही मंगाया, 80,000 में मंगाया, उसका वैल्यू तेरे वैल्यू में लगा के वैल्यूएशन कर दूंगा। देखिए ये क्या बोल रहा है। रूल नंबर 4 बोलता है आइडेंटिकल गुड्स का वैल्यू लिया जाएगा। आइडेंटिकल गुड्स होता है इंपोर्टेड गुड्स। आइडेंटिकल गुड्स का मतलब समझते हैं पहले। सर आइडेंटिकल गुड्स क्या होता है? ऑफिसर जब आइडेंटिकल गुड्स ढूंढ रहा है, सुनिए एक एग्जांपल देता हूं, ठीक है, बड़ा मजा आएगा। सर जापान से, जापान में बनाया गया लुंगी, तो आपको पता है लुंगी क्या होता है? यस सर, लुंगी होता है जो लुंगी डांस किया था शाहरुख खान ने। यस सर। अब क्या हुआ, शाहरुख खान ने बोला गोवा में एक फंक्शन है और फंक्शन में मुझे डांस करने के लिए लुंगीज मंगाने हैं इंडिया में। शाहरुख खान ने लुंगी मंगाया इंडिया में। ऑफिसर बोल रहा है शाहरुख खान तूने जो वैल्यू डिक्लेयर किया मैं एक्सेप्ट नहीं कर रहा। अब ऑफिसर यहां पे बैठा हुआ है और बोल रहा है मैं तेरे मैं वैल्यू लगाऊंगा आइडेंटिकल गुड्स का वैल्यू। ऑफिसर ढूंढना चालू कर देगा कि सेम टू सेम लुंगीज सेम टू सेम लुंगी क्या इंडिया में किसी ने मंगाए हैं? ऑफिसर क्या करेगा यहां पे? ऑफिसर बोलेगा शाहरुख खान ने जो लुंगी मंगाए हैं वो लुंगी इसका वैल्यूएशन करूंगा, क्योंकि उसने जो वैल्यू डिक्लेयर किया वो सही नहीं लग रहा है ऑफिसर को। तो ऑफिसर बोलेगा जो लुंगी जापान से आए मुझे इसका वैल्यूएशन करना है। वैल्यूएशन मतलब वैल्यू ऑफ आइडेंटिकल गुड्स लेगा। एक सेकेंड बाबा, हाँ ऑफिसर क्या करेगा? आइडेंटिकल गुड्स का वैल्यू लेगा। ऑफिसर ऐसे ढूंढ रहा था, ढूंढते ढूंढते उसे चेन्नई पोर्ट में एक आइडेंटिकल गुड्स दिखाई दिया। मतलब शाहरुख खान ने इंडिया के बाहर से फ्लावर्स बनी हुई लुंगी मंगाई थी। फ्लावर्स बनी हुई लुंगी क्यों मंगाई सर? लुंगी डांस करेगा लुंगी पहन के, तो उसे डिजाइनर लुंगी चाहिए था, तो उसने इंडिया के बाहर से जापान से डिजाइनर लुंगी मंगवा ली। ऑफिसर को वैल्यू एक्सेप्टेबल नहीं है, इसलिए ऑफिसर बोल रहा है मैं करूंगा लुंगीज का वैल्यूएशन। ऑफिसर आइडेंटिकल गुड्स ढूंढने लगा। मुझे एक बात बताइए, same to same Shahrukh Khan का जैसा लुंगी इंडिया में भी बनता है, जो शाहरुख खान ने इंडिया के बाहर से लुंगी डांस के लिए लुंगी मंगाया वैसा लुंगी इंडिया में भी बनता है। क्या इंडियन लुंगी का प्राइस लगा देगा? क्या इंडियन लुंगी इसका प्राइस आइडेंटिकल गुड्स के लिए लगा सकता है? आइडेंटिकल गुड्स क्या होता है पहले वो समझिए। ऑफिसर बोल रहा है मैं आइडेंटिकल गुड्स का वैल्यू लगाऊंगा, आइडेंटिकल गुड्स का वैल्यू लगाऊंगा। आइडेंटिकल गुड्स होता क्या है? रूल नंबर टू बोलता है आइडेंटिकल गुड्स, पहला बात तो ऑफिसर को इंपोर्टेड गुड्स लेना है, इंडियन गुड्स का वैल्यू नहीं लगा सकता। Secondly same in all respect, same to same, हूबहू सेम, छोटे मोटे माइनर डिफरेंस चलेंगे लेकिन मोस्टली सेम टू सेम ही है सर। आइडेंटिकल मतलब सेम टू सेम, छोटा मोटा डिफरेंस कलर वगैरह अलग है कोई बात नहीं। आपने इंडिया में मंगाया लुंगीज, उसका कलर था पिंक कलर का समझ लीजिए, और यहां पे लुंगी आया ब्लू कलर का, सेम टू सेम, क्या फर्क पड़ता है, सेम टू सेम है। Produced in the same country, ये मैं काट रहा हूं, आप मत काटिएगा, ये अभी नहीं समझोगे, थोड़ी देर बाद समझोगे, ठीक है sir. Produced in the same country and by the same और different person is also okay. मतलब आइडेंटिकल गुड्स क्या होता है sir? Same to same goods जो उसी कंट्री में बना हुआ है, उसी प्रोड्यूसर के थ्रू बना हुआ है और इंडिया में आया है। अगर वो प्रोड्यूसर नहीं है, वो प्रोड्यूसर के थ्रू कोई गुड्स नहीं आया है, तो दूसरा प्रोड्यूसर भी चलेगा, लेकिन उसी कंट्री का होना चाहिए, उसी को हम आइडेंटिकल गुड्स बोलेंगे। आइडेंटिकल गुड्स क्या होता है? आइडेंटिकल गुड्स होता है same in all respect, same in same country and same producer, same in all respect, same country and same producer ने ही प्रोड्यूस किया है। सेम प्रोड्यूसर अगर जापान का नहीं मिल रहा है, कोई दूसरा प्रोड्यूसर अगर उसका पड़ोसी है, उसने प्रोड्यूस करके इंडिया में भेजा है, वो भी चलेगा। आई होप आप लोगों को आइडेंटिकल गुड्स का मतलब समझ में आ गया, सेम टू सेम गुड्स, ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। ऑफिसर को एक आइडेंटिकल गुड्स का वैल्यू मिल गया। अब सुनिए, शाहरुख खान ने जो लुंगी डांस के लिए लुंगी मंगाए वो 2022 में डांस कर रहा है। यहां जो आइडेंटिकल गुड्स का लुंगी का प्राइस मिला है वो 2010 का मिला है। 2010 में दिखाया गया चेन्नई में 100 रुपए में एक व्यक्ति ने मंगाया था। मुझे एक बात बताइए, 2000 का प्राइस, 2010 का प्राइस आज 2022 में लेंगे क्या? 2010 का प्राइस क्या 2022 में लेंगे? नहीं सर। उन्होंने फर्दर अब रूल नंबर 4 समझाया। रूल नंबर 4 में बोला देख बेटा आइडेंटिकल, देखिए मैंने आपको आइडेंटिकल गुड्स समझा दिया, अभी मैं आइडेंटिकल गुड्स का बात नहीं कर रहा, मैंने आपको बता दिया आइडेंटिकल गुड्स का मतलब क्या होता है, ठीक है। अब मैं आपको रूल नंबर 4 समझा रहा हूं। रूल नंबर 4 क्या बोलता है? ये बोलता है आइडेंटिकल गुड्स जो imported into India at और about the same time. Identical goods क्या होता है? At or about the same time as goods being valued. मतलब सर 2022 में अगर लुंगी का वैल्यूएशन आप कर रहे हो तो 2021 का प्राइस लीजिए, 2022 का प्राइस लीजिए, एट और अबाउट the same time का प्राइस लीजिए। ऐसा नहीं 5 साल 10 साल पहले का प्राइस ले रहे हो, एट और अबाउट the same time. 2010 में लुंगी आया है 100 रुपए में, 2022 में लुंगी आया है 1000 रुपए में। अरे 1000 रुपए लोगे ना, इन्फ्लेशन भी तो है, तो आपको एट और अबाउट the same time का प्राइस लेना है, ठीक है सर। उसके बाद सेम कमर्शियल लेवल और सब्सटेंशियली सेम क्वांटिटी। सुनिए, ये जो चेन्नई का बंदा था, इसने जब लुंगी मंगाया था जापान से, इसने लुंगी डांस करने के लिए शाहरुख खान ने तो 10 लुंगियां मंगाई हैं। ये चेन्नई का बंदा बड़ा बड़ा ट्रेडर था, इसने क्या किया मैं आपको बताता हूं। इसने जापानीज गाय को फोन किया था और बोला सर लुंगी चाहिए। जापानीज गाय ने बोला 1000 रुपए एक लुंगी का। इसने बोला 1 लाख क्वांटिटी चाहिए। उसकी आंखें बाहर आ गई, 1 लाख इंटू 1000, सर 1 लाख क्वांटिटी चाहिए, 1000 यूनिट, कितना हो गया? अरे कैलकुलेट करो, 10 करोड़ रुपए हो गए सर, 10 करोड़ हो गए। जापानीज गाय ने बोला अरे इतना ब्रिलियंट क्वांटिटी का ऑर्डर है, चलिए सर आपको 50% डिस्काउंट दे देंगे। सर 1000 रुपए में एक, एक लुंगी दिया, ठीक है, 1 लाख क्वांटिटी आपने मंगाया, इसलिए उसने 50% डिस्काउंट देते हुए आपको सिर्फ 5 करोड़ रुपए लिए। मुझे एक बात बताइए, आपका एक लुंगी का कितना रुपया हुआ? 500 रुपए का वैल्यू हुआ, यस और नो? एक लुंगी का वैल्यू 500 रुपए का हो गया। मुझे एक बात बताइए, शाहरुख खान ने तो 10 लुंगी मंगवाया था, हाँ 1 लाख लुंगीज के लिए 1000 रुपए लग रहा था। ऑफिसर क्या 1 लाख लुंगीज के लिए जब 1000 रुपए लग रहा था, क्या नहीं 1 लाख लुंगी के लिए सिर्फ 500 रुपए लग रहे थे क्योंकि डिस्काउंट वगैरह मिल रहा था। क्या ऑफिसर क्या वैल्यू लेगा? क्या ऑफिसर ये 500 रुपए का वैल्यू शाहरुख खान की लुंगी के लिए लगा सकता है कि 5000 में वैल्यूएशन क्लोज कर देता हूं? कर सकता है ऐसा? नहीं कर सकता है। आपको same commercial quantity at और around the same commercial quantity लेना है। ऑफिसर को देखना पड़ेगा कि चेन्नई पोर्ट पे 10, 20, 25 क्वांटिटी का जो और गुड्स आया था उसका वैल्यू आपको लगाना पड़ेगा। अगर समझ लीजिए किसी एक चेन्नई के बंदे ने 10-20 यूनिट मंगाए थे दो, 2000 रुपए में, मुझे एक बात बताइए क्या वैल्यू लगा देगा ऑफिसर?
ऑफिसर बोलेगा this is the same commercial level, और सर दो हजार रुपए लगाते हुए आपका वैल्यूएशन बीस हजार रुपए में क्लोज कर देगा। क्या आप लोगों को पॉइंट क्लैरिटी के साथ समझ में आया? ऑफिसर बोलेगा नालायक सुन, जब मैं वैल्यूएशन कर रहा हूं सेम कमर्शियल क्वांटिटी लूंगा, सेम कमर्शियल लेवल और substantially same quantity. Sir officer तंग आ गया, पसीने छूट गए। सर ऐसा तो कोई व्यक्ति नहीं है जो दस बीस लुंगियां मंगाता है, सर मुझे तो ऐसा ही मिल रहा है जो लाख क्वांटिटी मंगाया है, पांच लाख क्वांटिटी मंगाया है, क्या करूं? अगर ऐसा हो रहा है कि आप हायर क्वांटिटी का वैल्यू देख रहे हो तो एक काम कीजिए, ऑफिसर बोलेगा रुक जा शाहरुख खान सुन, दस यूनिट का इसको तो एक लाख यूनिट मंगाया था इसलिए पचास परसेंट का डिस्काउंट मिला था, एक काम करते हैं तेरे प्राइस ये नहीं लेके ये ले लेते हैं, हजार रुपया लगाएगा और दस हजार में वैल्यूएशन क्लोज कर देगा। देखिए क्या बोला है, डिफरेंट कमर्शियल लेवल क्वांटिटी या बोथ है तो सब्जेक्ट टू एडजस्टमेंट, थोड़ा सा एडजस्टमेंट करेगा। डिस्काउंट मिला था, कमर्शियल लेवल बड़ा कमर्शियल लेवल पे था, बहुत हाई क्वांटिटी पे था, बहुत कमर्शियल लेवल पे क्वांटिटी था, इसलिए डिस्काउंट था। अब डिस्काउंट नहीं होगा, डिस्काउंट हटा देगा ऑफिसर, डिस्काउंट हटाते हुए बोलेगा हजार रुपए में वैल्यूएशन कर देता हूं। बताइए क्या आप लोगों को पॉइंट समझ में आया क्लैरिटी के साथ? क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं? यस सर, समझ में आ गया है। सुनिए, अब सुनिए, ऑफिसर ने कितना रुपए लगाया? यहां का सीआईएफ वैल्यू कितना था? हजार रुपए था। आपके लिए सीआईएफ वैल्यू कितना लगा दिया? पांच सौ नहीं लिया, हजार रुपए लिया। क्यों? डिस्काउंट वगैरह हटाते हुए लिया। ठीक है, डन सर, ये पॉइंट क्लियर हो गया। एक बात बताइए, सीआईएफ वैल्यू मतलब हजार रुपए जब लिया इधर, डोंट यू थिंक ये जो सीआईएफ वैल्यू था इसमें इंश्योरेंस एंड फ्रेट भी इंक्लूडेड था? ये जो हजार रुपया, इसको थोड़ा क्लीन करता हूं, ठीक है, ये जो हजार रुपया का यूनिट लिया, हजार इंटू एक लाख यूनिट, पचास परसेंट डिस्काउंट था और पांच सौ रुपया उस आदमी को पड़ा था। अब ये जो हजार रुपया ले रहा है ऑफिसर सीआईएफ वैल्यू, इसमें तो इंश्योरेंस एंड फ्रेट इंक्लूडेड है। मुझे एक बात बताइए, शाहरुख खान ने यहां से यहां तक लुंगी मंगाया, यहां इंश्योरेंस एंड फ्रेट और यहां इंश्योरेंस एंड फ्रेट, इतना लंबा जब शिप जा रहा है, क्या सेम होगा? शाहरुख खान बोला सर बताइए, हजार रुपया मतलब इसमें जो इंश्योरेंस एंड फ्रेट था वो तो बहुत ज्यादा था, लेकिन मैं तो इधर ही मंगा रहा हूं जापान से, तो मेरा इंश्योरेंस एंड फ्रेट तो कम होना चाहिए। तो सर एक काम कीजिए ना, थोड़ा इंश्योरेंस एंड फ्रेट कम कर दीजिए मेरा। तो ऑफिसर क्या करेगा, इसको साढ़े नौ सौ रुपया कर देगा, जो भी इंश्योरेंस एंड फ्रेट का एडजस्टमेंट करना है वो कर देगा। यही बोला है adjust for insurance and freight As per rule number ten two, rule number ten two आपको बताऊंगा। If significant difference in the cost, sir यहां पे इंश्योरेंस एंड फ्रेट सौ रुपया इंश्योरेंस आ रहा था, सौ रुपया फ्रेट आ रहा था, मेरा यहां पे सिर्फ दस रुपए इंश्योरेंस एंड दस रुपए फ्रेट आया है, आप कैसे लगा सकते हो सौ सौ रुपए? तो यहां से क्या करेगा ऑफिसर, बोलेगा ठीक है काम करते हैं, दस लुंगी तूने मंगाया है, हजार रुपए से दो सौ रुपए माइनस करते हुए दो सौ रुपए माइनस करके सिर्फ बीस रुपए ऐड कर देते हैं और तेरा वैल्यू लगा देगा आठ सौ बीस रुपए। क्लियरली समझ में आ गया होगा? यस सर, पॉइंट क्लियर हो गया है सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? ऑफिसर आपका वैल्यूएशन कर रहा है, आपका नहीं आपके गुड्स का वैल्यूएशन कर रहा है। ऑफिसर बोलेगा सर आपका वैल्यू एक्सेप्टेबल नहीं है, आइडेंटिकल गुड्स का वैल्यू लगा देता हूं। आइडेंटिकल गुड्स क्या होते हैं पहले आपको यह पता होना चाहिए। आइडेंटिकल गुड्स वो होते हैं जो एट और अबाउट द सेम टाइम आए हैं। जब आपने आइडेंटिकल गुड्स, पहले तो आइडेंटिकल गुड्स होते हैं sir same imported goods, same country में बने हुए हैं, सेम इन ऑल रेस्पेक्ट है, सेम कंट्री में सेम पर्सन ने बनाए हैं, ठीक है, तो ये आइडेंटिकल गुड्स होगा। अब आइडेंटिकल गुड्स जो लेगा वो एट और अबाउट द सेम टाइम लेगा, सेम कमर्शियल लेवल लेगा, सेम कमर्शियल लेवल नहीं है तो डिफरेंट कमर्शियल लेवल को एडजस्ट कर देगा, फ्रेट एंड इंश्योरेंस को एडजस्ट करेगा और वैल्यू में अराइव हो जाएगा। आई होप आप लोगों को यहां तक पॉइंट क्लियर हो गया है। अब सुनिए, ऑफिसर ढूंढ रहा है, उसे मिला हजार रुपए आइडेंटिकल गुड्स का वैल्यू, आठ सौ रुपए आइडेंटिकल गुड्स का वैल्यू, नौ सौ रुपए। अरे अगर more than one transaction value of identical goods is there, lowest is to be used as the assessable value. Lowest value लगाएगा और आपका असेसमेंट क्लोज कर देगा। लोएस्ट मतलब आठ सौ रुपए में वैल्यूएशन क्लोज कर देगा। आई होप पॉइंट क्लियर हो गया होगा। सुन लीजिए मैंने आपको क्या बोला, assessable value is the transaction value. Tariff value लेना है, टैरिफ वैल्यू नहीं है तो ट्रांजैक्शन वैल्यू लेना है। प्राइस पेड और payable when parties are unrelated, price is the sole consideration. ठीक है सर। अब अब आप क्या करोगे, रूल नंबर इलेवन आएगा। रूल नंबर इलेवन बोलता है बेटा जा और एक डिक्लेरेशन दे दे। ऑफिसर को जब डिक्लेरेशन दे दोगे, जब बिल ऑफ एंट्री फाइल करोगे तो डिक्लेरेशन दे देना। ऑफिसर को आपने डिक्लेरेशन दिया, ऑफिसर ने रूल नंबर ट्वेल्व में चेकिंग किया, सब कुछ सही लगा तो ठीक है आगे बढ़िए। रूल नंबर थ्री टू का कंडीशन सेटिस्फाई कीजिए। रूल नंबर थ्री टू का चार कंडीशन, आपने अगर चारों कंडीशन सेटिस्फाई कर लिया तो तो थ्री वन बोलता है कि सर जो ट्रांजेक्शन वैल्यू है वही असेसेबल वैल्यू बन जाएगा। ठीक है सर, अगर थ्री टू का कंडीशन सेटिस्फाई नहीं किया या ऑफिसर को एक्सेप्टेबल नहीं था तो वैल्यूएशन रूल लगाएगा। वैल्यूएशन रूल में पहला पहला रूल आया रूल नंबर फोर।
आइडेंटिकल गुड्स का value, identical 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 goods का वैल्यू लगाएगा। आइडेंटिकल गुड्स मतलब क्या होता है? आइडेंटिकल गुड्स मतलब सेम टू सेम गुड्स होता है, सेम कंट्री में बना हुआ होता है और सेम पर्सन के थ्रू बना हुआ होता है, उसी को हम आइडेंटिकल गुड्स बोलते हैं। सेम पर्सन नहीं तो दूसरा व्यक्ति ने भी अगर जापान में बनाया है, मतलब उस कंट्री में बनाया है तो भी चलेगा। ठीक है सर, आइडेंटिकल गुड्स का मतलब समझ में आ गया। आइडेंटिकल गुड्स एट और अबाउट द सेम टाइम लेना है आपको। ठीक है sir, same commercial same quantity में देखना है, same commercial level same quantity में देखना है, उसी का वैल्यू लेना है। ठीक है सर, अगर फ्रेट एंड अगर different different quantity and different commercial level है तो एडजस्टमेंट कर दीजिएगा सर। उसके बाद फ्रेट एंड इंश्योरेंस का एडजस्टमेंट कीजिएगा। असेबल वैल्यू बहुत सारे आ गए तो लोएस्ट ले लीजिएगा। डन। यस सर, एकदम क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सुनिए, ऑफिसर यहां बैठा है सर, कहां बैठा है ऑफिसर? ऑफिसर यहां बैठा हुआ है, शाहरुख खान की लुंगीज आई हैं जापान से। ठीक है, अब लुंगीज आ गई हैं, ऑफिसर वैल्यूएशन कर रहा है, ऑफिसर ढूंढने गया आइडेंटिकल गुड्स। अरे शाहरुख खान तूने मंगा लिया, बाबा I love Shahrukh Khan, ठीक है, ऐसे नहीं है कि मैं बस समझाने के लिए समझा रहा हूं। ठीक है, शाहरुख खान ने मंगाया है फ्लोरल लुंगी, फ्लोरल लुंगी मंगा लिया, फ्लावर्स बना हुआ। ऑफिसर ढूंढ ढूंढ के हैरान परेशान, बोल रहा है इंडिया में कोई फ्लावर्स बना हुआ लुंगी थोड़ी पहनता है शाहरुख खान, मैं नहीं ढूंढ पा रहा आइडेंटिकल गुड्स। बाबा अगर आइडेंटिकल गुड्स नहीं ढूंढ पा रहे हो, सेम सब कुछ सेम बोला है, बोला अब रूल नंबर फाइव में आ जाइए, आइडेंटिकल गुड्स नहीं है, एक काम कर, रूल नंबर फाइव बोलता है transaction value of similar goods ले ले, सेम टू सेम नहीं है उसका जैसा ले ले। मतलब अगर समझ लीजिए यहां चेन्नई पोर्ट पे किसी बंदे ने लुंगीज मंगाया था जो चेक्स वाली लुंगीज थे, ऑफिसर उसका प्राइस उठा के इधर लगा देगा बस। सर सिमिलर गुड्स क्या होता है? सिमिलर गुड्स का मतलब होता है इंपोर्टेड गुड्स, इंडियन गुड्स मत लीजिएगा, imported goods, not alike in all respect, same to same नहीं है, but have like characteristic, same characteristic है। सर लुंगी से क्या करते हो? लुंगी पहनते हैं, वैसे ही सर चेक्स वाली लुंगी हो, फ्लोरल लुंगी हो। आप बाजार में गए, यश नालायक गया बाजार में लुंगी ढूंढने के लिए, ठीक है, लुंगी ढूंढने गया, बोला आज तो मैं भी लुंगी डांस करूंगा, बाजार में लुंगी ढूंढने गया, फ्लावर्स डिजाइन वाली लुंगी नहीं मिली, क्या करोगे? चेक्स वाली लुंगी ले जा, लेके आ जाओगे, चेक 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 बने हुए लुंगी लेके आ जाओगे। सर सेम है, लुंगी भी पहनते हैं, फ्लोरल लुंगी भी पहन रहे हैं सर, चेक्स वाली लुंगी भी पहन रहे हैं, लुंगीज तो सेम होते हैं सर, कमर्शियली इंटरचेंजेबल प्रोडक्ट है, ये नहीं मिला तो ये ले आया। तो ये क्या बोल रहे हैं सर, हो सकता है सिमिलर गुड्स का मतलब होता है not alike in all respect, same to same नहीं है लेकिन सेम कैरेक्टरिस्टिक है, लुंगीज का कैरेक्टरिस्टिक सेम होता है सर। ये फ्लोरल लुंगी भी कमर के बाजू में, मतलब कमर के ऊपर पहन के, पैर के ऊपर, मतलब कमर में पहन के फिर डांस करेगा, वैसे ही सर चेक्स वाली लुंगी भी सेम कैरेक्टरिस्टिक होता है, कमर में ही पहनने वाला है। Sir like component material enabling them to perform same function and commercially interchangeable, same काम करता है सर, चाहे आप फ्लावर्स वाली लुंगी देख लो, चाहे आप चेक्स वाली लुंगी देख लो, काम तो सेम है सर, कमर के अराउंड में पहनना है, कमर के बाद कमर के ऊपर पहनना है, ठीक है। तो सर उसको हम सिमिलर गुड्स ले लेंगे, बस ऑफिसर बोलेगा सिमिलर गुड्स का वैल्यू उठाऊँगा एट और अबाउट सेम टाइम। सुनिए, सब कुछ सेम, बाकी आइडेंटिकल नहीं मिला, सिमिलर ले लिया, सिमिलर उसी समय जो इंपोर्टेड है एट और अबाउट द सेम टाइम, ठीक है, सेम कमर्शियल लेवल लेगा, सेम नहीं मिला डिफरेंट कमर्शियल लेवल में थोड़ा एडजस्टमेंट कर देगा, फ्रेट एंड इंश्योरेंस का एडजस्टमेंट कर देगा, एक से ज्यादा सिमिलर गुड्स मिल गया तो लोएस्ट ले लेगा। क्या आपको रूल नंबर फाइव समझ में आया? रूल नंबर फाइव बोलता है value of similar goods imported at और अबाउट द सेम टाइम, बाकी जो यहां पे बोला था वो मुटाटिस मुटांडिस यहीं भी एप्लीकेबल हो जाएगा। Sir rule number four, officer valuation कर रहा है शाहरुख खान के लुंगियों का, आइडेंटिकल मिल गया आइडेंटिकल का वैल्यू लगा देगा, आइडेंटिकल नहीं मिला सिमिलर गुड्स का वैल्यू लगा देगा। यस सर, पॉइंट क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सुनिए, अब रूल नंबर फाइव से भी ऑफिसर हैरान परेशान नहीं ढूंढ पाया प्राइस, क्या करेगा ऑफिसर? ऑफिसर लगाएगा, रूल नंबर सिक्स में आया ऑफिसर, जब रूल नंबर सिक्स पढ़ेगा ना, रूल नंबर सिक्स ऐसे बैठा हुआ है, ज्ञान दे रहा है, ए, ऐसे मत कर वैसे कर। रूल नंबर सिक्स बोलता है कि अगर तू अगर तू रूल नंबर थ्री वन में वैल्यू फाइंड आउट नहीं कर पाया, बेसिकली तेरा सीआई वैल्यू एक्सेप्टेबल नहीं हुआ, रूल नंबर फोर में वैल्यूएशन नहीं कर पाया, रूल नंबर फाइव में वैल्यूएशन नहीं कर पाया, एक काम कर सेवन और एट लगा ले। रूल नंबर सिक्स क्या बोलता है, थ्री मतलब तेरा सीआई वैल्यू नहीं चला, ठीक है, तूने जो वैल्यू डिक्लेयर किया रिजेक्ट हो गया, रूल नंबर फोर में वैल्यूएशन नहीं हो रहा है, रूल नंबर फाइव में वैल्यूएशन नहीं हो रहा है, एक काम कर सेवन और एट लगा ले। ऐसे ज्ञान दे रहा है बैठा बैठा, एक काम कर थ्री नहीं लगा नहीं लगा, फोर नहीं लगा नहीं लगा, फाइव नहीं लगा नहीं लगा, तू एक काम कर सेवन और एट लगा ले। बस एक काम का बात बोल दिया रूल नंबर सिक्स ने कि अगर अगर तू ऑफिसर के पास जाए और ऑफिसर को रिक्वेस्ट करे तो ऑफिसर पहले एट लगा के फिर सेवन लगा सकता है। अदरवाइज रूल नंबर थ्री होता है पहले कि तेरा सीआई वैल्यू एक्सेप्टेबल है या नहीं है, अगर एक्सेप्टेबल है तो वही वैल्यू होता है। रूल नंबर फोर लगाता है, रूल नंबर फोर नहीं हुआ तो रूल नंबर फाइव लगाता है, फिर रूल नंबर सिक्स बोलता है तो एक काम कर सेवन और एट लगा ले। सर मैं चाहता हूं एट पहले लगा दीजिए। रूल नंबर सिक्स बोलता है ठीक है अनुमति दे दी। रूल नंबर सिक्स ने बोला आपको परमिशन दे दिया, at the importer request proper officer can approval order दे सकता है कि सर एट लगा लो उसके बाद सेवन लगा लेना। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर हो गया। चलिए अब रूल नंबर सेवन सीखते हैं। मैंने आपको क्या पढ़ाया बता दे बेटा जल्दी सुन। वैसे तो चैप्टर बहुत लंबा है लेकिन खत्म हो गया है चैप्टर, टेंशन मत लीजिए, मजे से खत्म करते हैं। सुनिए, ऑफिसर आपको बोला कि सर एसेसेबल वैल्यू आपको फाइंड आउट करना है, आप टैरिफ वैल्यू ले लीजिए, रूल नंबर 14(2 वाला, सेक्शन नंबर 14(2 मत लीजिए। अगर आपका टैरिफ वैल्यू नहीं है तो सर ले, है तो लेना पड़ेगा, नहीं है तो ट्रांजैक्शन वैल्यू लीजिए। ट्रांजैक्शन वैल्यू क्या होता है? प्राइस पेड और payable when parties are unrelated and price is the sole consideration. Rule number 11 बोलता है बेटा डिक्लेरेशन दे दे, सर डिक्लेरेशन दे दिया, ऑफिसर ने एक्सेप्ट कर लिया, रूल नंबर 12 में एक्सेप्टेबल हो गया, एक्सेप्टेबल हो गया तो थ्री टू का कंडीशन, चार कंडीशन है सर, चार कंडीशन फुलफिल किए तो थ्री वन बोलता है जो एसेबल वैल्यू होगा वो बेसिकली आपका जो ट्रांजैक्शन वैल्यू होगा उसी को एसेबल वैल्यू लेंगे, मतलब सीआईएफ वैल्यू को ही आपका एसेबल वैल्यू ले लेंगे। सर अगर सीआईएफ वैल्यू एक्सेप्टेबल नहीं है तो क्या होगा? थ्री टू का कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुआ, या ये आपका जो सी आपका जो ट्रांजैक्शन वैल्यू था वो एक्सेप्टेबल नहीं है, या चार कंडीशन आपने सेटिस्फाई नहीं किया बेसिकली, तो बेसिकली थ्री टू बोलता है कि अगर थ्री फोर बोलता है अगर थ्री टू का कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुआ तो आप वैल्यूएशन रूल में आ जाइए। यस सर, पॉइंट क्लियर है, ये लिंकिंग एक ही लिंकिंग है, ठीक है। थ्री टू का कंडीशन अगर सेटिस्फाई नहीं हुआ तो थ्री फोर बोलता है वैल्यूएशन रूल में आ जाइए। वैल्यूएशन रूल नंबर फोर आया, सर आइडेंटिकल गुड्स का वैल्यू लगाइए। रूल नंबर फाइव आया, सर सिमिलर गुड्स का वैल्यू लगा दीजिए। रूल नंबर सिक्स आया, ज्ञान दिया, थ्री में नहीं हुआ, अरे हंसने लग गया। ये जो ये जो रूल, रूल नंबर सिक्स है ना, ये ये बड़ा ही नालायक जैसा रूल है। हे, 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 हे। क्या बोलता है ये? ये बोलता है हे, तेरा थ्री नहीं लगा, ठीक है, फोर भी नहीं लगा, फाइव भी नहीं लगा, अरे तू एक काम कर, थ्री फोर फाइव तीनों नहीं लगा, तू बेकार मत बन, तू सेवन लगा ले, एट लगा ले, तू एक काम कर, अगर ऑफिसर से परमिशन लेगा तो एट लगा ले, फिर सेवन लगा ले, ये भी हो सकता है। अब सुनिए, अब रूल नंबर सेवन आया, मैं आपको बताता हूं रूल नंबर सेवन, क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? यस सर, आगे बढ़ सकते हैं। सुनिए सर, एक बात बताइए ना, आपने इतने सारे वैल्यूएशन रूल समझाए, समझ में नहीं आ रहा। सुनिए, रूल नंबर वन क्या बोला? Rule number of custom valuation rule का रूल नंबर वन बोलता है my name is custom valuation rule. ठीक है सर, कस्टम वैल्यूएशन रूल 2017 अपना नाम बताता है, ठीक है। रूल नंबर टू क्या बोलता है? Rule number two of custom valuation rule definitions बताता है। सर डेफिनेशन, यस बाबा, मैंने आपको डेफिनेशन पढ़ाया रिलेटेड पर्सन का, आइडेंटिकल गुड्स जो सेम टू सेम होता है, सर सिमिलर गुड्स जो not alike in all respect but characteristic same होता है, ये सारे डेफिनेशन दिए हुए हैं। उसके बाद रूल नंबर थ्री आया कि सर आपका एसेबल वैल्यू ही ट्रांजैक्शन वैल्यू बनेगा। अरे मैंने तेरे को रूल नंबर थ्री वन बोला इधर, थ्री थ्री बोला इधर, रूल नंबर थ्री टू का कंडीशन समझाया, यस सर रूल नंबर थ्री पढ़ा दिया। रूल नंबर फोर क्या बोला? आइडेंटिकल गुड्स के बारे में बोला। सर रूल नंबर फाइव क्या बोला? सिमिलर गुड्स के बारे में बोला। रूल नंबर सिक्स ज्ञान दिया सर। अब रूल नंबर सेवन पढ़ेंगे हम। सुनिए, आप ऑफिसर के पास गए, आप ऑफिसर के पास गए, आपका गुड्स का वैल्यूएशन ऑफिसर कर रहा है। रूल नंबर थ्री में हाय राम मैं नहीं लगा पाया, रूल नंबर फोर नहीं, फाइव नहीं, सिक्स बोला बेटा सेवन लगा ले। ऑफिसर को बोला गया रूल नंबर सेवन लगा के वैल्यूएशन कर दे। ऑफिसर बोला रूल नंबर सेवन का मतलब क्या होता है? रूल नंबर सेवन का मतलब होता है डिडक्टिव वैल्यू। सर ये क्या होता है? सुनिए, ऑफिसर आपका गुड्स का वैल्यू फाइंड आउट कर रहा है, ठीक है, सीआईएफ वैल्यू फाइंड आउट कर रहा है। ऑफिसर क्या बोलेगा ना, ऑफिसर बोलेगा देख रमेश, आइडेंटिकल गुड्स नहीं है, सिमिलर गुड्स नहीं है, ट्रांजैक्शन वैल्यू एक्सेप्टेबल नहीं है, तू एक काम कर, इंडिया में जो तेरा गुड्स का रीसेल प्राइस है, तू इंडिया में कितने में बेचता है, उससे तेरा इंडिया का जो भी प्रॉफिट है उसको माइनस कर, इंडिया में जो भी एक्सपेंस है उसको माइनस कर, इंडिया का जो भी cost of transportation, cost of insurance है वो माइनस कर, यहां का जो भी कस्टम ड्यूटी है माइनस कर, और तू एक काम कर, सीआईएफ वैल्यू पे ऑफिसर आ जाएगा। क्या किया ऑफिसर ने? ऑफिसर ने बोला, दिमाग लगाया, इंडिया में इन गुड्स को कितने में बेचता है तू, ये जो गुड्स है, ये जो गुड्स तूने मंगाया है जिसका आइडेंटिकल गुड्स, सिमिलर गुड्स वगैरह नहीं है, ठीक है, इसका आइडेंटिकल गुड्स इंडिया में कितने में बिकता है, इंडिया में जो गुड्स बन के बिकता है वो कितने में बिकता है, सिमिलर गुड्स कितने में बिकता है सर इंडिया में। ओके, ऑफिसर बोलेगा तू एक काम कर, इंडिया में इसका आइडेंटिकल गुड्स, सिमिलर गुड्स या सर मतलब यही गुड्स इंडिया में तू कितने में बेचता है, वो इंडिया का सेलिंग प्राइस लेगा, इंडिया के खर्चे, इंडिया का प्रॉफिट, इंडिया का प्रोसेसिंग एक्सपेंस सारा डिडक्ट करते हुए आपका इंडिया का सेलिंग प्राइस से रिड्यूस करते हुए सीआईएफ प्राइस पे आ जाएगा। डिडक्टिव वैल्यू क्या करेगा ऑफिसर? इंडिया का रीसेल प्राइस से इंडिया का profit, commission, expenses, general expenses, cost of India में ट्रांसपोर्टेशन, इंश्योरेंस, कस्टम ड्यूटी जो इंडिया में लगा वो रिड्यूस करते हुए रिड्यूस करते हुए पोर्ट का वैल्यू पे आ जाएगा। उसको बोलेगा इस पे लूंगा ड्यूटी। सर देखिए क्या बोला, resale unit price, resale unit price लूंगा ऑफ द इंपोर्टेड और आइडेंटिकल और similar goods in the greatest aggregate quantity जो आपने एक अनरजिस्टर्ड पर्सन को बेचा है, ठीक है, उससे इंडिया का जो भी कमीशन, इंडिया का profit, general expense, processing cost minus करूंगा, ठीक है, उससे इंडिया का कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, इंडिया में जो भी एसोसिएटेड कॉस्ट है, कस्टम ड्यूटी जो दिए हैं वो माइनस करूंगा और असेसेबल वैल्यू पे आ जाऊंगा। मतलब इंडिया में आपके गुड्स का रीसेल प्राइस लेगा, इंडिया के सारे खर्चे वगैरह माइनस करते हुए, कस्टम ड्यूटी माइनस करते हुए पोर्ट के अंदर का प्राइस जो बेसिकली सीआईएफ प्राइस होता है उस पे अराइज हो जाएगा। सर एक बात बताइए, ये गुड्स तो इंडिया में बिकते ही नहीं है, पहली पहली बार मैंने गुड्स लाए हैं इंडिया में ये। तो वो बोलेगा ठीक है एक काम कर रमेश, तू आज के लिए प्रोविजनली गुड्स को क्लियर कर देगा, प्रोविजनली बोलेगा ले जा। अब एक काम कर, इंडिया में 90 दिनों के अंदर अंदर उस गुड्स को बेचना तू, 90 दिनों में जो गुड्स बिकेगा वो रीसेल प्राइस ले लेगा। क्या बोलता है देख, if resale price at और about the same time, sir available ही नहीं है, ये नए गुड्स आए हैं इंडिया में, क्या करोगे? तो sir unit price at the earliest date after, क्या बोल रहा है ये, unit price at the earliest date after the import But before expiry of 90 days. 90 days wait करेगा, बोलेगा आज तो प्रोविजनली इतना ड्यूटी देके क्लियर करके ले जा, 90 दिनों के बाद एक काम करेंगे, फाइनल असेसमेंट करके ड्यूटी आपसे ले लेंगे। प्रोविजनली आपका गुड्स क्लियर कर देगा। 90 दिनों के बाद जब वो गुड्स एक बार आप बेचोगे, 90 दिनों के अंतर्गत आपको बेच के जो भी एक प्राइस होता है उस प्राइस पे वैल्यूएशन कर दिया जाएगा। डिडक्टिव वैल्यू क्या हुआ सर? इंडिया का selling price minus all the खर्चा ऑफ इंडिया माइनस करते हुए पोर्ट का वैल्यू पे आ जाएगा, उसी को असेसेबल वैल्यू ले लेगा और बोलेगा बेटा ड्यूटी दे दे। यस एवरीवन, यहां तक आपको आई होप 100% क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? अरे मेरे यहां से जाता ही नहीं है, एक second, one second everyone. Yes sir, यहां तक क्लियर है? जस्ट ए मिनट एवरीवन, कुछ आ, हाँ हमने यहां तक पढ़ा। यस एवरीवन, यहां तक क्लियर है? हाँ सर, यहां तक सब कुछ क्लियर है। चलिए डिडक्टिव वैल्यू तक मैंने आपको बोल दिया। इंडिया का प्राइस से सारा एक्सपेंस डिडक्ट करते हुए एक प्राइस पे आ जाएगा, उसको हम बोलेंगे असेसेबल वैल्यू और उस पर आपको ड्यूटी देना पड़ेगा। सर ये cost of transportation and cost of insurance, जो इंडिया में cost of transportation cost of insurance लगता है, वो सारा खर्चा डिडक्ट करते हुए आपको पोर्ट का वैल्यू पे आ जाना है। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। चलिए बाबा एक काम करते हैं, एक क्विक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे। आप भी जाइए, थोड़ा हवा बाहर से खा के आइए, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। डन सर, चलिए एक ब्रेक ले लेते हैं। चलिए कंटिन्यू करते हैं। Everyone over here now listen, सुनिए सर, रूल नंबर सेवन तक हो चुका है। मैंने अभी तक आपको क्या सिखाया कि सर हम वैल्यू फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे हैं। वैल्यू होता है असेसेबल वैल्यू, या तो टैरिफ वैल्यू ले लीजिए एज पर 14(2। अगर टैरिफ वैल्यू नहीं है आपका गुड्स का तो सेक्शन नंबर 14(1 बोलता है ट्रांजैक्शन वैल्यू ले लीजिएगा। ट्रांजैक्शन वैल्यू प्राइस पेड और पेएबल होता है when parties are unrelated and price is the sole consideration. उसके बाद आपको रूल नंबर 11 का एक डिक्लेरेशन देना पड़ता है कि सर जो बोल रहा हूं ट्रूथ एंड एक्यूरेसी के बारे में बताना पड़ता है कि सर जो बोल रहा हूं सही बोल रहा हूं, आपको बताना पड़ता है। ट्रूथ एंड एक्यूरेट एक ट्रूथ एंड एक्यूरेट डिक्लेरेशन देना पड़ता है। रूल नंबर 12 बोलता है अगर ऑफिसर को एक्सेप्टेबल नहीं होगा तो सर वो रिजेक्ट कर देगा, और अगर उसने रिजेक्ट कर दिया तो सर वैल्यूएशन रूल लगा देगा। अगर उसे एक्सेप्टेबल हो गया तो 3-2 का कंडीशन देखा जाएगा। अगर 3-2 का कंडीशन सेटिस्फाई किया तो 3-1 बोलता है असेसेबल वैल्यू ट्रांजैक्शन वैल्यू ही बन जाएगा, जो बेसिकली सीआईएफ वैल्यू होता है। ठीक है सर, 3-2 का चार कंडीशन होता है। अगर आपने चारों कंडीशन फुलफिल कर दिया तो सर आपका 3-2 बोलता है, 3-2 का कंडीशन फुलफिल्ड है तो 3-1 assessable value will be your transaction value. लेकिन अगर कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं है तो सर 3-4 बोलता है कि आपको वैल्यूएशन रूल लगाना पड़ता है। ठीक है सर, उसके बाद मैंने आपको वैल्यूएशन रूल सिखाया। वैल्यूएशन रूल में रूल नंबर फोर पहले सीखा हमने, आइडेंटिकल गुड्स का वैल्यू ले लीजिए। रूल नंबर फाइव सिखाया कि सर सिमिलर गुड्स का वैल्यू ले लीजिए। रूल नंबर सिक्स सिखाया कि सर थ्री फोर एंड फाइव के हिसाब से अगर आप वैल्यू नहीं डिटरमाइन कर पा रहे तो six and seven, seven and eight लगा लीजिए। अगर सर ऑफिसर चाहे तो एट के बाद भी सेवन का अप्रूवल दे सकता है, ठीक है सर। उसके बाद रूल नंबर सेवन आया कि आपको इंडिया का रीसेल प्राइस से डिडक्ट करते हुए ऑफिसर यहां का सीआई वैल्यू पे पहुंच जाएगा। ये होता है डिडक्टिव वैल्यू। अब होता है रूल नंबर एट जो एडिटिव वैल्यू का बात करता है। एडिटिव वैल्यू क्या होता है? अरे एडिटिव मतलब कंप्यूट करता है ऑफिसर। कैसे सर? समझ लीजिए, इंडिया का रीसेल प्राइस से डिडक्ट करते हुए पोर्ट के प्राइस पे ऑफिसर नहीं आ पा रहा है, तो ऑफिसर बोलता है समझ लीजिए आपको एक मशीन मुझे मेरे पेरेंट कंपनी ने गिफ्ट किया है, उसका वैल्यू मैं कैसे फाइंड आउट करूं बताइए। मेरे को एक मशीन मेरी पेरेंट कंपनी ने गिफ्ट किया है, उसका वैल्यू मैं कैसे फाइंड आउट करूं? ऑफिसर बोल रहा है एक काम करते हैं, ट्रांजैक्शन वैल्यू तो तब होता है when it is price paid और पेएबल। सर उन्होंने तो मुझे बेचा नहीं है, मुझे तो दिया है, अब कैसे फाइंड आउट करूं? ऑफिसर बोलता है उनका कॉस्ट ले, उनका प्रॉफिट ले, उनका जो भी खर्चा था, हैंडलिंग चार्जेस, रास्ते में आने जाने का फेयर वगैरह लगा, मतलब डिडक्टिव होता है इंडिया का सेलिंग प्राइस से यहां का कॉस्ट आना। एडिटिव क्या होता है, जो कंप्यूट करने का बाद बोलता है, वो बोलता है आपको फ्री में मिला है ना, उनका जो भी कॉस्ट था, उनका जो भी रीजनेबल प्रॉफिट था, उनका जनरल एक्सपेंसेस, वहां से यहां पोर्ट तक आने का, पोर्ट से इंडियन पोर्ट तक आने का जो खर्चा था उसको ऐड कीजिए और निकाल लीजिए वैल्यू इंडियन पोर्ट पे, उसको बोलते हैं कंप्यूटेड वैल्यू। देखिए सर, कॉस्ट ऑफ मटेरियल लीजिए, उसका कॉस्ट, उसका प्रोसेसिंग एक्सपेंस, उसका profit, general expense up to the port of origin, उसके बाद वहां से, वहां पोर्ट ऑफ ओरिजिन से इंडिया तक आने का COT and COI, cost of transportation, cost of insurance add कीजिए, इंडियन पोर्ट तक का वैल्यू आ जाएगा। यही बोला गया यहां पे कि सर कंप्यूट कर लीजिए, cost of transportation, cost of insurance add कीजिए as per section number ten two, ten two बाद में सिखाऊंगा, अभी आप समझ लीजिए। कंप्यूटेड वैल्यू मतलब वहां का जो भी cost, processing cost, expenses, profit वगैरह ऐड करते हुए, उधर का सारा खर्चा ऐड करते हुए इंडियन पोर्ट का वैल्यू पे आ जाएगा। बस रूल नंबर सेवन में क्या होता है, इंडिया का रीसेल प्राइस से डिडक्ट करते हुए पोर्ट का वैल्यू पे आता है। रूल नंबर एट में उनका प्रोसेसिंग कॉस्ट से लेके प्रॉफिट से लेके सारा खर्चा ऐड करते हुए इंडियन पोर्ट पे वैल्यू निकाल लेता है। यह होता है कंप्यूटेड वैल्यू। अगर डिडक्टिव नहीं लगा पा रहे हो तो कंप्यूटेड लगा लीजिए। कभी-कभी कंप्यूटेड पहले लगा सकते हो, रूल नंबर एट लगाने के बाद रूल नंबर सेवन लगा सकते हो।
सफल कर दिया जाता है इसको। 8 को पहले लगा दीजिए और फिर 7 को लगा लीजिए, ऐसा बोल दिया जाता है, ठीक है। सर मैं तो रूल नंबर 4 नहीं लगा, 3 नहीं लगा पाया, रूल नंबर 4 नहीं लगा पाया, 5 नहीं लगा पाया, 7 नहीं लगा पाया, 8 नहीं पड़ा लगा पाया, नालायक है तू। तू एक काम कर, रूल नंबर 9 लगा ले, रेसिडुअल मेथड, अपना दिमाग लगा। रेसिडुअल मेथड ऑफिसर बोलता है अगर नहीं लगा पाया तो अब एक काम करेंगे, ऑफिसर क्या करेगा, एसेबल वैल्यू रेसिडुअल मेथड लगा के निकाल लेगा। सर रेसिडुअल मेथड क्या बोलता है, value using reasonable means. Reasonable means मतलब जो भी रीजनेबल, जो भी उसे रीजनेबल लगेगा वो value consistent with the principle and general provision of the rules on the basis of data available in India. India में जो भी डेटा अवेलेबल है, रूल नंबर 4, 5, 7, 8 जो बोलता है उसका प्रोविजंस को मद्देनजर रख, मद्देनजर रखते हुए ऑफिसर क्या करेगा, कोई भी रीजनेबल मींस लगा के वैल्यू फाइंड आउट कर लेगा। For an example, identical goods same in all respect, same country होना चाहिए था। समझ लीजिए ऑफिसर को अब वैल्यू फाइंड आउट करना है एज पर रेसिडुअल मेथड, तो वो क्या करेगा, transaction value of identical and similar goods ले लेगा, जो दूसरे कंट्री में बना हुआ है वो ले लेगा, वो वैल्यू लेके वैल्यूएशन कर देगा। रेसिडुअल मेथड लगा के वैल्यूएशन कर देगा। रीजनेबल मींस लगाएगा, रीजनेबल जो सही है, रीजनेबल मींस। सर क्या रीजनेबल मींस होता है, देखिए रूल नंबर 9 बोलता है for determination of value reasonable means लगाना है, लेकिन ये सब रीजनेबल नहीं है, ये सब रीजनेबल मींस नहीं है। मतलब मिनिमम कस्टम वैल्यू, 10 वैल्यू है ऑफिसर के पास, कोई भी 10 वैल्यू से मिनिमम एक वैल्यू लगा दिया, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ये रीजनेबल मींस नहीं है। आर्बिट्री और फिक्टिशियस वैल्यू, ऑफिसर बैठा इधर, इंकी पिंकी पोंकी which is the donkey, एक लगाएंगे, ले बेटा ये वैल्यू लग गया। ऑफिसर कोई भी आर्बिट्री फिक्टिशियस सोचा हुआ ख्याली पुलाव पुका, ख्याली पुलाव पका के फिर वैल्यू नहीं लगाएगा, ठीक है। Cost of production not computed as per rule number 8। Sir बोल रहा है मैं अपने तरीके से रूल नंबर 8 का कंप्यूटेशन करूंगा और रूल नंबर 9 में उसका वैल्यू मतलब कंप्यूट करूंगा अपने तरीके से वैल्यू, नहीं, ऐसे नहीं होगा। जैसे रूल नंबर 8 में बोला है वैसे ही कंप्यूटेड वैल्यू करना पड़ता है। अगर आप वैल्यू कंप्यूट कर रहे हो आपके दिमाग लगा के कंप्यूट नहीं कर सकते। Highest of the two alternatives, sir inky pinky ponky कौन सा है डोंकी, ये ले ले, ऐसा नहीं कर सकता। कोई भी आर्बिट्री, कोई भी एक वैल्यू ले लिया, कोई भी फिक्टिशियस ख्याली पुलाव बना के एक वैल्यू ले लिया, वो ऐसा नहीं हो सकता है। Selling price of goods for export to country other than India. Sir यहां जापान से जो लुंगी आ रहा था, जापान से जापानीज गाय लुंगी दुबई में कितना में बेचता है, वो प्राइस लगा देंगे इंडिया में, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मतलब उस आइटम का सेलिंग प्राइस Of selling price of the goods for export to country other than India नहीं लिया जा सकता, ठीक है। Sir selling price of Indian goods, Indian goods, Indian lungi का प्राइस ले लूंगा, नहीं। Domestic market price of the goods in the exporting country, sir Japan से लुंगी आई थी, जापान में लुंगियां कितने में बिक रही है वो प्राइस इंडिया में लगा देंगे। एक तो होता है जापान में कितने में बिक रही है वो लगा दिया, या जापान से जापान से दुबई में कितने में गई वो लगा दिया, वो भी नहीं हो सकता। इंडियन लुंगी इंडिया में कितने बिक, कितने में बिक रही है वो लगा दूं, वो भी नहीं हो सकता। दो प्राइस का कौन सा मन है लगा दिया, ऐसा नहीं हो सकता सर। या फिर आर्बिट्री फिक्टिशियस वैल्यू, ऐसा नहीं हो सकता। यही बोला है हाईएस्ट ऑफ टू अल्टरनेटिव, दो, दो प्राइस थे हाईएस्ट ले लेंगे, ऐसा नहीं हो सकता। मिनिमम ले लेंगे, ऐसा नहीं हो सकता। यही बोला है रूल नंबर 9 ने। आई होप आप लोगों को पॉइंट क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। ये सारे रीजनेबल मींस नहीं है। रीजनेबल मींस क्या नहीं होते सर? रीजनेबल मींस माचोस डी, रीजनेबल मींस नहीं होता। एग्जाम में पूछ लिया क्या रीजनेबल मींस नहीं होता, तो आपको बोल के आना है माचोस डी रीजनेबल मींस नहीं होता। M for minimum custom value, A for arbitrary और fictitious value, C for cost of production, H for highest of two alternatives, S for O for sir other than India, अगर कोई दूसरे कंट्री में बेचा जा रहा है वो selling price, S for selling price of Indian goods, D for domestic market price in the exporting country. ये सब आप रीजनेबल मींस नहीं बोल सकते हो। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब सुनिए सर, ऑफिसर जब इधर आपका जो वैल्यू डिक्लेयर्ड है उसको रिजेक्ट करता है, क्या क्या कारणवश ऑफिसर ये वैल्यू को रिजेक्ट करता है, मतलब आपकी वैल्यू को रिजेक्ट कब किया जाता है? बहुत हाई डिस्काउंट है, एबनॉर्मल डिस्काउंट है, क्या आप ऐसे क्या स्पेशल हो कि आपको स्पेशल डिस्काउंट एबनॉर्मल डिस्काउंट मिल रहा है? देखिए कब कब ऑफिसर आपका डिक्लेयर्ड वैल्यू को रिजेक्ट कर देगा। Significantly higher value of identical similar goods, आप बोल रहे हो 4000 में फोन लाया हूं, आइडेंटिकल गुड्स 8000 का है, वैल्यू रिजेक्ट कर देगा जो आपने डिक्लेयर किया है। सिमिलर गुड्स 10000 में है, आप बोल रहे हो 1000 में लाया हूं, सर डिफरेंस है ना, रिजेक्ट कर देगा ऑफिसर इधर। ठीक है सर, सेल इन्वॉल्व्स एबनॉर्मल और स्पेशल डिस्काउंट, बहुत डिस्काउंट है, डिस्काउंट है, ऑफिसर बोलेगा रिजेक्ट कर देंगे, तू इतना क्या स्पेशल है, तेरे को इतना स्पेशल डिस्काउंट मिला है, अबनॉर्मल डिस्काउंट मिला है। फ्रॉडुलेंट या मैनिपुलेटेड डॉक्यूमेंट, आपने कुछ गलत सलत डॉक्यूमेंट दिए हैं तो भी आपका वैल्यू डिक्लेयर रिजेक्ट कर दिया जाएगा। या फिर miss declaration of goods in parameter, जब आप बिल ऑफ एंट्री फाइल करते हो आपको डिक्लेरेशन देना पड़ता है कि सर ये जो वायर आया है, वायर में एल्यूमिनियम है, क्या है, आपने डिक्लेरेशन दिया, मिस डिक्लेरेशन कर दिया, या नॉन डिक्लेरेशन, आपने डिक्लेयर ही नहीं किया, बिल ऑफ एंट्री फाइल करने के समय सही सही डिक्लेरेशन नहीं दिया, जो पैरामीटर बोले हुए थे उन पैरामीटर के अनुसार आपने डिक्लेरेशन नहीं दिया तो आपका वैल्यू रिजेक्ट हो जाएगा।
डन सर, पॉइंट क्लियर है। सुनिए, मैंने आपको बोला सेक्शन नंबर 14 में कि पहले 14.2 का टैरिफ वैल्यू लगाइएगा, टैरिफ वैल्यू नहीं है तो 14.1 आएगा। 14.1 बोला ट्रांजैक्शन वैल्यू ले लेना। ट्रांजैक्शन वैल्यू क्या होता है? प्राइस पेड और पेएबल होता है जब पार्टीज अनरिलेटेड होते हैं and price is the sole consideration. उसके बाद सर रूल नंबर 11 बोला आप डिक्लेरेशन दीजिएगा। डिक्लेरेशन देने के बाद रूल नंबर 12 बोलता है अगर आपने सही, रूल नंबर 12 बोलता है अगर आपने डिक्लेरेशन सही दिया है तो ऑफिसर एक्सेप्ट करेगा, नहीं तो पीओ को अगर डाउट हो गया, पीओ को डाउट क्यों होगा, मैंने अभी अभी आपको रीजन बताया, पीओ को डाउट कब कब हो सकता है। एबनॉर्मल डिस्काउंट है सर, सिमिलर गुड्स का प्राइस बहुत हाई है सर, आपने स्पेशल डिस्काउंट ले रखा है, आपने समझ लीजिए कोई डॉक्यूमेंट फ्रॉडुलेंट डॉक्यूमेंट दिया था, आपने पैरामीटर्स के हिसाब से बिल ऑफ एंट्री में सब कुछ डिक्लेयर नहीं किया या मिस डिक्लेरेशन दे दिया, तो आपका वैल्यू रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर उसे डाउट है तो वैल्यूएशन रूल लगाएगा, अगर डाउट नहीं है तो आपको 3-2 का कंडीशन सेटिस्फाई करना है। 3-2 के होते हैं चार कंडीशन, चारों कंडीशन अगर आपने कोई भी समझ लीजिए यहां रिलेटेड पर्सन वाला कंडीशन, आपने चारों कंडीशन अगर सेटिस्फाई कर दिए तो सर 3-1 बोलता है वैल्यू होगा असेसेबल वैल्यू सर होगा ट्रांजैक्शन वैल्यू जो होता है सीआई वैल्यू, लेकिन रूल 10 का एडजस्टमेंट करेंगे, ठीक है सर। रिलेटेड पर्सन भी है तो रूल 3-3 बोलता है अगर रिलेशनशिप के कारण प्राइस इन्फ्लुएंस नहीं है तो 3-1 बोलता है assessable value is the transaction value, ठीक है सर। अगर ये चारों कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं है तो वैल्यूएशन रूल लगाइएगा। मैंने आपको रूल नंबर 4 पढ़ाया आइडेंटिकल गुड्स, रूल नंबर 5 पढ़ाया सिमिलर गुड्स, रूल नंबर 6 पढ़ाया जो बोला 7 एंड 8 लगाना, 8 एंड 7 भी कर सकते हो। उसके बाद रूल नंबर आपको 7 पढ़ाया डिडक्ट करते हुए इंडियन प्राइस से डिडक्ट करते हुए आ जाना। रूल नंबर 8 पढ़ाया एडिशन करते हुए कंप्यूट करते हुए वहां का प्राइस लीजिएगा, वहां से कंप्यूट करते हुए आ जाइएगा। रूल नंबर 9 बोला दिमाग लगाइएगा। अब सुनिए मैंने आपको पढ़ा दिया क्या, रूल नंबर 1 खाली वैल्यूएशन रूल का नाम बोलता है कि मेरा नाम है custom valuation rule. Rule number 2 definition, rule number 3 मैंने पढ़ा दिया, रूल नंबर 4 5 6 7 8 9। उसके बाद अब सुनिए रूल नंबर 11 12 भी पढ़ा दिया, अब रूल नंबर 10 बचा है। सुनिए रूल नंबर 10 क्या बोलता है, ये जो आपका सीआईएफ वैल्यू है ना, इसमें छोटा मोटा एडजस्टमेंट करना पड़ता है। बेसिकली ये जो सीआईएफ वैल्यू है इसमें आपको एडजस्टमेंट करना पड़ता है as per rule number 10 1 and as per rule number 10 2 आप एडजस्टमेंट करोगे तो आपको बेसिकली सीआईएफ वैल्यू एफओबी वैल्यू लेना है, एफओबी से शुरू करना है, सीआईएफ में एडजस्टमेंट करते हुए आपको एक्चुअल सीआईएफ निकालना है। मतलब सर सीआईएफ को एडजस्ट करना है, किससे एडजस्ट करना है, कुछ आइटम्स ऐड और डिलीट करने हैं, वही मैंने यहां बताया है, देख लीजिए।
कि सर अब आपको असेबल वैल्यू लेना है जो है transaction value which is the CI value, but adjustment ten one and ten two का करना है। सर टेन वन एंड टेन टू, टेन टू का एडजस्टमेंट कैसे करेंगे? इन्होंने बोला आप एफओबी, एफओबी से शुरुआत कीजिए, टेन वन एंड टेन टू का एडजस्टमेंट कीजिए, सीआईएफ पे आ जाइए और उस पर कस्टम ड्यूटी दे दीजिएगा। क्या आप लोगों को ये पॉइंट क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया है? क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? यस एवरीवन, आई होप आप लोग यहां तक हंड्रेड परसेंट क्लियर हो। क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? यस सर, यहां तक कोई टेंशन नहीं है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सुनिए, ये जो पोर्शन है ना, ये जो पोर्शन है, ये पोर्शन को आपको डिटेल में समझना है क्योंकि यही एग्जाम के लिए मेन इंपॉर्टेंट पोर्शन है। इसको मैंने क्या किया, यहां पे बड़ा एक तरीके से बना दिया, उसका समरी यहां पे दिया है, लेकिन एक्चुअल चार्ट ये है। देखिए हम सीआईएफ वैल्यू पे ही आएंगे, लेकिन हमें शुरुआत एफओबी से करना है, टेन वन का एडजस्टमेंट करना है, टेन टू का एडजस्टमेंट करना है और सीआईएफ वैल्यू पे आना है। बस एक बात बोलूं आपको, अगर आपको एक लॉजिक समझ में आ गया कि सर इंडिया तक आने के सारे खर्चे जोड़ूंगा, इंडिया गुड्स हिट हो गया उसके बाद के खर्चे नहीं जोड़ूंगा, बात खत्म। बस चलिए समझते हैं सीआईएफ। आपको हमेशा एफओबी से शुरुआत करना है। सर एफओबी कैसे पहुंचूंगा मैं? एक्स फैक्ट्री प्राइस लीजिएगा सर, उसका फैक्ट्री का उसका कॉस्ट ये होता है production cost plus plus profit, इसको आप लीजिएगा। उसमें आपको वहां के जो भी फ्रेट वगैरह है वो ऐड करते हुए फ्री अलोंग साइड शिप आ जाना है, ठीक है सर। उसके बाद शिप में लोडिंग होना, एक्सपोर्ट ड्यूटी देना एफओबी प्राइस होता है। मैंने यही तो आपको यहां पे बता रखा है कि सर आपको एक्स फैक्ट्री प्राइस लेना है, लोडिंग वोडिंग चार्जेस इंक्लूड करते हुए एफएस आएगा, उसके बाद इधर से लोडिंग चार्जेस वगैरह ऐड करते हुए एफओबी आएगा। देख लीजिए सर, यही तो मैंने आपको बोला है, एफओबी आ गया। सर अब क्या ऐड होगा? अब सुनिए, ये जो cost of transportation and cost of insurance है ये तो ऐड होगा, but this is as per section number ten two. Ten two बोलता है इसको आपको ऐड करना है, तब आप अराइव हो जाओगे at the CIF, cost of transportation and cost of insurance. लेकिन सर पता है क्या होता है, ये जो एफओबी होता है ना, इसको थोड़ा सा एडजस्ट करना होता है। एफओबी को हमें एडजस्ट करना होता है, एडजस्टेड एफओबी पे आना पड़ता है, फिर cost of transportation and cost of insurance add करना है, सीआईएफ आ जाएगा, कॉस्ट इंश्योरेंस एंड फ्रेट आ जाएगा।
आई होप आप लोगों को समझ में आ गया है। अब सुनिए, ये जो एडजस्टेड एफओबी है ना, ये कैसे अराइव होना है। आपको फ्री ऑन बोर्ड वैल्यू लेना है, उसमें आपको थोड़ा थोड़ा एडजस्टमेंट करना है। सेक्शन नंबर 10(1 का एडजस्टमेंट होगा एंड सेक्शन नंबर 10(2 का एडजस्टमेंट, और आप सीआईएफ पे आओगे। 10(2 का एडजस्टमेंट बहुत इजी है, 10(1 भी बहुत इजी है। सर ये राइट साइड में आपने क्या लिखा है? मैंने राइट साइड में डू एंड डोंट्स लिख रखा है कि एग्जाम में आपको सीआईएफ जब कैलकुलेट करना है, क्या क्या इंक्लूड करना है, कैसे कैसे क्या क्या इंक्लूड नहीं करना है, वो सब लिख रखा है। ठीक है, चलिए अब मैंने यहां पे क्या बोला है, adjustment under section number 10(1। 10(1 में A B C D E पांच पॉइंट है। सेक्शन नंबर 10(1 में पांच पॉइंट है। ये बोलता है, ए बोलता है the following if incurred by the buyer and not included in the transaction value, मतलब अगर वो ट्रांजैक्शन वैल्यू मतलब सीआईएफ में इंक्लूडेड नहीं है तो आपको इंक्लूड करना है। क्या इंक्लूडेड नहीं है तो सर अगर बायर ने इंकर किया है, number 1 commission and brokerage. मैं आपको समझाता हूं कमीशन एंड ब्रोकरेज, बहुत इंटरेस्टिंग डिस्कशन है, सुनिए। ये जो सेलर है, ये सेलर ने क्या किया, इंडिया में एक लोकल एजेंट अपॉइंट कर रखा है या सेलर्स एजेंट अपॉइंट कर रखा है। ये सेलर का एजेंट है, ठीक है, और मैं हूं इंडिया में बायर। इसने क्या किया, इसने मुझे ढूंढा, तो सेलर ने क्या किया, मुझे गुड सेल किया और इसको अब कमीशन बनता है क्योंकि इसने मुझे ढूंढा था इंडिया में, ठीक है। तो इसने मुझे गुड्स बेचा, मैं जब इसे पेमेंट करने लगा तो इसने मुझे बोला सर एक लाख डॉलर आप पे मत कीजिए, आप एक काम कीजिए 95,000 डॉलर्स पे कीजिए, पांच हजार रुपए आप इसे दे दीजिए, पांच हजार डॉलर या जो भी। मैं काम करता हूं इसको रुपीज में ले लेता हूं ताकि आपको इजी हो अंडरस्टैंडिंग में। सर रुपीज 95,000 दीजिए, पांच हजार इसको दे दीजिए। मुझे एक बात बताइए, इसने जो मुझे मशीन दिया उसका वैल्यू क्या है, 95,000 लोगे या 1 लाख लोगे, बताइए। आप 95,000 वैल्यू लोगे या 1 लाख वैल्यू लोगे? यही एक ट्रिक है जो आपको बताना है मुझे। सर सिंपल सा बात है, मुझे तो इसे 1 लाख देना था, इसे अपने एजेंट को देना था, उसकी जगह मैंने इसे इसे दे दिया 95 और इसके एजेंट को दे दिया 5000। मुझे एक बात बताइए, with respect to the machine आपका प्राइस पेड और पेएबल कितना है? सर ये मशीन का सप्लाई करने के लिए मैंने इसके एजेंट को भी तो 5000 रुपए दिए हैं। मुझे एक बात बताइए, मशीन सप्लाई करने के लिए मैंने उसे 95 दिए, एक्चुअली मुझे मुझे उसे 1 लाख देना था और उसे अपने एजेंट को 5000 देना था, मैंने उसे दे दिया 95 और 5000 उसके एजेंट को दे दिया। याद रखिएगा आपका वैल्यू इधर 95,000 प्लस 5,000 होगा, क्योंकि with respect to the machine आप कितना पे कर रहे हो, 95,000 प्लस 1,000। इसीलिए बोला है कोई भी कमीशन या brokerage including all commission paid to local agent और exporters agent is always to be included, आपको हमेशा इंक्लूड करना है।
चलिए आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं, इसको हम बोलते हैं सेलिंग कमीशन, ठीक है। सेलर का जो एजेंट था उसने माल बिकवाया, इसलिए इसको सेलिंग एजेंट बोलते हैं, या इंडिया में सेलर का लोकल एजेंट भी बोलते हैं, ठीक है। अब एक कॉन्सेप्ट बताइए मेरे को, समझ लीजिए मैं इंडिया में हूं, मैंने एक बंदे से, मैंने क्या किया यूएस में, ये यूएस में, ये भी यूएस में है, यूएस में एक एजेंट अपॉइंट कर रखा है। किसका एजेंट है ये? बायर का एजेंट है। मैंने इसको बोला मुझे एक ऐसे व्यक्ति चाहिए जो इस टाइप का मशीन मुझे सप्लाई कर सकते हैं, ऐसे कैलकुलेटर। ये एजेंट ने क्या किया, सेलर को ढूंढ लिया और सेलर ने मुझे क्या किया, गुड्स बेचे। मैंने क्या किया, मशीन जो सेलर ने बेचा मुझे, उसके लिए सेलर को एक लाख रुपए दिए और मैंने क्या किया, अपने एजेंट को पांच हजार रुपए दिए। बाबा मुझे एक बात बताइए, with respect to the machine मैंने सेलर को कितने पैसे दिए या देने हैं? प्राइस पेड और पेएबल क्या होगा इधर? क्या प्राइस पेएबल, पेड और पेएबल होगा? इसने मुझे मशीन दिया, मैंने इसे एक लाख रुपए दिए और मैंने क्या किया, अपने एजेंट को पांच हजार रुपए दिए। मुझे एक बात बताइए, प्राइस पेड और पेएबल क्या होगा? यस एवरीवन, प्राइस पेड और पेएबल, मैंने इसको कितने रुपए देने हैं, एक लाख या एक लाख पांच हजार रुपए? सर आपने तो इसे एक लाख रुपए देने हैं, तो एक लाख रुपए आपका प्राइस पेड और पेएबल होगा। आप जो अपने एजेंट को देते हो वो इस ट्रांजेक्शन वैल्यू में नहीं आएगा, वो तो आपका और आपका एजेंट का अंडरस्टैंडिंग है। यस सर, पॉइंट क्लियर है। हमेशा याद रखिएगा, अगर सेलर का एजेंट इंडिया में है या लोकल एजेंट है जो सेलर का है, तो बेसिकली क्या हो रहा है, आप उसे पैसे कम देके एजेंट को पे कर रहे हो जो सेलर का एजेंट है, तो इसलिए ये मशीन के वैल्यू में इंक्लूड होता है। लेकिन सर अगर आप अपने ही एजेंट को पे कर रहे हो, उससे सेलर को कोई मतलब नहीं है। सेलर ने आपको मशीन दिया, आपने उसे पैसे दिए, बात खत्म। आपका एजेंट और सेलर एक दूसरे को नहीं जानते यहां पे। यस सर, पॉइंट क्लियर है। ये तो आपका और आपका एजेंट का बात है इधर। यहां मशीन का वैल्यू सिर्फ एक लाख रुपए होगा। हमेशा याद रखिएगा, buying commission paid by the buyer to his agent is not included. Buyer, buyer जब अपने एजेंट को देता है वो वैल्यू में इंक्लूड नहीं किया जाता है। आई होप आप लोगों को पॉइंट समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद कॉस्ट ऑफ कंटेनर सुन लीजिए। क्या आपको याद है मैंने एक बंदे को यूएस से बोला इंडिया में मुझे कैमरा भेज दे, उसने कैमरे को एक बॉक्स के अंदर, कंटेनर के अंदर भेज दिया। कंटेनर के अंदर भेजा, कंटेनर मतलब एक कंटेनर था उस बॉक्स का। सर जो बेसिकली ज्वेलरी आता है तो ज्वेलरी का एक केस या कंटेनर होता है। तो मुझे एक बात बताइए, अगर कोई कंटेनर में भेजा है, समझ लीजिए मैंने क्या किया, एक बंदे को बोला कि मुझे एक कंटेनर में डाल के गुड्स को भेजिए, तो कंटेनर का प्राइस आपको अगर याद है क्लासीफाई करना पड़ेगा कॉस्ट ऑफ द केस और container with the main article. And यही बोला गया है यहाँ पे, अगर कोई कंटेनर में डाल के भेजा है तो उसका वैल्यू को आपको भी इंक्लूड करना पड़ेगा। डन सर, क्योंकि along with this item, this item is also imported, along with the camera the container is also imported. Whatever container जिसमें आपको डाल के भेजा है सामान को, अगर वो कंटेनर आपके पास इंडिया में आया है तो गुड्स के साथ कंटेनर का वैल्यू भी ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि इंपोर्ट तो कंटेनर भी हो गया। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। समझ लीजिए यूएस से एक बंदे ने मुझे इंडिया में गुड्स भेजे और गुड्स का जो कंटेनर था गुड्स भेज दिए, बोले सर गुड्स आप रख लीजिएगा, कंटेनर रिटर्न कर दीजिएगा। इस केस में जब कंटेनर रिटर्न हो रहा है तो इंडिया में कंटेनर इंपोर्ट नहीं हुआ, वापस जाने वाला है, तो उसको वैल्यू में इंक्लूड मत कीजिएगा। Cost of durable and returnable container do not include. Other than that, अगर कोई भी कंटेनर केस वगैरह अगर आपने साथ में इंपोर्ट किया है तो उसका वैल्यू आपको वैल्यू में इंक्लूड करना पड़ेगा। डन सर, पॉइंट क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सर समझ लीजिए मैंने एक यूएस को बंदे को बोला मुझे ग्लास भेजिए, ग्लास, ये ड्रिंकिंग ग्लास होते हैं, ठीक है, वाटर ड्रिंकिंग ग्लास बाबा, वाटर ड्रिंकिंग ग्लास। तो मैंने उसको बोला कि देख ग्लास टूट सकता है तो तू मेरे लिए पैकिंग करके भेज, स्पेशल पैकिंग कर। उसने मुझे बोला देख रमेश तेरे को ग्लास भेज रहा हूं, ग्लास के लिए एक लाख लूंगा, स्पेशल पैकिंग के लिए पांच हजार का मटेरियल लग गया और पांच हजार रुपए का मेरा लेबर का खर्चा हो गया। उसने आपसे दस हजार रुपए एक्स्ट्रा लिए। वैल्यू ऑफ सप्लाई क्या है उसका? उसने जो आपको ग्लास सप्लाई किया उसमें एक लाख रुपए लिए, प्लस आपसे पैकिंग का भी चार्जेस लिया है। तो याद रखिएगा अगर कोई पैकिंग चार्जेस आपसे लिया गया है, चाहे वो स्पेशल पैकिंग हो, नॉर्मल पैकिंग हो, ड्यूरेबल पैकिंग हो, सर जो भी पैकिंग है, वेदर फॉर लेबर और मटेरियल जो भी है आपको इंक्लूड करना पड़ेगा। याद रखिएगा हमेशा आपको लेना है ex factory price. Ex factory price में सर जो भी वहां के खर्चे हैं ऐड करना, एफ ए एस में आ जाना, एफ ए एस में loading charges, export duty add करना, आप एफ ओ बी में आ जाना, free on board. F O B value आ गया एक बार। उसके बाद अब आपको सेक्शन नंबर टेन वन का एडजस्टमेंट करना है। ये बोलता है सर आपको कमीशन एंड ब्रोकरेज ऐड करना है। उसके बाद सर आपको कंटेनर अगर आपने साथ में कुछ मंगा लिया है तो वो भी ऐड करना है, और सर पैकिंग चार्जेस अगर कोई है वो भी ऐड करना होगा। आई होप आप लोगों को पॉइंट क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया है। यही तीनों चीज मैंने यहां लिखा है शॉर्टकट में कि कमीशन, पैकिंग एंड कंटेनर का कॉस्ट ऐड कर दीजिएगा। चलिए आगे बढ़े। यस सर, आगे बढ़ सकते हैं। उसके बाद सेक्शन नंबर टेन बी आता है। सेक्शन नंबर टेन वन बी क्या बोलता है सर, सुन लीजिए। यहां तक सब कुछ क्लियरली समझ में आ रहा है? यस सर आ रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सुनिए, Assistance by importer to the supplier free of cost और एट रिड्यूस प्राइस। सुन लीजिए, मैंने एक बंदे को यूएस से बोला, मैंने एक बंदे को यूएस से बोला कि तू मुझे शर्ट बना के दे। एवरीवन, वो मुझे शर्ट बना के भेजेगा। मैंने क्या किया, उसे क्लोथ भेज दिया, क्लोथ कपड़ा भेज दिया, और वो क्या कर रहा है, मुझे शर्ट बना के दे रहा है। अब सुनिए, मेरा कपड़ा गया और कपड़ा शर्ट में लग के वापस आ रहा है। याद रखिएगा, अगर आपने शर्ट का कपड़ा दिया और शर्ट बन के आ रहा है तो आपका कपड़ा भी तो री इंपोर्ट हो रहा है। री इंपोर्टेशन इज फ्रेश इंपोर्टेशन, और आपको वो कपड़े का वैल्यू वैल्यू में इंक्लूड करना पड़ेगा। वो तो आप आपसे शर्ट में कपड़े का चार्ज नहीं लेगा क्योंकि कपड़ा तो आपने ही दिया था। लेकिन इन्होंने बोला है अगर आपने मटीरियल इंक्लूडिंग रॉ मटेरियल, कोई भी कंपोनेंट, कोई भी पार्ट, कोई भी आइटम दिया है जो वो incorporated in the imported goods, मतलब शर्ट मंगाया, शर्ट में कपड़ा इंक्लूडेड है ना, इनकॉर्पोरेटेड है, आपको दिखाई दे रहा है शर्ट में कपड़ा, तो सर अगर आपने कपड़ा दिया है और उसने शर्ट बना के दिया, समझ लीजिए एक मशीन का आपने पार्ट दिया, मशीन में उसने उस पार्ट को लगा के आपको भेजा है, उस पार्ट को अगर आपने फ्री में दिया है या रिड्यूस प्राइस में भी दिया है, उसको वैल्यू में इंक्लूड करना पड़ेगा। अब इधर एक लॉजिक है समझने का। मैंने उसे हजार मीटर कपड़ा का दिया, लेकिन उसने 100 मीटर से शर्ट बना के दिए हैं, तो हमेशा याद रखिएगा हजार मीटर कपड़े का प्राइस आप एक ही बार में सौ, 100 शर्ट में ऐड मत करना, प्रपोर्शनेटली ऐड करना। समझ लीजिए हजार मीटर क्लोथ का हजार रुपया होता है, मैंने उसको दिया, उसने 100 शर्ट भेजा है, तो 100 शर्ट में 100 रुपए ऐड करना। फिर उसने मुझे 200 शर्ट भेजा, मैंने तो उसे कपड़ा भेज दिया था, 200 शर्ट में 200 रुपए ऐड करना। आपको हमेशा कॉस्ट अपोर्शनमेंट करके ऐड करना है। मटेरियल अगर आपने दिया है, कोई कंपोनेंट पार्ट आइटम वगैरह दिया है जो इनकॉर्पोरेट होके आ रहा है, सामान के साथ लग के आ रहा है, तो सर उसको भी अपोर्शन करके ऐड करना पड़ेगा। Add the value as apportion. ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। उसके बाद सर मैंने एक बंदे को बोला इंडिया के बाहर से, मैंने समझ लीजिए एक बंदे को बोला मुझे एक कंपोनेंट बना के दे, या एक आइटम मैंने उसे बना के, कुछ आइटम मैंने उसे बना के भेजने बोला, उसने बोला सर आप मुझे मोल्ड दे दीजिए। मैंने अगर मोल्ड उसे फ्री दिया है, एक लाख रुपए का मोल्ड है, याद रखिएगा सर, अगर समझ लीजिए वो आपको दस हजार यूनिट बना के देने वाला है, एक लाख रुपए डिवाइडेड बाय दस हजार यूनिट मतलब दस रुपए पर आइटम आपको ऐड करना पड़ेगा। हमेशा याद रखिएगा अगर आपने मोल्ड डाइज वगैरह अगर दिया है जो प्रोडक्शन में यूज हो गया, क्या आपको, आपने समझ लीजिए ये ग्लास बनवाया के मंगवाया, ये ग्लास में क्या आपको मोल्ड कहीं दिखाई दे रहा है? नहीं सर, दिखाई नहीं दे रहा। मोल्ड दिखाई नहीं देता, लेकिन मोल्ड यूज होता है, जो भी यूज हुआ है प्रोडक्शन में वो भी आपको ऐड करना पड़ेगा, वैल्यू एज अपोर्शन।
ये जो वैल्यू एज अपोर्शनड है ये पूरे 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 चारों पॉइंट के लिए एप्लीकेबल है। ठीक है सर, समझ लीजिए मैंने उसे बोला, यूएस के बंदे को मैंने बोला आप मुझे शर्ट बना के दीजिए। उसने मुझे बोला ठीक है सर शर्ट तो बना के दे दूंगा, लेकिन ठीक है, मैंने उसको बोला एक मशीन बना के देने के लिए। अब मशीन जब वो बना के देगा उसे कुछ ऑयल वगैरह की जरूरत थी, ऑयल कंज्यूमेबल कपड़ा वगैरह चाहिए था ताकि मशीन बनाने के समय यूज हो जाए। जो बेसिकली समझ लीजिए मैंने शर्ट बनवाया उसे, क्या शर्ट में ऑयल लगा के भेजेगा? देख मैंने शर्ट में ऑयल लगा के भेज दिया, नहीं ऐसा नहीं होता, ऑयल कंज्यूम हो, हो जाता है। तो अगर आपने उसे कुछ कंज्यूमेबल्स दिए हैं तो सर अगर आपने material consume in the production process उसे दिया है तो भी वो भी वैल्यू आपको ऐड करना पड़ेगा। I hope आप लोगों को पॉइंट क्लियर हो गया है। हमेशा याद रखिएगा एफओबी से स्टार्ट कीजिएगा, टेन वन का पहला एडजस्टमेंट होता है, कंटेनर ऐड कीजिएगा, पैकिंग चार्जेस ऐड कीजिएगा सर, उसके बाद कमीशन ऐड कीजिएगा, CPC, CPC container commission and packing charges add कर दीजिएगा। उसके बाद सर अगर आपने उसे कोई मटेरियल दिया है जो आपके शर्ट में, समझ लीजिए आपने शर्ट बनवाया, शर्ट में इंकॉर्पोरेट होके आ रहा है, उसको भी ऐड कीजिएगा। समझ लीजिए मोल्ड एंड डाई दिया है, मोल्ड एंड डाई तो यूज हो गया, तो मोल्ड एंड डाई का वैल्यू भी आपको अमोर्टाइज्ड अमाउंट ऐड करना है। सर अगर समझ लीजिए मैंने उसे कुछ मटेरियल दिया जो यूज हुआ इन द प्रोडक्शन प्रोसेस, लगा हुआ नहीं आया है, मटेरियल में लगा हुआ नहीं आया लेकिन यूज हो गया है, तो उसको भी देना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। यस सर, क्या ये पॉइंट आपको 100% क्लैरिटी के साथ क्लियर है? क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? यस सर, पॉइंट समझ में आ गया है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सुनिए, अब आपने उसे बोला कि सर समझ लीजिए जापान का एक बंदा था, आपने जापानीज बंदे को बोला कि मैं आपको कार का डिजाइन बना के दूंगा, डिजाइन एंड इंजीनियरिंग मैं आपको इंडिया से ही डिजाइन बनवा के दे दूंगा, आप एक काम कीजिएगा उस डिजाइन का मुझे कार बना के भेज दीजिएगा। हमेशा एक बात याद रखिएगा, अगर डिजाइनिंग आपने इंडिया में करके उसे दिया है और कार बन के आ रहा है, जो भी सामान बन के आ रहा है, इंडिया में अंडरटेक किए हुए डिजाइन का कॉस्ट इंक्लूड नहीं होगा। एक एक्सेप्शन इन्होंने कर्व कर रखा है कि engineering development art work design work undertaken elsewhere than in India he include होंगे। इंडिया में करा के अगर डिजाइन दिया है, सुन लीजिए, तो सर उसको इंक्लूड नहीं करना है वैल्यू में। सर समझ लीजिए जापान का एक बंदा था, उसे मैंने बोला कि बेटा तू मुझे कार बना के दे, और मैंने उस कार का डिजाइन यूएस से बनवा के उसे दे दिया, डिजाइन यूएस में बनवाया और उसे दे दिया, और कार आ रही है इंडिया, तब डिजाइन कॉस्ट को इंक्लूड करना है। अगर आपने डिजाइन इन इंजीनियरिंग इंडिया में करा के उसे दिया तो इंक्लूड नहीं करना है। हमेशा याद रखिएगा, engineering design art work design work plan sketches, जो भी आपने इंडिया में अगर स्केचिंग ड्राइंग वगैरह बनवा के दिया तो इंक्लूड मत कीजिएगा, एल्सवेयर देन इन इंडिया बना के दिया तो इंक्लूड कीजिएगा। मुझे एक बात बताइए, जापान का एक बंदा था, जापान का एक बंदा था, मैंने उसको इंडिया में डिजाइन बनवा के सप्लाई किया और उसने मुझे गुड्स दिए, और मैंने उसको, उसने क्या किया, मैंने उसको यूएस से डिजाइन बनवा के दिए और उसने मुझे कार सप्लाई किया। सोच के बताइएगा सीआईएफ वैल्यू किसका ज्यादा होगा, इसका होगा या सीआईएफ वैल्यू इसका ज्यादा होगा? अगर मैंने यूएस से डिजाइन बनवा के कार बन के इंडिया आई है तो इसका सीआईएफ वैल्यू ज्यादा होगा या सर अगर मैंने डिजाइन बना के दिया और इसने मुझे सप्लाई किया उसका सीआईएफ वैल्यू? सर इसमें समझ लीजिए एक लाख का इंजीनियरिंग कॉस्ट था तो इसमें इंक्लूड नहीं होगा, इसमें लेकिन एक लाख रुपए इंक्लूड हो जाएंगे अगर डिजाइन एंड इंजीनियरिंग के चार्जेस हैं, क्योंकि डिजाइन एंड इंजीनियरिंग इंडिया के बाहर अंडरटेक किया गया है तो उसको इंक्लूड करना पड़ेगा। क्या आप ये एक्सेप्ट करते हो पॉइंट, यस और नो? कि सर इंडिया के बाहर अगर डिजाइन एंड इंजीनियरिंग करवा के कार बनवा के मंगाया, सामान बनवा के मंगाया तो उसका प्राइस ज्यादा होगा, लेकिन अगर इंडिया में डिजाइन एंड इंजीनियरिंग कराया है तो प्राइस हमेशा कम रहेगा। अब मुझे एक बात बताइए, समझ लीजिए same to same car, same to same car एक बंदे ने इंडिया में मंगाया है और ऑफिसर आइडेंटिकल गुड्स का वैल्यू ढूंढ रहा है। ऑफिसर किसका वैल्यू ढूंढ रहा है? आइडेंटिकल गुड्स का वैल्यू। ऑफिसर कौन सा गुड्स को आइडेंटिकल लेगा, जिसका वैल्यू कम है या जिसका वैल्यू ज्यादा है? बताइए मुझे। अगर समझ लीजिए एक बंदे का वैल्यूएशन हो रहा है तो वैल्यूएशन के टाइम ऑफिसर ने सेम टू सेम कार अगर देखा, सेम टू सेम कार दोनों ही सेम है, लेकिन इस कार में डिजाइन एंड इंजीनियरिंग इंडिया में किया गया था, इस कार में डिजाइन एंड इंजीनियरिंग इंडिया के बाहर, वैल्यू किसका ज्यादा है? वैल्यू किसका ज्यादा है बताइए? सर इसका वैल्यू ज्यादा है, इसका वैल्यू तो कम है। तो हमेशा आइडेंटिकल गुड्स उसी को लिया जाता है जिसका डिजाइन एंड इंजीनियरिंग इंडिया के बाहर हुआ है, क्योंकि उसका सीआईएफ वैल्यू हमेशा ज्यादा होगा। याद रखिएगा, जब भी ऑफिसर आइडेंटिकल गुड्स लेगा, आइडेंटिकल गुड्स वो गुड्स नहीं होंगे जिनका नहीं, ऑफिसर आइडेंटिकल गुड्स वो कभी नहीं लेगा जिनका in imported goods with respect to which design and engineering work is undertaken in India by the buyer and provided to the seller free of cost और एट रिड्यूस्ड कॉस्ट। मैंने अगर इंडिया में डिजाइन बना के दिया है और मेरा गुड्स बन के आया है तो उसका सीआईएफ वैल्यू हमेशा कम होगा। अगर ऑफिसर किसी और बंदे का सीआईएफ वैल्यू फाइंड आउट करने का कोशिश कर रहा है तो ऑफिसर मेरे गुड्स का वैल्यू हरगिज नहीं लेगा, क्योंकि मेरे गुड्स का वैल्यू हमेशा कम रहेगा। ऑफिसर क्या करेगा, जिन गुड्स का डिजाइन एंड इंजीनियरिंग बाहर किया गया है उन गुड्स का वैल्यू लेगा, क्योंकि उन गुड्स का सीआईएफ वैल्यू हमेशा ज्यादा होता है और ज्यादा सीआईएफ मतलब ज्यादा कस्टम ड्यूटी मिलेगा।
यस एवरीवन, इसीलिए बोला गया है जब जब आप similar goods and identical goods लेते हो उसमें उन्हीं गुड्स को सिमिलर और आइडेंटिकल गुड्स माना जाएगा जिनका इंजीनियरिंग और डिजाइन वर्क इंडिया में अंडरटेकन नहीं है, क्योंकि अगर इंडिया में अंडरटेकन होगा तो उन गुड्स का सीआईएफ वैल्यू तो कम होगा और गवर्नमेंट को चाहिए ज्यादा टैक्स, तो ज्यादा वैल्यू वाला आइटम का आइडेंटिकल गुड्स का वैल्यू ले लेंगे for your valuation. I hope आप लोगों को पॉइंट क्लियर है। अगर ऑफिसर मेरे गुड्स का वैल्यूएशन कर रहा है तो उन गुड्स का सीआईएफ वैल्यू लेगा, उन आइडेंटिकल गुड्स और सिमिलर गुड्स का जिनका इंजीनियरिंग डिजाइन वर्क इंडिया में नहीं किया गया है, क्योंकि उन गुड्स का वैल्यू हमेशा ज्यादा होगा। आई होप आप लोगों को पॉइंट क्लैरिटी के साथ अब समझ में आ गया होगा। यस सर, पॉइंट क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया है। क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? चलिए आगे बढ़ते हैं। आई होप आप लोगों को पॉइंट क्लियर है। यस सर, पॉइंट क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सुनिए, मैंने आपको क्या बोला, आपको उठाना है एफओबी। एफओबी में आपको सेक्शन नंबर टेन वन ए का एडजस्टमेंट सिखाया, टेन वन बी का एडजस्टमेंट सिखा दिया, CPC container packing and container packing, और पहला मैंने आपको क्या बोला, कमीशन। उसके बाद मैंने आपको बोला जो भी मटेरियल वगैरह आपने फ्री ऑफ कॉस्ट दिया है उसका भी वैल्यू इंक्लूड करना पड़ेगा। अब आ जाइए टेन वन सी में। सर ये क्या बोल रहा है, डिजाइन एंड इंजीनियरिंग अगर इंडिया में अंडरटेकन है तो आपको इंक्लूड नहीं करना, ठीक है। Sir royalty and licence fee, अगर आप कोई भी रॉयल्टी दे रहे हो, कोई भी लाइसेंस फीस दे रहे हो relating to the imported goods that the buyer is required to pay, उसको भी आपको वैल्यू में इंक्लूड करना है। सर समझ लीजिए एक लाख का सामान मंगाया था, उस पर मैंने को दस परसेंट रॉयल्टी लगता है, तो दस हजार रुपए आपके वैल्यू में इंक्लूड कर दिए जाएंगे। हमेशा याद रखिएगा कोई भी रॉयल्टी कोई भी लाइसेंस फी है तो वो आप उसको देने वाले हो, तो ऑफिसर बोलेगा बेटा एक लाख तो अभी दे रहा है, दस हजार बाद में देगा, जो भी रॉयल्टी देगा उसको भी इंक्लूड कर दिया जाएगा। हमेशा याद रखिएगा payment with respect to patent, copyright etcetera might be कोई प्रोसेस अंडरटेकन आफ्टर इंपोर्ट हो रहा है, लेकिन अगर आप अगर आप उन गुड्स के लिए, हो सकता है कोई प्रोसेस इंडिया में अंडरटेक कर रहे हो, कोई बात नहीं, लेकिन उन गुड्स रिलेटेड अगर आपने कोई रॉयल्टी या लाइसेंस फीस दिया है इंक्लूड कर लिया जाएगा, क्योंकि आपने दस हजार एक लाख रुपए दिए प्लस दस हजार बाद में दे रहे हो टुवर्ड्स रॉयल्टी या टुवर्ड्स लाइसेंस फीस, तो उसको भी इंक्लूड कर दिया जाएगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। चलिए रॉयल्टी एंड लाइसेंस फीस। अब सुनिए सर, मैंने क्या किया, इंडिया के बाहर से गुड्स मंगाए, इंडिया के बाहर से गुड्स मंगाने के बाद अब मैंने उस बंदे को बोला देख बेटा एक काम कर, अभी तू एक लाख रुपए का सामान मुझे पचास हजार रुपए में दे दे, ठीक है, मैं एक काम करूंगा इसको क्लियर करा लूंगा। अब इंडिया में ये जो आइटम है ना, ये जितने में बिकेगा, पांच लाख में बिक गया ना तो भी तेरे को दस परसेंट में दे दूंगा, मतलब जितने में बिकेगा उसका दस परसेंट दूंगा मैं तेरे को। अब सर कितने में बिकेगा, क्या बिकेगा, अगर आप आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे तो तो ऑफिसर वैल्यूएशन रूल लगाएगा। देखिए सब्सिक्वेंट सेल प्रोसीड अगर आप एडजस्टमेंट नहीं कर पा रहे तो तो ऑफिसर वैल्यूएशन रूल लगा देगा। लेकिन सर समझ लीजिए, आपको उस बंदे ने बोला कि सर आप एक काम कीजिए, मैं आपको कैलकुलेटर्स इंडिया में भेज रहा हूं, पचास रुपए में भेज रहा हूं, सौ रुपए का आइटम आपको पचास में भेज रहा हूं, क्लियर करा लीजिए। अब एक एक आइटम जब जब बिकेगा हर एक आइटम के ऊपर आपको मुझे दस रुपए देना पड़ेगा, या समझ लीजिए हर एक आइटम के ऊपर साठ रुपए देने पड़ेंगे। क्या आप मुझे बताओगे प्राइस पेड और पेएबल क्या है? ऑफिसर वैल्यूएशन करने के टाइम पचास रुपए के साथ क्या अमाउंट ऐड करेगा, क्या अमाउंट मैं सब्सिक्वेंटली देने वाला हूं पर आइटम? सर साठ रुपए देने वाला हो तो सर जो भी सब्सिक्वेंट सेल प्रोसीड है अगर आप आइडेंटिफाई कर पा रहे हो तो ऑफिसर बोलेगा पचास रुपए प्लस साठ रुपए एक सौ दस वैल्यू निकाल देगा। यही बोला गया है कि value of any part of the proceed, मतलब सेल करने के बाद जो भी अमाउंट आ रहा है ऑफ सब्सिक्वेंट रीसेल, डिस्पोजल और use of the imported goods, अगर आप अमाउंट एडजस्ट कर पा रहे हो तो उसको ऐड कर दिया जाएगा। मुझे एक बात बताइए, मैं और जो इंपोर्टर है, ये जो एक्सपोर्टर है, मैं इंपोर्टर हूं, मेरे यहां कंपनी में ये एक शेयर होल्डर है, समझ लीजिए एक परसेंट शेयर होल्ड करता है, रिलेटेड पर्सन नहीं है, शेयर होल्डर है, एक परसेंट शेयर होल्ड करता है। मेरी कंपनी ने इसे डिविडेंड दिया, सर डिविडेंड भी तो प्रॉफिट ही होता है, डिविडेंड भी तो प्रॉफिट होता है, क्या ये जो आइटम मुझे सप्लाई करेगा उसके वैल्यू में इंक्लूड किया जाएगा? नहीं सर, उस वैल्यू में इंक्लूड नहीं करना है। Dividend is not subsequent sale proceed. Dividend तो सर सबको डिस्ट्रीब्यूट हुआ होगा ना, डिविडेंड तो सारे शेयर होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट हुआ होगा, जस्ट बिकॉज वो आपका सप्लायर है उसके वैल्यू में इंक्लूड कर दोगे नहीं। और गवर्नमेंट ने बोला dividend from the seller, from the buyer to the seller is not subsequent resale. Dividend तो सर आपने सारे डिविडेंड माना प्रॉफिट है, लेकिन वो तो सारे शेयर होल्डर्स को दिया होगा आपने। ये जो सप्लायर है इसने आपको सप्लाई किया, ये भी आपकी कंपनी में शेयर होल्डर है, माना आपने इसे दस रुपए डिविडेंड दिए, क्या डिविडेंड को वैल्यू ऑफ सप्लाई में इंक्लूड करना है? नहीं, वैल्यूएशन में इंक्लूड नहीं करना है। Dividend is never subsequent sale proceed. Done sir, point clear है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके अलावा अगर आपने कोई भी पेमेंट किया है as a condition of sale to the seller और third party to satisfy an obligation of the seller, सुन लीजिए, ये सेलर है, ये यूएस में है, मैं बायर हूं, मैं इंडिया में हूं, इसने मुझे मशीन दिया, ठीक है, मैंने इसे एक लाख रुपए देने थे, इसने बोला रमेश बीस हजार दे, सेलर ने बोला इंडिया में रमेश मेरा एक वेंडर है, वेंडर है जिसे मुझे पेमेंट करना है इसको, तू एक काम कर, तू मुझे सिर्फ बीस हजार दे, तू अस्सी हजार रुपए इसको दे दे। बताइए मुझे सेल का कंडीशन क्या था कि मशीन दूंगा लेकिन मशीन का पेमेंट तेरे को इंडिया में करना है, आधा पेमेंट मुझे करना है। मुझे बताइए वैल्यूएशन में वैल्यू मशीन का क्या लिया जाएगा? क्या प्राइस पेड और पेएबल लिया जाएगा? ये भी तो प्राइस पेड है, ये भी price paid on behalf of supplier है, इसको भी इंक्लूड करना है। अरे obligation of supplier made by the recipient, supplier को इसे पे करना था, मैंने पे कर दिया, इंक्लूड करना पड़ेगा। कोई भी अमाउंट अगर आप किसी को भी पे कर रहे हो, क्योंकि वो एक कंडीशन ऑफ सेल है, अमाउंट को इंक्लूड करना पड़ेगा। कोई भी अमाउंट अगर आप किसी भी व्यक्ति को पे कर रहे हो, क्योंकि सप्लायर ने आपको गुड सप्लाई किए, चाहे आप सप्लायर को पे कर रहे हो या किसी और व्यक्ति को पे कर रहे हो, याद रखिएगा प्राइस पेड और पेएबल में उसको इंक्लूड करना है। यही बोला है कि sir all other payment made as a condition of sale to the seller or any third party to satisfy an obligation of the seller. Seller ने बोला मशीन बेचूंगा, तुझे इस पार्टी को इतना पेमेंट करना पड़ेगा, तो सर मशीन के वैल्यू में वो अमाउंट भी इंक्लूड किया जाएगा और आपका एडजस्टेड एफओबी आ जाएगा। याद रखिएगा अगर वो कंडीशन ऑफ सेल नहीं है then it is not to be included. For an example everyone सुनिए, सेलर ने मुझे बोला कि मैं आपको मशीन बेच देता हूं, ठीक है, मैंने बोला ठीक है। इसने बोला एक लाख रुपए आपको देना पड़ेगा मशीन के लिए, ठीक है। अब मशीन बेचने के बाद इसने मुझे बोला रमेश मुझे पचास हजार रुपए लोन चाहिए। मुझे एक बात बताइए, क्या ये कंडीशन ऑफ सेल है? क्या मशीन बेचने के कारण मैंने उसे पचास हजार रुपए दिए हैं loan? This is not a condition of sale. Machine बेचा एक लाख रुपया, बात खत्म। अब जो मैं उसे पचास हजार रुपए दे रहा हूं, that is not a condition of sale, it is not to be included in the value. हमेशा याद रखिएगा, because of the sale of the machine, अगर मैंने उससे कुछ पे किया या किसी और पार्टी को कुछ पे किया है, क्योंकि इसे इस पार्टी को पे करना था, मैंने इसको पे कर दिया है, उसको इंक्लूड करना है। अगर आपने सब्सिक्वेंटली कोई अमाउंट दिया जो because of condition of sale नहीं है, तो उसको इंक्लूड नहीं करना है। डन सर, पॉइंट क्लियर है। Section number ten one A B C D E clear है। सुन लीजिए A B C D E क्या बोला, आपको लेना है एफओबी वैल्यू, ठीक है सर। एफओबी वैल्यू में हमेशा याद रखिएगा आपको इंक्लूड करना है टेन वन का एडजस्टमेंट। सेक्शन नंबर टेन वन का एडजस्टमेंट पहला होता है CPC, sir commission packing and container का चार्जेस। उसके अलावा कोई भी अगर एडिशनल कंसिडरेशन या असिस्टेंट रॉ मटेरियल कुछ भी आपने उसे दिया है उसे भी इंक्लूड करना है। रॉयल्टी लाइसेंस फीस दिया है इंक्लूड करना है। सब्सिक्वेंटली अगर आपने उसे कुछ दिया है इंक्लूड करना है। एनी अदर पेमेंट अगर as a condition of sale उसे पे किया है या किसी और को पे किया है but it is because of the sale, तो सर उसे भी इंक्लूड करना है एंड एडजस्टेड एफओबी आ जाएगा। आई होप आप लोगों को यहां तक हंड्रेड परसेंट क्लैरिटी आ चुका है।
चलिए यहां तक क्लैरिटी है, आगे बढ़ते हैं, आ जाइए। सेक्शन नंबर 10(1 खत्म हुआ, सेक्शन नंबर 10, अ, रूल नंबर 10(1 खत्म हुआ। अब रूल नंबर 10(2 पढ़ेंगे। सुनिए, 10(1 जब हमने पढ़ा तो हमने क्या पढ़ा सर? हमने पढ़ लिया कि एफओबी को कैसे एडजस्ट करना है, हमने एफओबी एडजस्टेड कैलकुलेट करना सीख लिया। सर एडजस्टेड एफओबी कैसे होता है? एफओबी में 10(1 का एडजस्टमेंट करते हैं, A B C D E, और सर एडजस्टेड एफओबी आ जाता है। अब सुनिए, ये जो एफओबी है आपको तो सीआईएफ वैल्यू चाहिए, तो आप क्या ऐड करोगे? Cost of transportation, cost of insurance add करोगे। वो सेक्शन नंबर 10(2 में बोला गया है, देख लीजिए। सेक्शन नंबर 10(2 बोलता है कि सर अब आपको बेसिकली ऐड करना है cost of transportation and cost of insurance. उसी को डिटेल में समझाया है, समझ लेते हैं। Cost of transportation, loading, unloading, handling charges associated with the delivery of imported goods to the port of importation means up to at the port of importation कुछ नहीं लेना, यहां तक के सारे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आपको लेना है। यस सर, पॉइंट क्लियर है। अगर एग्जाम में एक्चुअल अवेलेबल है सर, एक्चुअल या असर्टेनेबल या अवेलेबल है तो हमेशा आपको एक्चुअल ही लेना पड़ेगा। सर अगर एक्चुअल दिया हुआ नहीं है कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन तो क्या करूं? तो इस केस में आपको ध्यान रखना है एडजस्टेड एफओबी का एक्चुअल अनअवेलेबल और unascertainable 20% of the adjusted FOB ले लेना है। सर 20% ले लेंगे या एक्चुअल ले लेंगे या 20%, लेकिन एक काम कीजिएगा, सी रूट में या लैंड रूट में तो ठीक है, एक्चुअल है तो एक्चुअल ले या 20% ले, लेकिन अगर एयर रूट से गुड्स आ रहे हैं, एयर हवाई जहाज के थ्रू गुड्स आए हैं, तो आपको हमेशा एक्चुअल या 20% कंपेयर करना है। एयर का केस में, एयर का केस में कंपेयर करना है, हमेशा याद रखिएगा विच एवर इज लोअर लेना है। In case of air we compare actual और 20% विच एवर इज लोअर। देखिए sir, cost of transportation actual available है, एक्चुअल लीजिए। सर एक्चुअल अवेलेबल नहीं है, एक्चुअल अवेलेबल नहीं है तो सर एक काम कीजिए, आप ले लीजिए 20% ऑफ एडजस्टेड एफओबी। सर अगर एयर से गुड्स आ रहा है, एक्चुअल अवेलेबल है तो भी मैक्सिमम 20% ऑफ एडजस्टेड एफओबी ही हो सकता है। एयर का केस में भी याद रखिएगा, हमेशा आपको कंपेयर करना है एक्चुअल और 20%, अदरवाइज हमेशा एक्चुअल है तो एक्चुअल ले, एक्चुअल नहीं है तो क्या करना है सर, एक्चुअल नहीं है तो 20% ऑफ एडजस्टेड एफओबी लेना है। ठीक है, ठीक है सर। उसके बाद कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस बोला गया है up to the port of importation, cost of insurance. सुनिए, मैंने आपको बताया, आपने निकाल लिया एडजस्टेड एफओबी। अब कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन तो सर एक्चुअल है तो एक्चुअल लेंगे, नहीं तो ट्वेंटी परसेंट ऑफ ट्वेंटी परसेंट ले लेंगे एडजस्टेड एफओबी का। एयर का केस में एक्चुअल लेंगे या twenty percent which ever is lower ले लेंगे। ठीक है सर, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सुनिए, कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस टेन टू बी में बोला गया है कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस। देखिए क्या बोला है, अगर सर एक्चुअल अवेलेबल या असर्टेनेबल है तो, तो आपको ट्वेंटी परसेंट एक्चुअल लेना है। सर अगर एक्चुअल अवेलेबल नहीं है तो सर अनअवेलेबल है तो इंश्योरेंस के लिए बोला गया है one point one two five percent of adjusted FOB. Air का केस में कंपेयर इस केस में नहीं करना है, एयर का केस में कंपेयर वगैरह नहीं करना। सर एक्चुअल है तो एक्चुअल लीजिए, किसी भी केस में इंश्योरेंस एक्चुअल है तो एक्चुअल लीजिए, एक्चुअल नहीं है तो सर आपको कितना लेना है, एक्चुअल नहीं है तो one point one two five percent लेना है और सीआईएफ आ जाएगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। एक काम करते हैं, एक छोटा सा क्वेश्चन निकालता हूं, इसका छोटा सा एक क्वेश्चन करते हैं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। एक मिनट दीजिए। चलिए एक छोटा सा क्वेश्चन करते हैं, बेसिक सा क्वेश्चन है, मैं बेसिक सा एक क्वेश्चन कराता हूं। आप देखिए ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन है, सीआईएफ वैल्यू दिया हुआ है। सुनिए, a material was imported by air, CIF value पांच हजार डॉलर दिया हुआ है, फ्रेट पेड दिया हुआ है, इंश्योरेंस एंड कॉस्ट दिया हुआ है, बैंकर रियलाइजेशन, ये सब छोड़ दीजिए, मुझे एक सीआईएफ निकाल के दिखा दीजिए आप। सर सीआईएफ तो दिया हुआ है, आप सीआईएफ को एडजस्ट कर दीजिए, एडजस्ट करके बताइए मुझे, एडजस्ट करके आंसर बताइए। सीआईएफ दिया हुआ है, आप मुझे एडजस्ट करके एफओबी से सीआईएफ बताइए, मतलब सीआईएफ बताइए जो सही होना चाहिए। सर अगर उन्होंने, देखिए इधर क्वेश्चन नंबर टेन, अगर उन्होंने आपको सीआईएफ ऑलरेडी दे रखा है डॉलर फाइव थाउजेंड, तो सर हमेशा पहले cost of transportation and cost of insurance minus कीजिए। कितना sir? Transportation is fifteen hundred and insurance is five hundred, fifteen hundred और फाइव हंड्रेड माइनस कीजिए, एफओबी पे अराइव हो जाइए। एफओबी कितना है सर? एफओबी तीन हजार डॉलर हो गया है। अब cost of transportation and cost of insurance फिर ऐड कीजिए, क्योंकि एयर का मामला है। एयर के मामले में एक्चुअल लेते हैं और मैक्सिमम होता है ट्वेंटी परसेंट। तीन सौ डॉलर का मैक्सिमम ट्वेंटी परसेंट हो गया छह सौ डॉलर, तो आप छह सौ डॉलर लोगे इधर।
एयर का केस में हमेशा कंपेयर करना पड़ता है। एंड इंश्योरेंस तो एक्चुअली लोगे, एक्चुअल है तो, and hence sir C I F value तीन हजार छह सौ प्लस पांच सौ, four thousand one hundred dollar आ जाएगा। Is my point clear to all? क्या आप लोगों को ये पॉइंट समझ में आया कि आपको कैसे सीआईएफ पे अराइव होना है? सर अगर एग्जाम में सीआईएफ देते हैं, आपको हमेशा एक पॉइंट का ध्यान रखना है, never start solving with CIF. आपको कभी भी सीआईएफ से सॉल्व नहीं करना है, पहले एफओबी पे अराइव होना है, फिर आगे बढ़ना है। ठीक है सर, ये एक छोटा सा क्वेश्चन था। और एक कोई क्वेश्चन कराता हूं अच्छा सा, रुकिए, सिंपल सा क्वेश्चन कराता हूं क्योंकि अभी तक आप लोग, अ, ज्यादा सीखे नहीं हो। ठीक है, ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन पढ़ते हैं, समझते हैं। AMTNL Kolkata imported CNC grinding machine from Catalyst USA, USA से मंगाया है, with the accessories and spare parts in October 2018 for use in the machine of high precision micro tools. Basic cost of the machine with accessories FOB is 50,000. चलिए सर, क्वेश्चन नंबर 22, FOB कितना दिया हुआ है सर? FOB दिया हुआ है फाइव थाउजेंड डॉलर, डॉलर फाइव थाउजेंड, ठीक है। उसके बाद Catalyst supplied one of the extra accessories free of cost. Sir free of cost दिया है, मुझे कुछ देने की दरकार नहीं है, तो ये वैल्यू में ऐड नहीं होगा। हमेशा याद रखिएगा, अगर आपको फ्री में दिया है तो are you going to pay anything? नहीं सर, प्राइस पेड और पेएबल कुछ नहीं है, ठीक है। एक एक्सेसरी फ्री दे दिया है कि सर रास्ते में कुछ टूट फूट गया तो ये ले, एक फ्री एक्सेसरी दे दिया, ठीक है। अब warranty cost payable to Catalyst INC not included in the cost of the machine. मुझे एक बात बताइए, क्या आप वारंटी कॉस्ट इंक्लूड करोगे? यस और नो? एनी, आप बताइए सर, ये जो वारंटी कॉस्ट पेएबल है आप उसे वारंटी कॉस्ट दे रहे हो, कहां इंक्लूड करोगे? Any other payment if it is a condition of sale या फिर आपने उसे पे किया है तो आपको इंक्लूड करना पड़ेगा। याद रखिएगा, अगर कोई भी पेमेंट है which is a condition of sale include करना है तो सर वारंटी चार्जेस कितना है? फिफ्टी थाउजेंड डॉलर का मशीन था, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर है, इंक्लूड करना है। उसके बाद design and development paid in US, Design and development charges undertaken outside India, sir ये भी तो इंक्लूड करना पड़ेगा। तो sir design and engineering charges dollar six thousand भी इंक्लूड करना पड़ेगा, ठीक है सर। उसके बाद licence fees, sir design and engineering undertaken elsewhere than in India include करेंगे। लाइसेंस फीस अगर आपने दिया है वो भी इंक्लूड होगा, ठीक है सर। कितना लाइसेंस फी है, डॉलर थाउजेंड, थाउजेंड डॉलर, वो भी इंक्लूड होगा लाइसेंस फीस। उसके बाद value of drawing supplied by AMTNL Kolkata free of cost and is necessary for customization, design in engineering India में करा के अगर दिया है इंक्लूड नहीं किया जाएगा। यस सर, पॉइंट क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Commission paid to Indian agent in India rupees thirty thousand. अभी मैं इंडियन एजेंट का बात कर रहे हैं, ये मतलब उस बंदे का इंडिया में एजेंट है, उसको आपने तीस हजार रुपए दिए हैं। सेलर का इंडिया में एजेंट है, देखिए बाबा सेलर इंडिया में अपॉइंट करता है, बायर इंडिया के बाहर अपॉइंट करता है। तो इंडिया में अगर एजेंट है तो वो हमेशा सेलर का होता है जनरली, ठीक है। तो ये तीस हजार रुपए भी आपको वैल्यू में इंक्लूड करने हैं। यस सर। अब देखिए अब क्या होता है, क्योंकि ये डॉलर में है, अगर आपको कमीशन ऐड करना है इधर तो आपको बेसिकली पहले इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, लेकिन कन्वर्ट करना मैंने अभी तक आपको सिखाया नहीं है, अभी तक मैं आपको बोल रहा हूं हाँ कमीशन भी इंक्लूड करना पड़ेगा। नेक्स्ट, उसके बाद अब सर एडजस्टेड एफओबी आ जाएगा। यस सर आ गया। उसमें आपको cost of transportation and cost of insurance लेना है, ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब सुनिए ये क्वेश्चन में अगर आप देखोगे, देखिए 4500, 6000, 4500, 6000, 1000, 1000 लिया, ये डॉलर आ गया। डॉलर को कन्वर्ट करके इन्होंने एक अमाउंट आया, उसमें कमीशन को ऐड किया। मतलब यहां पे क्योंकि कमीशन आईएनआर में था तो आपको कन्वर्ट करना पड़ा, तो इन्होंने क्या किया, कन्वर्ट कर लिया। और अब सुनिए, अब इधर आ गया, ये आ गया इंडियन रुपीज में। देखिए इधर तक डॉलर में था, अब आपको कमीशन ऐड करना था तीस हजार का, डॉलर डॉलर में कमीशन कैसे ऐड करोगे? तो सर पहले आपको इंडियन रुपीज में कमीशन, तो सिक्सटी वन फाइव हंड्रेड को आपने इंडियन रुपीज में कन्वर्ट किया और फिर उसमें कमीशन ऐड किया, एडजस्टेड एफओबी आ गया। एडजस्टेड एफओबी में सर आपको ऐड करना पड़ेगा cost of transportation and cost of insurance और आपका वैल्यू आ जाएगा। क्या आप लोगों को समझ में आया कि कैसे वैल्यूएशन करना है, कैसे वैल्यू फाइंड आउट करना है? Yes everyone, are we all clear till here? क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं? जल्दी जल्दी बताइए, क्या ये पॉइंट 100% क्लैरिटी के साथ यहां पे समझ में आ चुका है? क्या हम आगे बढ़ सकते हैं?
यस सर, यहां तक पॉइंट समझ में आ गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आ जाइए। सुनिए, अब मैंने आपको क्या पढ़ाया, मैंने आपको पढ़ाया कि आपको एफएएस लेना है सर, एक्स फैक्ट्री लेना है, एक्सपेंसेस ऐड करके एफएएस में आना है। एफएएस में आपको लोडिंग चार्जेस, वहां वहां के पोर्ट के लोडिंग चार्जेस ऐड करते हुए बोर्डिंग। सर बेसिकली क्या हो रहा था, आपने हमें क्या सिखाया ना सर, आपने हमें यह सिखाया कि वहां से जो भी खर्चे हैं सारे ऐड करते हुए, ये लोडिंग वोडिंग ऐड करते हुए यहां तक के खर्चे में आ जाना, ठीक है। अब सुनिए, अब मुझे एक बात बताइए, ये सेक्शन नंबर टेन वन के खर्चे मैंने आपको समझा दिए, कौन से कौन से ऐड करने हैं, टेन टू समझा दिया। टेन टू में कुछ नोट्स है वो भी पढ़ लेते हैं, सुन लीजिए। Cost of transportation up to the port of importation is included. मुझे एक बात बताइए, इंडियन पोर्ट पे गुड्स आ गए, इसके बाद अगर आपने कुछ ट्रांसपोर्टेशन किया, क्या वो इंक्लूड होंगे? नहीं सर, इंक्लूड नहीं होंगे। Up to up to up to include किया जाएगा, ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। आगे उसके बाद ship demurrage charges, barge charges, lighterage charges includable. एक बात बताइए मुझे सर, एक शिप डेमरेज चार्जेस क्या होता है? इंडियन पोर्ट है ये, आपका मदर वेसल यहां आके खड़ा हुआ है, मदर वेसल यहां पोर्ट पे आ नहीं सकता है क्योंकि पोर्ट में जगह नहीं है, तो ये बाहर ही खड़ा हो गया, एक एंकर डाल दिया और यहां खड़ा हो गया। और यहां से क्या हुआ, गुड्स अनलोड हो गए छोटे छोटे बोट्स में और आ गए आपके पोर्ट पे। मुझे एक बात बताइए, ये मदर वेसल का पार्किंग चार्जेस था सौ रुपए का, ये अनलोडिंग चार्जेस था सौ रुपए का, ये शिप का छोटी छोटी नैया का चार्जेस था तीन सौ रुपए का, क्या ये पांच सौ रुपए इंक्लूड किए जाएंगे इन द वैल्यू, यस और नो? इंडियन पोर्ट में हिट होने से पहले के खर्चे हैं, क्या ये कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में इंक्लूड किए जाएंगे, यस और नो? यस सर, इंक्लूड किए जाएंगे, add to cost of transportation. अब सुनिए, मुझे एक बात बताइए, कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन तो सर एक्चुअल होता है तो एक्चुअल लेते हैं, अगर सर एक्चुअल नहीं होता तो 20% ऑफ एडजस्टेड एफओबी लेते हैं। Do you guys agree with me? Yes sir. अब सुनिए, अगर मैंने यूएस पोर्ट से लेके इंडिया पोर्ट तक का कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन 20% ले लिया है, क्या 20% लेने के बाद भी मैं ये सारे चार्जेस फिर से जोड़ूंगा? अगर एक्चुअल लूंगा, समझ लीजिए समुंदर का एक्चुअल खर्चा था बीस हजार रुपए का, ये शिप का आने का, प्लस सौ रुपए प्लस सौ रुपए प्लस तीन सौ रुपए ऐड होगा अगर एक्चुअल ले रहे हो। सर अगर बीस परसेंट ले लिया तो सर ये सारे इंक्लूडेड मान लिए जाते हैं, फिर से इंक्लूड मत कीजिएगा। यही ये बोलना चाहता है कि सर अगर आपने ऐड करना है तो add only if transportation charges taken on actual basis.
But do not include if calculation is done on 20% basis, क्योंकि अगर आपने एक्चुअल लिया तो एक्चुअल में जो आपका 100 रुपया अलग चार्जेस है और 100 रुपया और 300 रुपया एक्चुअल बेसिस पे ले लीजिएगा। लेकिन सर अगर 20% ले रहे हो तो सारे यूएस से लेके इंडिया पोर्ट तक के सारे cost of transportation, loading unloading include कर लिए गए हैं। क्या ये पॉइंट क्लियर है? यस सर, पॉइंट क्लियर है। हमेशा याद रखिएगा, इंडिया में अगर कोई आईसीडी में भेजने का खर्चा है, कंटेनर फ्रेट स्टेशन में भेज रहे हो, एक पोर्ट से आईसीडी में भेज रहे हो, पोर्ट से दूसरे पोर्ट में भेज रहे हो, पोर्ट से कंटेनर फ्रेट स्टेशन भेज रहे हो, पोर्ट से अनदर एयरपोर्ट भेज रहे हो, इंडिया में शिप आ चुकी है, इंडिया में शिप आ चुकी है, अब यहां से यहां जा रही है, ये सारे इंडिया का ट्रांजिट ट्रांसशिपमेंट कॉस्ट कभी इंक्लूड मत कीजिएगा। इंडिया के खर्चे एक बार शिप टच हो गया उसके बाद के खर्चे नहीं लेना है। Transit transshipment charges, any other transport cost, post importation, ship touch हो गया उसके बाद का खर्चा आपको लेना ही नहीं है। आई होप आप लोगों को यहां तक पॉइंट क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। यस सर, पॉइंट समझ में आ गया है। अब सुनिए, कभी-कभी क्या होता है, ये जो एफओबी है ना, ये एफओबी में इंश्योरेंस इंक्लूड करके आपको बता देते हैं। सर अगर एफओबी इंश्योरेंस के साथ इंक्लूडेड अमाउंट है, एक कंसोलिडेटेड अमाउंट दे दिया एग्जाम में, सर 20% किसका कैलकुलेट करूं, क्योंकि यहां तो 20% बोला था एफओबी का, लेकिन एफओबी में तो इंश्योरेंस इंक्लूडेड है। उन्होंने बोला अगर तेरे पास एक ऐसा एफओबी है, कभी-कभी क्या होता है, इंडिया के बाहर वाला जो बंदा था जो आपको गुड्स भेज रहा था, वो बोलता है, एक कॉन्ट्रैक्ट करता है आपके साथ, आपको बोलता है देखिए सर यहां से इंडिया तक का सिर्फ कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन मैं नहीं दूंगा, जहाज में ले जाने का खर्चा आप ही बियर कीजिए। उसने आपको एक एफओबी प्राइस दे दिया इंक्लूडिंग इंश्योरेंस 1 करोड़ रुपए का, बोला इंश्योरेंस कॉस्ट मेरा। अब ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कैसे निकालोगे, 20% किसका लोगे, ये जो एफओबी में इंश्योरेंस इंक्लूडेड है इसी का ले लेना। कभी-कभी क्या होता है, आपको यूएस का बंदा इंडिया में गुड्स बेचता है और बोलता है सर ट्रांसपोर्टेशन मेरा है, इंश्योरेंस का ध्यान आप रख लीजिएगा। मतलब वो आपको एक ऐसा एफओबी देता है which is including insurance price. अब इसका सर अगर समझ, इसमें इंक्लूडिंग ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, सर अगर FOB is including transportation cost तो मैं इंश्योरेंस 1.125% किसका लूं, अरे इंक्लूसिव अमाउंट का ले लेना। यही बोला गया यहां पे कि सर अगर एग्जाम में आपको कंबाइंड एफओबी दे दिया गया, that is FOB plus insurance is given, तो कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन 20% ऑफ कंबाइंड एफओबी लीजिएगा। ठीक है sir. If combined FOB is given which is FOB plus transportation दे दिया है आपको, तो 1.125% अगर कैलकुलेट करना है तो सर किसका कैलकुलेट करोगे, कंबाइंड अमाउंट का ही कैलकुलेट कर देना।
Is my point 100% clear till here? Can we go ahead everyone? क्या आप लोगों को यहां तक 100% क्लैरिटी है जो मैंने आपको समझाया? कमीशन, ये सारा 10-1 एंड 10-2 का खर्चा ऐड करना, क्या यहां तक सब कुछ समझ में आ गया है? क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं? कंटिन्यू करते हैं, आ जाइए। वैल्यूएशन के चैप्टर में एक छोटा सा पॉइंट था जो मुझे आपको सिखाना था, landing charges no more includable. ये समझने के लिए पहले आपको विप्रो का केस समझना पड़ेगा। एक विप्रो का बहुत फेमस केस हुआ था, समझ लीजिए मैं आपको एक शॉर्टकट में वो केस बताता हूं। विप्रो ने क्या किया, ओके, पहले क्या होता था, जब सीआईएफ वैल्यू निकल जाता था ना तो वन परसेंट लैंडिंग चार्जेस इंक्लूड किया जाता था। मतलब सर लैंडिंग चार्जेस क्या होता है, सुनिए, जब आपके गुड्स इंडिया में आ चुके हैं, अब यहां से पोर्ट पे उतारने के चार्जेस, ठीक है, पोर्ट में जो भी हैंडलिंग चार्जेस वगैरह है, मतलब पोर्ट के चार्जेस, हैंडलिंग चार्जेस, ये सारे कवर करने के लिए इंडियन गवर्नमेंट क्या करता था, एक परसेंट जैसे ही आपका सीआईएफ वैल्यू आ जाता था उस पे ये सब के लिए loading charges, unloading charges, handling charges, ये बोल के सीआईएफ वैल्यू का सीधा वन परसेंट लगा देता था। ठीक है सर, वो एडिशनल ऐड कर दिया जाता था सीआईएफ में, किससे सर, सीआईएफ का वैल्यू से वन परसेंट ऐड कर दिया जाता था। ठीक है सर, और उस पर कस्टम ड्यूटी कैलकुलेट किया जाता था। ठीक है सर। सर लेकिन इंडियन पोर्ट पे जो चार्जेस लेने ही नहीं चाहिए, पहले लिया जाता था। विप्रो केस होने से पहले इंडियन पोर्ट पे जो भी अनलोडिंग है, लोडिंग है, हैंडलिंग चार्जेस है, वो लिए जाते थे विप्रो केस होने से पहले। ठीक है सर, क्या हुआ विप्रो का केस में, विप्रो ने समझ लीजिए इंडिया के बाहर से एक सॉफ्टवेयर मंगाया, सॉफ्टवेयर आ गया एक सीडी में। ठीक है, अब सीडी में जब सॉफ्टवेयर आया, समझ लीजिए सौ करोड़ का सॉफ्टवेयर था। इंडियन गवर्नमेंट ने क्या किया, वन परसेंट लैंडिंग चार्जेस लगाते हुए एक करोड़ रुपए लैंडिंग चार्जेस लगा दिए। मैं आपको एग्जांपल के तौर पे समझा रहा हूं, एग्जैक्ट केस नहीं समझा रहा। ठीक है, अब एक करोड़ रुपए क्या लगा दिए, लैंडिंग चार्जेस लगा दिए। ठीक है सर, अब इधर प्रॉब्लम क्या आया, जैसे ही वन परसेंट लैंडिंग चार्जेस लगा दिया तो एक करोड़ रुपए का लैंडिंग चार्जेस लग गया विप्रो का। विप्रो बोला सर सीडी में आया सॉफ्टवेयर और इंडियन गवर्नमेंट ने बोला इंडिया में अनलोडिंग करने का, लोडिंग करने का, हैंडलिंग चार्जेस का एक परसेंट में लगा रहा हूं। विप्रो चला गया कोर्ट में और बोला ये एक्सेप्टेबल नहीं है मेरे को, एक सीडी में आया हुआ सॉफ्टवेयर के ऊपर वन परसेंट लैंडिंग चार्जेस आप सब पे लगाते हो तो सीडी के लिए भी लगा दोगे। छोटा सा एक सॉफ्टवेयर आया उस पर एक करोड़ रुपए का खर्चा होता है, loading charges, unloading charges, landing charges, लोडिंग, अनलोडिंग, हैंडलिंग चार्जेस वगैरह का खर्चा होता है एक करोड़ रुपया। तो विप्रो चला गया कोर्ट में और कोर्ट ने विप्रो के केस में जजमेंट दिया कि ये जो वन परसेंट लैंडिंग चार्जेस है ये वन परसेंट नहीं लगाना चाहिए, एक्चुअल ही लगाना चाहिए, ठीक है। उसके बाद एक अमेंडमेंट आया कस्टम एक्ट में, जहां इन्होंने क्या किया, यहां पहले ट्रांस कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन था, ठीक है। सुनिए पहले क्या था ये, एक सेकेंड मैं एक चार्ट खोल लेता हूं ताकि इजीली इसको दिखा सकूं। पहले ये क्या हुआ करता था, वन परसेंट क्यों चार्ज किया जाता था, क्योंकि लिखा था कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, फिर अगर कोई अनलोडिंग हैंडलिंग चार्जेस इंडिया के पोर्ट में होगा तो उसको हम इंक्लूड कर लेंगे, ठीक है सर। तो इन्होंने किस लिए बोला था वन परसेंट, क्योंकि यहां पे लॉ में जब आप देखोगे तो लॉ में क्या लिखा हुआ था, लॉ में लिखा हुआ था लोडिंग अनलोडिंग, ये छोड़ दीजिए, कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन मैंने आपको दिखा दिया, ये कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है। उसके बाद लिखा हुआ था loading unloading handling charges associated with delivery of the imported goods, यहां पे एट द इंडियन पोर्ट लिखा हुआ था पहले, आप कुछ मत कीजिएगा, at the port of importation, मतलब इंडिया के पोर्ट पे जो भी लोडिंग अनलोडिंग हैंडलिंग चार्जेस होगा वो भी हम इंक्लूड करते हुए चलेंगे। Loading unloading handling charges associated with the delivery at the Indian port भी हम इंक्लूड करेंगे। मतलब पहले क्या होता था, इंडियन पोर्ट पे जो भी लोडिंग अनलोडिंग चार्जेस होते थे उसको इंक्लूड किया जाता था, और उसको इंक्लूड करने के लिए क्या करते थे, वन परसेंट डायरेक्ट लैंडिंग चार्जेस लगा देते थे। क्या करते थे सर, इसके लिए डायरेक्ट वन परसेंट लैंडिंग चार्जेस जैसे सीआईएफ आ जाता था लगा देते थे, ठीक है। अब क्या हुआ, कोर्ट का जजमेंट आया, कोर्ट ने बोला आप ऐसे landing charges loading unloading handling के लिए एक परसेंट लैंडिंग चार्जेस नहीं लगा सकते, आपको एक्चुअल लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने लॉ में एक चेंज कर दिया और ये जो लोडिंग अनलोडिंग हैंडलिंग चार्जेस था ना, ये अप टू कर दिया इधर टू, मतलब इंडियन पोर्ट तक आने के कोई भी अगर लोडिंग अनलोडिंग हैंडलिंग चार्जेस होंगे तो हम लेंगे, इंडियन पोर्ट पे कोई लोडिंग अनलोडिंग हैंडलिंग चार्जेस हम नहीं लेंगे। जो अभी होता है, क्या होता है अभी, लोडिंग अनलोडिंग हैंडलिंग चार्जेस नहीं लिया जाता अगर इंडियन पोर्ट पे होता है। क्या यहां तक पॉइंट क्लियर है हंड्रेड परसेंट? ठीक है सर, ये तो समझ में आ गया है। लेकिन सर आप हमको यू क्यों ये क्यों बता रहे हो अभी? इसका एक बहुत बड़ा इफेक्ट हो गया, जो क्या हुआ, अगर आप देखोगे icai क्या कर रही है, जैसे ही इसको up to the Indian port कर दिया गया ना, तो icai ने बोला कि देखिए जो यूएस का पोर्ट है, मतलब हमारा जो इंस्टीट्यूट है, सीएमए का इंस्टीट्यूट भी यही कर रहा है, ठीक है। अब सुनिए सर, उन्होंने क्या बोला, कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन ठीक है, अगर cost of transportation plus loading unloading handling charges up to बोला जा रहा है, मतलब यूएस पोर्ट से लेके इंडियन पोर्ट तक पहुँचने तक जो भी cost of transportation, loading, unloading, handling charges है वो 20% में इंक्लूड हो गए। मतलब एक्चुअली केस लॉ क्या बोल रहा था कि ये जो लोडिंग अनलोडिंग हैंडलिंग चार्जेस है ये नहीं लेना है, और इसीलिए एक्चुअली क्या होना था कि इस लाइन को ऐसे डिलीट कर देना चाहिए था कि कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन हमें लेना है up to the place of importation, मतलब सिर्फ ये कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन लेना है, यहां के कोई लोडिंग अनलोडिंग हैंडलिंग चार्जेस नहीं लेने हैं, ठीक है। लेकिन इसका चेंज क्या इन्होंने किया लॉ में, इन्होंने लॉ में ऐसे चेंज नहीं किया, इसको डिलीट नहीं किया, बस इधर क्या किया इन्होंने, इधर एट को टू कर दिया, मतलब इंडियन चार्जेस इंडियन पोर्ट तक आने के जो भी cost of transportation loading unloading है वो हम इंक्लूड नहीं करेंगे, मीनिंग वो था। लेकिन फिर क्या हुआ, इसका इंटरप्रिटेशन ये डिराइव किया गया कि यूएस पोर्ट में अगर कोई लोडिंग चार्जेस है, अनलोडिंग चार्जेस हैं, यहां कोई हैंडलिंग चार्जेस दिए गए, ठीक है, ये कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, ये पूरा उधर से लेके इंडियन पोर्ट तक पूरा इंक्लूड कर दिया जाएगा 20% में। सर इसका इफेक्ट क्या पड़ेगा? इसका इफेक्ट ये पड़ेगा, चलिए क्वेश्चन करता हूं, आपको बेटर समझ में आ जाएगा। एक सेकेंड दीजिए, मैं क्वेश्चन निकालता हूं ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए। जस्ट ए मिनट, मैं क्वेश्चन निकालता हूं। चलिए एक क्वेश्चन मैंने निकाला है, ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, आपको बेसिक आइडिया आ जाएगा कि ये चेंज के कारण एक्चुअली क्या चेंज आया। चलिए देखिए, Jolly Overseas of Hyderabad has imported a machine from UK through sea route. The sea route है क्या? ठीक है, एक बार कर लेते हैं। द डिटेल्स आर गिवन, ठीक है, कॉस्ट ऑफ द मशीन दिया हुआ है एट द फैक्ट्री, मतलब सर एक्स फैक्ट्री प्राइस दिया हुआ है, ठीक है, कितना दिया हुआ है, 20,000, ठीक है सर। उसके बाद transportation from factory to the port, sir transportation cost जो फैक्ट्री से पोर्ट तक लगा कितना लगा, 600 डॉलर लगा, ठीक है सर, पाउंड लगा, 600 पाउंड लगा। Handling charges for loading the machine at the ship at the port of exportation, मतलब मैंने आपको क्या बताया यहाँ पे, यहां का प्राइस बताया, यहां से यहां का ट्रांसपोर्टेशन बताया, यहां से यहां का लोडिंग चार्जेस है, ठीक है, कितना है लोडिंग चार्जेस, 500 डॉलर है सर, 500 पाउंड है।
Loading charges, loading charges, ठीक है सर। उसके बाद licence fees related to the imported goods payable by the importer as a condition of sale. एक सेकेंड, मुझे एक बात बताइए, क्या यहां तक एफओबी आ चुका है? यस सर। वहां पे एक्स फैक्ट्री प्राइस फैक्ट्री से आ गया पोर्ट तक और पोर्ट में लोडिंग चार्जेस आ गए। सर यहां तक अगर आप देखोगे तो एफओबी प्राइस आ चुका है। एफओबी बताइए सर, twenty thousand, twenty thousand one hundred pound, ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। उसके बाद इन्होंने बोला licence fees relating to the imported goods payable by the importer as a condition of sale. Licence fees sir section number ten one का एडजस्टमेंट था। सेक्शन नंबर टेन वन में अगर आपको याद है लाइसेंस फीस कितना था, लाइसेंस फीस नाइन हंड्रेड है, ठीक है सर। उसके बाद actual freight from the port to the port of exportation are not ascertainable. एक बात बताइए, सेक्शन नंबर टेन वन का एडजस्टमेंट हो गया, ट्वेंटी वन थाउजेंड डॉलर्स आ गए, पाउंड आ गए, सॉरी ट्वेंटी वन थाउजेंड पाउंड आ गए, ठीक है। अब सुनिए, अब ये लोग क्या बोल रहे हैं कि वहां से लेके इंडियन पोर्ट तक के कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन नहीं दिए हुए हैं। अगर आप देखोगे तो ये कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन मैंने आपको क्या बोला है, मैंने आपको बोला है कि आपको ट्वेंटी परसेंट ले लेना है, अगर एक्चुअल नहीं दिया हुआ है तो ट्वेंटी परसेंट लेना है, twenty percent of the adjusted FOB. Sir adjusted FOB का ट्वेंटी परसेंट कितना होता है? Section number ten two cost of transportation and cost of insurance की बात करता है, ये होता है ट्वेंटी परसेंट। इसका ट्वेंटी परसेंट कितना हुआ? फोर थाउजेंड टू हंड्रेड पाउंड्स हो गया सर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक्चुअल इंश्योरेंस पेड, एक्चुअल दिया हुआ है सर तो एक्चुअल ले लेते हैं। कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस दो हंड्रेड पाउंड दिया हुआ है। क्या आप लोगों को अब देखिए, landing charges paid is not ascertainable, landing charges includable नहीं होते हैं, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। हाँ सर, लैंडिंग चार्जेस इंक्लूडेबल अब नहीं है, ठीक है सर। उसके बाद अब आ जाइए टोटल करने के लिए। अगर आप टोटल देखोगे, मुझे बताइए टोटल कितना हुआ सर, ट्वेंटी थाउजेंड प्लस इधर हो गया ट्वेंटी वन थाउजेंड, मेरा मैथमेटिक्स बहुत खराब है, प्लस इसीलिए मैं कैलकुलेटर यूज करता हूं, ठीक है सर, ट्वेंटी फाइव फोर हंड्रेड। क्या आप मेरे से अग्री करते हो? यहां तक का जो मैंने कराया है, जो मैंने आपको कल सिखाया था वही का वही है ये, जो मैंने आपको सिखाया था वही है ये। क्या आप मेरे साथ अग्री करते हो? जैसे मैंने आपको सिखाया था कि पहले आपको एक्स फैक्ट्री लेना है, ट्रांसपोर्टेशन, लोडिंग चार्जेस, एफओबी आ जाएगा। एफओबी में आपको टेन वन का एडजस्टमेंट करना है, ये एडजस्टेड एफओबी आ गया सर। एडजस्टेड एफओबी में cost of transportation and cost of insurance करना है। एक second, okay one minute, sorry, ये twenty one one hundred plus nine hundred twenty two thousand होगा। एक सेकेंड, सॉरी, into twenty percent, double four double four double zero आएगा और सर इधर टोटल आ जाएगा twenty two thousand plus double four double zero plus two hundred, ये हो गया two two double six double zero. ठीक है, अभी ठीक है। अब सुनिए, यस सर हमें तो यही समझ समझ में आया था कल तक जब आपने पढ़ा दिया था। अब सुनिए मैं आपको बताता हूं क्या प्रॉब्लम हुआ इधर। ये क्या बोल रहे हैं, जब आपने ये ट्वेंटी परसेंट ले लिया है ऑलरेडी, जब आपने ये ट्वेंटी परसेंट ऑलरेडी ले लिया है तो यूएस से लेके इंडिया तक, यूएस के अंदर से लेके इंडियन पोर्ट तक पहुंचने तक के सारे कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन इंक्लूड हो गए इसी में। ये ट्वेंटी परसेंट में सारे इंक्लूडेड है। मतलब आपने जो ये ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट और लोडिंग चार्जेस लिए हैं ना, ये नहीं लेना है फिर से। क्यों सर? क्योंकि अगर आप ये लाइन पढ़ोगे, cost of transportation, loading, unloading, handling charges associated with the delivery of the imported goods up to the port of importation, मतलब यूएस से लेके इंडिया तक आने का कोई भी cost of transportation, loading, unloading, handling charges सारे इंक्लूड हो गए। मतलब ये ट्वेंटी परसेंट में अगर सारे इंक्लूडेड हैं तो फिर से आपको इंक्लूड नहीं करना है। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर हो गया। एंड हेंस अगर आप देखोगे तो आप यहां पे देखोगे इन्होंने अपने इंस्टीट्यूट ने कैसे किया है, ये करते हैं ऐसे ट्वेंटी थाउजेंड ले लेते हैं इसको। ठीक है सर, ये तो नहीं लेना है, ये आ गया, ये नाइन हंड्रेड जो है ये नाइन हंड्रेड डॉलर इधर ले लेंगे सर, ये आ गया ट्वेंटी नाइन हंड्रेड। ठीक है, उसमें ये फोर्टी फोर हंड्रेड भी ले लेंगे, ये दो सौ पाउंड भी ले लेंगे और आ जाएगा twenty nine hundred plus double four double zero plus two hundred, twenty five five hundred. आप देखिए इधर, अगर आप देखोगे नीचे ट्वेंटी फाइव फाइव हंड्रेड आया है। क्या आपको समझ में आया इन्होंने क्या किया? हमने जो तरीके से किया था वो एकदम सही तरीका है, लेकिन अब इंस्टीट्यूट जो फॉलो कर रहा है वही हमें फॉलो करना है। आपको क्या करना है, यूएस पोर्ट से इंडियन पोर्ट तक के सारे खर्चे, अगर आपने कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन 20% लिया है, मान लिया जाएगा कि ये जो ट्रांसपोर्टेशन लोडिंग चार्जेस है ये इसी में इंक्लूडेड है और आपको फिर एक्सक्लूड कर देना है। तो आपको क्वेश्चन करने के समय करना तो ऐसे ही है जैसे मैंने आपको कराया, फिर आप बस एक काम, ये आप रफ में कर लीजिएगा, ये आप रफ में कर लीजिएगा, क्योंकि सर एफओबी, एडजस्टेड एफओबी आपको निकालना पड़ेगा। एडजस्टेड एफओबी का ही तो कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन ऐड करते हैं ट्वेंटी परसेंट। तो सर बस क्या किया इन्होंने, देखिए यहां पे इसको इधर डाल दिया, इसको इधर डाला, ठीक है, ये आ, ये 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 टोटल आ गया इन दोनों का, ठीक है। उसमें क्या किया, ये जो ये दोनों तो था, ये दोनों को यहीं पे लिख दिया, ट्वेंटी फाइव फाइव हंड्रेड आ गया।
क्या आपको समझ में आया कि ये लोग क्या कर रहे हैं? ये इंस्टीट्यूट ऐसे ही कर रहा है और हमें ऐसे ही करके जाना है कि वहां से लेके इंडियन पोर्ट तक के सारे cost of transportation, loading, unloading, handling charges 20% में इंक्लूड हो गए मान लेना है। सर अगर एक्चुअल दिया हुआ है तो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जब भी आपको 20% कैलकुलेट करना पड़ेगा तब आप गलत हो सकते हो। क्या आपको ये पॉइंट 100% क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया है? क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं? यस सर। सर अपना वाला कितना सही था, इतना सिंपल था, ये सब हेडेक ही नहीं होता। एक काम कर, इस क्वेश्चन को ट्राई कर, ये क्वेश्चन को ट्राई कर पहले। Determination of assessable value under custom law of imported machine based on the cost. ये एक मशीन का दिया हुआ है, cost of machine, contracted price, revise price, negotiated price. आपको हमेशा नेगोशिएटेड प्राइस लेना है क्योंकि वही आपको देना है, तो ये सब बेकार है आपके लिए। नेगोशिएटेड प्राइस रुपीज 1,50,000। चलिए मैं कर देता हूं, आपको समझ में भी आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 33, नहीं मैं नहीं करूंगा, 2 मिनट दूंगा, आप कीजिए, मैं 2 मिनट आपका वेट करूंगा। आप ये क्वेश्चन को ट्राई कीजिए, गलती कीजिए बाबा, गलती घर पे कीजिए, बहुत जरूरी है, कीजिए, सम को कीजिए, फिर मैं समझाऊंगा। फटाफट सम को कीजिए, कीजिए, गलती कोई प्रॉब्लम नहीं है, जल्दी कीजिए, 2 मिनट लगाइए, सम को कीजिए, करिए फटाफट। चलिए सम को कर लेते हैं। ये बोल रहे हैं नेगोशिएटेड प्राइस 1,50,000, मतलब सर एक्स फैक्ट्री प्राइस दिया हुआ है 1,50,000, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद इन्होंने बोला है sir freight from factory of the exporter to the port of shipment, जहां वो उसकी फैक्ट्री से शिपमेंट पोर्ट तक पहुंचाने का खर्चा कितना है, 20,000 रुपए, मतलब फ्रेट सर कितना बताया फ्रेट? ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है सर। उसके बाद freight incurred from port to the inland container depot, मतलब इंडियन पोर्ट में, इंडियन पोर्ट में अगर इंडियन पोर्ट में आने के बाद आईसीडी में भेजने का खर्चा है तो आपको इंक्लूड नहीं करना है, ठीक है सर, हटाइए। Handling charges paid for loading the machine, मतलब यूएस पोर्ट में, देखिए यहां के खर्चे नहीं लेने आपको, यूएस पोर्ट में लोडिंग ऑफ द मशीन के लिए हैंडलिंग चार्जेस दिए गए, कितना सर हैंडलिंग चार्जेस? पांच हजार रुपए, ठीक है सर। उसके बाद demurrage paid at Indian port, Indian port पे अगर आपके गुड्स आ गए और इधर आपने कोई पार्किंग चार्जेस दिए हैं, इंक्लूड नहीं करना है, हमेशा याद रखिएगा डेमरेज इंक्लूड नहीं करना है। Buying commission paid by importer, importer ने अगर कोई बाइंग कमीशन दिया है, अब सुनिए, इंपोर्टर ने अगर कोई बाइंग कमीशन दिया है तो सर इंपोर्टर, इंपोर्टर जो दे रहा है, इंपोर्टर किसको देगा? इंपोर्टर किसको देगा? सेलर के एजेंट को देगा। सर सेलर के एजेंट को अगर इंपोर्टर ने कुछ पैसा दिया है तो वो क्या होता है? आप इसको ऐसे समझिए कि अगर ये मैं बोलूं कि कमीशन पेड बाय इंपोर्टर है, आप मेरे को बताइए अगर ये commission paid by importer, exporter था, उसका एजेंट था, उसको इंपोर्टर ने कमीशन दिया है, हाँ सर ये तो इंक्लूड होगा। पहले एफओबी आ गया आपका, एफओबी कितना आया? वन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड आया। सेक्शन नंबर टेन वन का एडजस्टमेंट करना है, टेन टू का एडजस्टमेंट करना है। सर कमीशन बोला गया है, कितना बोला है कमीशन? आपने कमीशन दिया पांच हजार रुपए का, ठीक है सर कमीशन आ गया। उसके बाद sir commission paid to local agent, okay ये नहीं आएगा फिर। अब देखिए इधर ना इन लोगों ने इतना सारा कंफ्यूजन कर रखा है। Buying commission, buying commission paid by importer five thousand, commission paid to local agent appointed by exporter. अब सुनिए, बाइंग कमीशन इन्होंने अब क्या अज्यूम किया होगा मैं आपको बताता हूं। अब इधर अजम्पशन पे ही सारा खेला है। अगर आप बाइंग कमीशन को अज्यूम करते हो कि buying commission is paid by, sir खरीदने का कमीशन कौन देता है बताइए? बाइंग कमीशन जो इंपोर्टर देता है, इंपोर्टर ने ये क्या अज्यूम किया गया है मैं आपको बताता हूं। ये बाइंग कमीशन है जो इंपोर्टर ने अपने एजेंट को दिया है यूएस पोर्ट में, ठीक है सर, वही अजम्पशन सही है, मेरा गलती है। बाइंग कमीशन ऐसे लेंगे कि इंपोर्टर ने अपने एजेंट को दिया जो यूएस में है, ठीक है सर, तो बाइंग कमीशन इंक्लूड नहीं करना है। Commission paid to local agent of exporter, exporter का एजेंट इंडिया में है, उसे मैं पे कर रहा हूं, वो तो इंक्लूड करना है। चलिए ये ले लेते हैं हजार रुपए, इस कमीशन को पांच हजार रुपए को नहीं लेना है। बाइंग कमीशन मतलब बायर ने दिया है और बाइंग कमीशन इंक्लूड नहीं होता, सेलर का जो एजेंट होता है उसको जो कमीशन देते हो वो इंक्लूड होता है, ठीक है सर, हजार रुपए इंक्लूड हो जाएगा।
Vendor inspection charges not required under the contract, मैंने नहीं देने हैं वेंडर इंस्पेक्शन चार्जेस, कॉन्ट्रैक्ट में रिक्वायर्ड ही नहीं है। और क्या मैंने दिया है, क्या मैंने ये पैसा दिया है उसको? Vendor inspection charges not required under the contract, contract के हिसाब से नहीं है। तो अगर आप इसको अज्यूम करते हो, अगर अगेन ये अजम्पशन पे खेला है कि सर अगर मैंने उसको ये पैसे दिए हैं तो प्राइस एक्चुअली पेड और पेएबल में आएगा। अगर मैं अज्यूम करता हूं कि सर मैंने नहीं दिए हैं तो नहीं आएगा, ठीक है, उसके बाद तो आपको इंक्लूड नहीं करना है। मेरा अजम्पशन यह है कि sir as per the contract नहीं है तो मैंने उसको पे नहीं किए होंगे, नहीं किए तो नहीं इंक्लूड होगा, ठीक है। अब कैलकुलेशन कर लेते हैं। सर 1,76,000 आ गया। अब इस पे 20% होता है कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, 1.125% होता है कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस। इधर दिया हुआ है क्या? नहीं सर, नहीं दिया है। तो अगर आप इसका 20% लेते हो तो 176,000 इंटू 20% 35,200 होता है, एंड 176,000 इंटू 1.125% सर 1980 होता है। तो आपके हिसाब से आंसर आएगा 176,000 प्लस 35,200 प्लस 1980। सर 176,000 प्लस 35,200 प्लस 1980 213180। लेकिन अगर आप इनका आंसर देखोगे तो इनका आंसर कुछ अलग ही आ रहा है। क्यों सर? सुनिए मैं आपको बताता हूं। इन्होंने क्या किया, ये जब 20% ले लिया है तो cost of transportation, loading charges, handling charges सारे इसमें इंक्लूड हो गए हैं। तो ये जो cost of transportation, loading charges, handling charges है, इसको आपको हटा देना पड़ेगा। एंड रिजल्टेंटली अगर आप देखोगे तो 1,50,000 आ गया इधर, उसके बाद ये आ गया कमीशन हजार रुपए का, उसके बाद ठीक है ये हजार रुपए ले लिए इन्होंने, ये ले लिए 35,200 और ये ले लिए 1980। सर कितना आया? 1,50,000, 1,60,000, 1,50,000 प्लस 1,000 प्लस 35,200 प्लस 1980 और इन्हों इनका आंसर आ गया 188180। क्या आपको समझ में आया ये लोग कैसे कैलकुलेशन कर रहे हैं? क्या आप लोगों को क्लियरली ये पॉइंट समझ में आ गया कि ये लोग क्या कर रहे हैं? सर कुछ नहीं है, कैलकुलेशन तो हमारे हिसाब से ही होना है। ये आप वर्किंग नोट बनाइएगा क्योंकि आपको एग्जाम में एडजस्टेड एफओबी निकाल के आना पड़ेगा। ये जो अमाउंट है ये एडजस्टेड एफओबी से निकलता है, ये अमाउंट भी एडजस्टेड एफओबी से निकलता है। बस एक बात का ध्यान रखिएगा एग्जाम में, अगर आपने एडजस्टेड एफओबी 20% लिया है तो मान लीजिएगा ये सारे इंक्लूड हो गए और cost of transportation, loading, unloading आपको एक्सक्लूड कर देना है।
वहां से लेके इंडियन पोर्ट तक के सारे जो cost of transportation, loading charges, unloading charges, handling charges है, वो 20% में इंक्लूड हो गए मान लेना है। डन है पॉइंट? क्या ये पॉइंट क्लियर है? क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? यस एवरीवन, आप लोगों को पॉइंट क्लियरली समझ में आ गया है? डन सर, पॉइंट समझ में आ गया है। देखिए ये था आंसर। अब बच्चे अगर मेरे मेथड से करके आ जाएं तो गया सर, खराब हो गया पेपर। आपको icai का मेथड जो बेसिकली अपना इंस्टीट्यूट ने मेथड फॉलो किया है वही करना है। सर कैसे याद रखेंगे एग्जाम में इसको? आपको एक चीज का ध्यान रखना है। चलिए एक और क्वेश्चन कराता हूं, बड़े मजेदार क्वेश्चन है, वो कर लोगे तो फाइनल, बस खत्म हो गया। एक सेकंड दीजिए, मैं क्वेश्चन निकालता हूं। चल एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 41। चलिए इस क्वेश्चन को कीजिए, ये लास्ट क्वेश्चन है कॉन्सेप्ट रिलेटेड जो आपको चाहिए होगा, बस उसके बाद चैप्टर को क्लोज कर देंगे। फटाफट इस क्वेश्चन को कीजिए, करिए, शुरू हो जाइए, क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, मैं आप लोगों का वेट कर रहा हूं, फटाफट कीजिए। जो बच्चे गूगल ड्राइव पेन ड्राइव देख रहे हैं, वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, फिर स्टार्ट कीजिएगा। चलिए मैं कराता हूं, चलिए आ जाइए। Vertigo was, uh, product Vertigo was imported by Mrinal Sen by air from Singapore to Hyderabad. The details of the imported transaction are as under. ठीक है, price of the Vertigo at ex factory price दिया हुआ है 7500 यूरोस। क्वेश्चन नंबर 41 क्या बोला हुआ है सर? यूरो 7500 एक्स फैक्ट्री प्राइस। ठीक है, उसके बाद freight from port factory to the load port, मतलब सुनिए इसका एक्स फैक्ट्री प्राइस दिया हुआ है सर, उसके बाद यहां से लेके यहां तक का फ्रेट दिया हुआ है, यहां से यहां तक का इसका एक्स फैक्ट्री और यहां से यहां तक का। ठीक है सर, कितना दिया है? 300 यूरोस, तो फ्रेट 300 यूरोस दिया हुआ है। उसके बाद loading and unloading charges at local port, मतलब यहां का जो भी लोडिंग अनलोडिंग चार्जेस है, लोडिंग चार्जेस कितना दिया हुआ है? 200 यूरोस। ठीक है, उसके बाद air freight from the said port to the Hyderabad airport. Sir यहां से लेके यहां तक का, यहां से लेके इंडिया तक का एयर ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट दिया हुआ है, कितना दिया है? 1350। सर एक काम करते हैं, यहां अगर आप देखोगे तो ये क्या आ गया, ये आ गया F O B. F O B कितना आ गया सर? 7500, 200, 8000 आ गया। ठीक है, एफओबी 8000 आ गया, प्लस इसके बाद इन्होंने क्या बोला, air freight. So sir air freight ले लेते हैं। सुनिए, कॉस्ट ऑफ, अब आपको सेक्शन नंबर 10(1 का एडजस्टमेंट दिया है क्या इसमें क्वेश्चन में, पहले देख लेते हैं। Air freight, insurance, purchase commission. Purchase commission क्या होता है बाबा? परचेज कमीशन क्या होता है? आपने जो परचेज किया है, आपने जो परचेज किया है, परचेज करने के लिए आपने कमीशन दिया है, मतलब सेलर के एजेंट को कमीशन दिया है। सेलर के एजेंट को अगर आपने कमीशन दिया है वो होता है सेलिंग कमीशन, उसको इंक्लूड करना है। चलिए यहां पे सेक्शन नंबर 10(1 में एक सेलिंग कमीशन आ गया 200 यूरोस का, इधर आ गया 8200, ये हो गया एडजस्टेड एफओबी। ठीक है सर। अब सेक्शन नंबर 10(2 बोलता है कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन। सुनिए, सेक्शन नंबर 10(2 क्या बोलता है? सेक्शन नंबर 10(2 बोलता है cost of transportation, loading, unloading, handling charges कितना है। सर क्या इधर दिया हुआ है क्वेश्चन में? क्या क्वेश्चन में इन्होंने दिया है? सर इंश्योरेंस भी दिया है और इंश्योरेंस भी दिया है, एयर फ्रेट भी दिया है। सर एक्चुअल कितना है? 1400 एंड कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस कितना है? सॉरी ये तो 1350 है, ठीक है सर, 1350 है और इंश्योरेंस 1400 है। अगर आपको याद है एयर का केस में हम हमेशा कंपेयर करते हैं, एयर का केस में हम हमेशा कंपेयर करते हैं actual and 20% of adjusted FOB और लोअर लेते हैं। ठीक है सर। अब बताइए एक्चुअल 1350 दिया हुआ है, यस सर एक्चुअल 1350 दिया हुआ है, 20% ऑफ एडजस्टेड एफओबी कितना होता है? 20% ऑफ एडजस्टेड एफओबी कितना होगा सर? 8200 इंटू 20% 1640 होगा। यस एवरीवन, क्या आपको सही लग रहा है? लेकिन पता है आपने क्या गलती किया यहाँ पे? आपने डायरेक्टली कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन को 20% से कंपेयर कर दिया। सर एक बात सुनिए, ये जो 20% होता है, ये 20% क्या इंक्लूड करता है? Cost of transportation, loading, unloading, handling charges सब इंक्लूड करता है। तो अगर आप इसको कंपेयर कर रहे हो तो इसको अगर आप कंपेयर सिर्फ कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन से करोगे तो गलत हो जाएगा, क्योंकि ये 20% जब आप लेते हो तो 20% includes cost of transportation, loading, unloading, handling charges. तो सर जब आप कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के साथ इस, इसके साथ इसको कंपेयर कर रहे हो ऊपर, तो आपको cost of transportation, loading, unloading, handling charges सब इंक्लूड करने हैं। तो इसके साथ आपको 1350 के साथ ये जो 300 है और ये 200 है, ये भी इंक्लूड करना है। What is the total of this?
सर 300 प्लस 200 1350 कितना हुआ? 1850 हो गया सर एक्चुअल, एक्चुअल 1850 है और 20% है 1640। तो आप क्या लोगे? कभी भी याद रखिएगा, जब आप 20% ले रहे हो तो 20% includes cost of transportation, loading, unloading. तो जब आप 20% को कंपेयर कर रहे हो तो आपको कंपेयर भी cost of transportation, loading, unloading से करना है। तो सर 20% हो रहा है 1640 एंड सर ऊपर अगर आप देखोगे तो 300 है cost of transportation, loading, unloading, handling 200 है और सर सी ट्रांसपोर्टेशन 1300, एयर ट्रांसपोर्टेशन 1350 है, तो ये टोटल हो गया 1850। इन दोनों को कंपेयर करोगे तो बताइए, इन दोनों को कंपेयर करोगे तो आप क्या लेने वाले हो? सर मैं तो एक्चुअली लेने वाला हूं, तो 1350 ही लोगे, ये दोनों तो ऊपर ऑलरेडी इंक्लूडेड है। तो आप देखिए अब, अब अगर आप देखोगे तो आपका टोटल अमाउंट कितना आ रहा है, 8200 प्लस 1350 प्लस 1400, 10950। आंसर देखिए यहां पे इन्होंने परचेज कमीशन नहीं लिया है। परचेज कमीशन इन्होंने क्यों इंक्लूड नहीं किया? इन्होंने परचेज कमीशन को फिर बाइंग कमीशन ले लिया है। परचेज करना मतलब, सुनिए मैं आपको बताता हूं इन लोगों का क्या थॉट है इधर। आप फिर से परचेज करने का मतलब क्या होता है? खरीदना, और खरीदने के लिए परचेज करने का मतलब होता है बाइंग, और सर परचेज करने का मतलब हुआ बाइंग, और बाइंग कमीशन इंक्लूड नहीं होगा बोल के इन्होंने इंक्लूड नहीं किया। ठीक है सर, हम भी यही कर देते हैं। चलिए तो मैं अगर इसको हटा देता हूं तो सर इधर आ गया एडजस्टेड एफओबी। एडजस्टेड एफओबी कितना हो गया? 8000 हो गया। चलिए अब एक काम करते हैं सर, अगर आप देखोगे अब हमें सेक्शन नंबर 10(1 का एडजस्टमेंट करना है एंड सेक्शन नंबर 10(2 का एडजस्टमेंट करना है। देखिए इन्होंने भी यहां पे एफओबी 8000 ही लिया है। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब सुनिए, अब अगर आप इधर देखोगे, क्वेश्चन कहां गया, हाँ तो इधर हमें सेक्शन नंबर 10(1 एंड 10(2 का एडजस्टमेंट करना है। Section number 10(1 and section number 10(2। Section number 10(2 तो कोई इशू नहीं है सर। कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस दिया हुआ है क्वेश्चन में, कितना दिया हुआ है कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस? 1400, 1400। सर अगर कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन की बात करें, cost of transportation, loading charges, unloading charges, handling charges, तो वो बोला है इसका 20%, इसका 20% मतलब 1600 हो गया। एंड सर एक्चुअल अगर आप देखोगे, एक्चुअल हो गया, अगर आप देखोगे तो ये है 20%, अगर आप एक्चुअल देखोगे तो एक्चुअल हो गया। कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन कितना दिया है क्वेश्चन में?
Thirteen fifty, thirteen fifty plus freight दिया है, प्लस लोडिंग चार्जेस दिया है, प्लस थ्री हंड्रेड प्लस टू हंड्रेड दिया है। ठीक है सर, तो हम लोग कौन सा लेंगे बताइए सर? इसका टोटल कितना होता है? एटीन फिफ्टी। तो सर आपको मैक्सिमम कौन सा लेना है? आपको सोलह सौ ही लेना है। क्यों सर? क्योंकि एक्चुअल या twenty percent which ever is lower लेना होता है, एक्चुअल या twenty percent which ever is lower लेना होता है एयर का केस में। तो सर आप बताइए मुझे कितना आएगा? सर ये आ गया सोलह सौ। अब सुनिए, आप मुझे एक बात बताइए, अगर हमने ये सिक्सटीन हंड्रेड लिया है जो ट्वेंटी परसेंट है, अगर सिक्सटीन हंड्रेड ट्वेंटी परसेंट है मतलब मान लिया जाएगा कि ये और ये ऑलरेडी इंक्लूड हो चुका है। क्या आप मेरी बात से अग्री करते हो कि सर सोलह सौ में मान लिया जाएगा कि ये और ये इंक्लूडेड है? यस सर, मान लिया जाएगा। एंड हेंस अगर आप देखोगे तो ये सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड लीजिए, ये सोलह सौ लीजिए, ये चौदह सौ लीजिए, आपका आ जाएगा टोटल सीआईएफ। कितना आया सीआईएफ सर? Seven thousand five hundred plus three thousand. क्या आप लोगों को ये क्वेश्चन क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया है? क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? एक बात याद रखिएगा, जब आप ट्वेंटी परसेंट लेते हो तो ट्वेंटी परसेंट को कंपेयर किससे करना है? क्योंकि ट्वेंटी परसेंट में cost of transportation, loading, unloading, handling charges included हैं, तो आपको कंपेयर भी cost of transportation, loading, unloading, handling charges के साथ ही करना पड़ेगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। देखिए thirteen fifty plus three hundred plus two hundred ये आपका एक्चुअल अमाउंट है, लेकिन आपको इसको कंपेयर किसके साथ करना है? इसके ट्वेंटी परसेंट के साथ। तो ट्वेंटी परसेंट जब आप देखोगे तो वो सोलह सौ रुपए में मान लिया जाएगा कि सब कुछ इंक्लूड हो गया। एंड हेंस अगर आपने यहां पे सोलह सौ लिखा है तो आपको ये और ये अमाउंट डिलीट करना पड़ेगा। अब देखिए, अब कुछ नहीं, अब जो बचा इसको ले लीजिए, इसको ले लीजिए, इसको ले लीजिए, स्टोरी ओवर। सर एग्जाम में तो बड़ा टेंशन हो जाएगा ऐसे। बाबा टेंशन मत लीजिएगा, आप एक काम कीजिएगा, रफ में मैंने जैसे किया है हमारा तरीका से कीजिएगा। उसके बाद अगर आपने ट्वेंटी परसेंट लिया, अगर आपने ट्वेंटी परसेंट लिया तो ऊपर के लोडिंग, अनलोडिंग, हैंडलिंग चार्जेस सारे डिलीट कर देना। डिलीट किए और फिर ये अमाउंट्स को उठा लीजिएगा, जो जो आपका रेलेवेंट अमाउंट है उसको उठाइएगा, टोटल आ जाएगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है, लेकिन इसके लिए प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। देखिए टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, अब सर इंस्टीट्यूट कैसे कर रहा है, आपको लॉजिक तो समझ में आ गया कि सर 1400, 1600 और 7500। देखिए हमने भी यही किया, 7500, 1600 एंड 1400, ठीक है सर। लेकिन इसके लिए, ये करने के लिए, ये पूरा खिचड़ी जो पकाया गया है, ये खिचड़ी एग्जाम में करने के लिए आपको घर में प्रैक्टिस करना पड़ेगा। मैंने अपनी तरफ से आपको 3-4 सम करा दिए relating to this 20%। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए आ जाइए वापस बुक में आ जाइए। बस इतना ही मेरे को आपको समझाना पड़ता है, समझाना है। आपको एग्जाम में एक चीज का ध्यान रखना है, whenever, whenever you take cost of transportation 20%, please exclude, whenever you take cost of transportation, loading, unloading, handling charges. आप एक काम कीजिए, ऐसे पूरा ऐसे ही लिखिए, whenever you take cost of transportation, loading charges, unloading charges, handling charges at 20%, please exclude, please exclude freight loading charges, unloading charges from port of exportation till Indian port. ये एक लाइन लिख लीजिएगा, ये एक लाइन लिख लीजिएगा ताकि आपको याद रहे कि सर अगर आपने 20% लिया तो सारा लोडिंग अनलोडिंग चार्जेस जो भी इंक्लूडेड था उसको एक्सक्लूड करना पड़ेगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी लिख लीजिए, लिखने के बाद आगे बढ़ेंगे। सेकेंड चीज जो आपको ध्यान रखना है, कमीशन। हमेशा याद रखिएगा बाइंग कमीशन इंक्लूड नहीं होता है, सेलिंग कमीशन इंक्लूड होता है। इसको लेके अगर आप क्वेश्चन आंसर करोगे तभी आप परफेक्ट बन पाओगे। आप क्वेश्चन आंसर जितना करोगे उतना आपको इजीली समझ में आ जाएगा कौन सी कमीशन मेरे को लेना है और कौन सी नहीं लेनी है। ठीक है, डन सर, जल्दी जल्दी लिखिए ताकि आगे बढ़ पाए। और एक पॉइंट लिख लीजिए sir, purchase commission, purchase commission means buying commission.
and buying commission is always excluded. Purchase करना होता है मतलब होता है बाइंग, एंड बाइंग कमीशन हमेशा एक्सक्लूड करना है। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है, ताकि आप एग्जाम में भूलो नहीं, इसको चार्ट में ही लिख के रख लो। डन सर, हमने तो लिख लिया, हम हैं अच्छे बच्चे। चलिए आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं, आ जाइए। मैंने ये चार्ट में सब कुछ कवर किया। यस सर, ये चार्ट कवर हो चुका है। ये चार्ट मैंने आपको समझा दिया था। यस सर, समझा दिया था। ये मैंने कर लिया है। चलिए आगे आ जाइए। देखिए बाबा, ये चैप्टर जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतना एग्जाम में इजीली कर पाओगे। याद रखिएगा, प्रैक्टिस नहीं करके जाओगे तो एग्जाम में नहीं कर पाओगे। ठीक है, अब आ जाइए। अब सुनिए, जब आप क्वेश्चन आंसर देखोगे ना, आप जब क्वेश्चन आंसर देखोगे, मैं आपको दिखा देता हूं, तो आप देखोगे इधर आपको रेट ऑफ ड्यूटी लेना है, इधर आपको यूरो, अगर यूरोपियन डॉलर दिया, पाउंड्स दिया हुआ है या यूरोस दिया हुआ है, उसको कैसे कन्वर्ट करना है, यूरोस का रेट दिया हुआ रहेगा। अब सुनिए, एग्जाम में क्या करते हैं, अलग अलग डेट का रेट दे देते हैं। सर किस डेट का रेट ऑफ ड्यूटी लेना है, किस डेट का पाउंड एक्सचेंज रेट लेना है, किस डेट का एक्सचेंज रेट ऑफ ड्यूटी लेना है। मतलब एक बार आपका वैल्यू आ गया, अब वैल्यू तो ये तो यूरोज में आए हैं, इसको तो इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करने हैं, तो सर कौन सा लेंगे? देखिए इधर आपको एग्जाम में क्या करते हैं ना, आरबीआई का रेट दे देते हैं, सीबीआईसी का नोटिफाइड रेट दे देते हैं, उसके बाद आपको रेट ऑफ ड्यूटी दो दो रेट ऑफ ड्यूटी दे देते हैं। बहुत इजी है समझना, चलिए समझ लेते हैं कि आपको जब इसको इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करना है, फिर उसके बाद ड्यूटीज वगैरह चार्ज करना है, तो सर इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करने के लिए आपको कौन सा डेट का रेट ऑफ एक्सचेंज लगाना है, प्लस जब आपको कस्टम ड्यूटी कैलकुलेट करना है तो किस दिन का किस दिन का रेट ऑफ ड्यूटी लेना है, वो हम समझने वाले हैं। अभी चार्ट में आ जाइए, देखिए क्या बोला, अरे वन सेकेंड, हाँ जस्ट ए मिनट, हाँ चलिए, इन्होंने क्या बोला है, सेक्शन नंबर 14 हमारा हो चुका है, अब हम पढ़ने वाले हैं सेक्शन नंबर 15, 16 एंड रेट ऑफ एक्सचेंज। हमेशा आपको याद रखना है सीबीआईसी नोटिफाइड लेना है। सर रेट ऑफ एक्सचेंज का स्टोरी कहां बोला हुआ है, प्रोवाइजो टू सेक्शन नंबर 14(1 में बोला हुआ है। सेक्शन नंबर 14(1 में एक प्रोवाइजो है, उसमें ये स्टोरी बोला हुआ है। चलिए दिखा देता हूं टेक्स्ट बुक में, देखिए इधर जब आप सेक्शन नंबर 14 पढ़ोगे, सेक्शन नंबर 14(1 में एक प्रोवाइजो दिया हुआ है और प्रोवाइजो में रेट ऑफ एक्सचेंज की स्टोरी बोली हुई है। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है, आ जाइए। अब सुनिए, पहले मैं आपको सिखाता हूं रेट ऑफ ड्यूटी, किस दिन का रेट ऑफ ड्यूटी लेना है, किस दिन का रेट ऑफ ड्यूटी आपको लेना है। आ जाइए, देखिए क्या बोल रहा है। सिचुएशन, अगर आप गुड्स लाए हो सर, गुड्स लाए हो और उसको डायरेक्टली होम कंजम्पशन के लिए क्लियर कर रहे हो, होम कंजम्पशन मतलब आप उसको वेयर हाउस में नहीं डाल रहे हो। हमेशा याद रखिएगा, अगर आपने वेसल से लाया है तो पहले आप बिल ऑफ एंट्री फाइल करोगे, फिर एंट्री इनवर्ड। सर कभी-कभी एंट्री इनवर्ड दे देते हैं, उसके बाद अगर बिल ऑफ एंट्री फाइल किया तो सर अगर आपने एंट्री इनवर्ड के बाद बिल ऑफ एंट्री फाइल किया तो सर आपको देखना है, देखिए इधर बिल ऑफ एंट्री और entry inward whichever is later. Generally क्या होता है सुनिए, जनरली अगर आप ट्रांसपोर्टेशन की बात करोगे, एक सेकेंड मैं एक चार्ट खोल लेता हूं, ठीक है, इधर देखिए, जनरली आप देखोगे कि सर मेरे गुड्स का एंट्री इनवर्ड, एंट्री इनवर्ड के बाद सर जो इंपोर्टर होता है वो क्लियर करने के लिए बिल ऑफ एंट्री फाइल करता है। तो सर जनरली तो एंट्री इनवर्ड पहले होता है, उसके बाद बिल ऑफ एंट्री फाइल करेगा इंपोर्टर। यस बाबा, लेकिन इन, आपको अगर याद है bill of entry 30 days prior भी फाइल कर सकते हैं। तो अगर इसने 30 डेज प्रायर फाइल कर दिया तो, तो आपको याद रखना है हमेशा एग्जाम में कि बिल ऑफ एंट्री का फाइलिंग डेट या एंट्री इनवर्ड का date, whichever is later. Sir एक काम करिएगा, आपको एक बात बोलता हूं मैं, डी मतलब होता है डेफर, डी मतलब होता है ड्यूटी, और डी का मतलब यह भी होता है डेफर। डेफर मतलब सर आगे बढ़ाना, मैं हमेशा ड्यूटी बाद में पे करना चाहूंगा, करेक्ट, इसलिए आप देखोगे हमेशा लेटर लिया जाता है। अगर आपको एंट्री इनवर्ड का डेट दे, बिल ऑफ एंट्री का फाइलिंग डेट दे, तो आपको लेटर लेना है, ठीक है सर, ओके। उसके बाद सर अगर एयरक्राफ्ट या व्हीकल से गुड्स आए हैं तो एंट्री इनवर्ड तो होता ही नहीं है। उस केस में इन्होंने बोला है आप एक काम कीजिए, बिल ऑफ एंट्री का फाइलिंग डेट ले लीजिए, और एयरपोर्ट में एयरक्राफ्ट तो डायरेक्टली अराइव हो जाता है या ट्रक वगैरह तो डायरेक्टली अराइव हो जाते हैं, जिस दिन वो अराइव हो गए वो डेट ले लीजिए, विच एवर इज लेटर। याद रखिएगा ड्यूटी आप हमेशा डेफर करते हो, डेफर का मतलब होता है लेट, ठीक है सर, इसलिए हमेशा आपको लेटर वाला डेट लेना है। चलिए मैं आपको ये दिखा देता हूं एक बार क्वेश्चन में। नहीं, वर्टिगो लिमिटेड में अगर आप देखोगे, कहां गया क्वेश्चन, ये रहा क्वेश्चन। अगर आप वर्टिगो लिमिटेड देखोगे तो इसमें दो डेट दिए हुए हैं, यस सर। अब देखिए रेट ऑफ कस्टम ड्यूटीज दिए हुए हैं, ठीक है सर। अब एक ही कस्टम ड्यूटी दिया हुआ है। अब सुनिए, ये जो डेट है क्या इधर लिखा है, ये देखिए, bill of entry was presented on twentieth of September, ये बिल ऑफ एंट्री का फाइलिंग डेट है।
The aircraft have been diverted to another foreign airport due to technical error, landed at the airport only on 21st। तो सर ये अराइवल डेट है, एयरक्राफ्ट किस दिन आया? इस दिन आया। मुझे एक बात बताइए, बिल ऑफ एंट्री और अराइवल विच एवर इज लेटर का डेट का लेना है। Bill rate of custom duty हमेशा लेटर का डेट का लेना है। लेटर कौन सा हुआ? ये या ये, ये हुआ सर। इसलिए आप देखोगे क्वेश्चन में इंडियन रुपीस में कन्वर्ट किया, उसके बाद जो बेसिक कस्टम ड्यूटी चार्ज किया जाएगा आपसे वो 12% लिया गया है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। यस सर, समझ में आ गया। अब सुनिए सर, मुझे एक बात बताइए, आपके गुड्स इंडियन पोर्ट पे आ गए, आपके गुड्स इंडियन पोर्ट पे आ गए हैं। अब आपने एक बिल ऑफ एंट्री फाइल किया, बिल ऑफ एंट्री फाइल किया और ये वेयरहाउसिंग का बिल ऑफ एंट्री था कि सर मुझे गुड्स वेयरहाउस में डालने हैं, ठीक है। पहला बिल ऑफ एंट्री होता है ये। उसके बाद सुनिए, आपको जब गुड्स को क्लियर करना है, आपको जब गुड्स को क्लियर करना है तो आप एक और बिल ऑफ एंट्री फाइल करते हो, bill of entry for home consumption. Yes sir, point clear है। सुनिए, इस बिल ऑफ एंट्री को into bond bill of entry भी बोलते हैं कि गुड्स को वेयरहाउस में डालने के लिए आपने जो बिल ऑफ एंट्री फाइल किया है, फिर वेयरहाउस से जब क्लियर करते हैं तो इस बिल ऑफ एंट्री को एक ex bond bill of entry भी बोला जाता है। क्या आप मुझे बता सकते हो बाद में कौन सा है? लेटर, क्योंकि ड्यूटी तो हमेशा डेफर किया जाता है। तो सर बिल ऑफ एंट्री ये एक वेयरहाउसिंग के लिए है, ये sir bill of entry for home consumption. बाद में कौन सा फाइल हो रहा है? बाद में सर, बाद में तो ये फाइल हो रहा है। तो सर जो बाद में होता है उसका रेट ऑफ ड्यूटी लिया जाता है। देखिए इधर, अगर आपने गुड्स वेयरहाउस में डाले हैं तो सर इनटू बॉन्ड या एक्स बॉन्ड कौन सा लेटर होता है? सर लेटर हमेशा एक्स बॉन्ड होता है, इसलिए एक्स बॉन्ड लिया गया है। लेकिन एग्जाम में ऐसे मत लिख के आइएगा इनटू और एक्स, आपको डायरेक्टली लिखना है ex bond bill of entry. क्या ये पॉइंट क्लियर हो गया? यस एवरीवन, क्या ये पॉइंट क्लियर है आपको? यस सर, पॉइंट क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सुनिए, अगर आप एक्सपोर्ट करते हो, मुझे एक बात बताइए, क्या आपको याद है कि आप एक्सपोर्ट कैसे करते हो? यस सर, पहले हम एक शिपिंग बिल फाइल करते हैं, उसके बाद सर हमें एक लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर मिल जाता है। कौन सा लेटर होता है बताइए? एक्सपोर्ट का केस में शिपिंग बिल आप फाइल करते हो, उसके बाद आपको एक लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर मिल जाता है। कौन सा बाद में होता है, लेटर कौन सा होता है? सर पहले मैं शिपिंग बिल फाइल करूंगा, इसके पास जाऊंगा, ये मुझे लेट एक्सपोर्ट देगा, तो वो तो बाद में तो लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर होता है। तो देखिए इधर शिपिंग बिल और late export order whichever is later, तो इधर लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर लिया गया है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा, जो बाद में होता है उसी को लिया जाता है, लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर लिया गया है। ठीक है सर, एग्जाम पर्पस के लिए याद रखिएगा कि यहाँ बिल ऑफ एंट्री और entry inward, bill of entry और arrival date whichever is later. ठीक है, यहाँ पे इनटू बॉन्ड देंगे आपको, एक्स बॉन्ड देंगे तो आपको एक्स बॉन्ड लेना है, क्योंकि बाद में कौन सा होता है, एक्स बॉन्ड होता है। एक्सपोर्ट के मामले में पहले शिपिंग बिल फाइल करो, उसके बाद लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर मिलता है, तो बाद में कौन सा होता है, लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर होता है सर। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद In any other case date of payment of duty लिया जाएगा। कोई और अदर केस है जहां आपको पेमेंट करना है तो सर हमेशा date of payment of duty लिया जाता है। ठीक है, क्या ये पॉइंट क्लियर हो गया? रेट ऑफ एक्सचेंज मैंने आपको पढ़ा दिया है। हमेशा याद रखिएगा rate of exchange section number 15 and section number 16 deal करता है। सर अगर आपका गुड्स वेसल से आया है तो हमेशा आपको बिल ऑफ एंट्री डेट या एंट्री इनवर्ड का डेट विच एवर इज लेटर लेना है। अगर सर मेरा गुड्स एयरक्राफ्ट से आया है तो आपको बिल ऑफ एंट्री डेट लेना है, अराइवल डेट लेना है, विच एवर इज लेटर लेना है। उसके बाद सर अगर मेरा गुड्स समझ लीजिए मैंने वेयरहाउस में डाला है तो, तो वेयरहाउस के केस में हमेशा याद रखिएगा इनटू और एक्स बॉन्ड, वेयरहाउस का केस में इनटू और एक्स विच एवर इज लेटर लेना है, तो सर लेटर तो एक्स बॉन्ड होता है तो एक्स बॉन्ड आएगा। सर अगर एक्सपोर्ट्स का मामला है, एक्सपोर्ट के मामले में शिपिंग बिल और let export order whichever is later, तो हमेशा लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर होता है। ये मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए बोला है, एग्जाम में लिख के मत आइएगा। उसके बाद एनी अदर केस में आपको date of payment of duty लेना है। क्या ये पॉइंट क्लियर हो गया है? क्या मैं आपको रेट ऑफ एक्सचेंज अब समझा सकता हूं? क्या हम रेट ऑफ एक्सचेंज समझ सकते हैं? Yes sir, rate of exchange समझ सकते हैं। उसके पहले एक छोटा सा क्वेश्चन भी करा देता हूं, रुकिए। देखिए, हम्म, चलिए ठीक है, एक काम करता हूं, रेट ऑफ ड्यूटी सिखा देता हूं, रेट एक्सचेंज रेट सिखा देता हूं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। ठीक है सर, एक्सचेंज रेट भी सिखा दीजिए ताकि वो क्वेश्चन में दोनों है, दोनों कर लेंगे। ठीक है, अब सुनिए, हमेशा एक बात याद रखिएगा, आपको हमेशा फर्स्ट बिल लेना है। रेट ऑफ एक्सचेंज में फर्स्ट बिल लेना है, बिल बिल बिल। अब सुनिए, सेम जो केस है, मुझे एक बात बताइए, इधर बिल कौन सा है इसमें? सर बिल ऑफ एंट्री है, तो आप इधर बिल ऑफ एंट्री ले लीजिए, इधर बिल ऑफ एंट्री ले लीजिए। ठीक है सर, इधर सर पहला बिल कौन सा है, इनटू या एक्स? पहला बिल कौन सा है, इनटू या एक्स? दोनों ही तो बिल ऑफ एंट्री है सर, इनटू ले लीजिए। इधर बिल कौन सा है? अरे शिपिंग बिल है सर, ये तो बिल नहीं है, तो शिपिंग बिल ले लीजिए and date of payment of duty. बस आपको याद रखना है। देखिए ये तो बिल होता ही नहीं है, ये भी बिल होता नहीं है, तो आपको bill of entry, bill of entry लेना है। ठीक है सर, ये ex bond bill of entry into, दोनों तो बिल है, दोनों तो बिल है सर, दोनों तो बिल ऑफ एंट्री है, कौन सा लूं? पहला, पहला rate of exchange first bill of entry लेना है आपको, first bill, first bill sir into ले लिया। यहां शिपिंग बिल और let export, let export order तो बिल होता ही नहीं है सर, तो शिपिंग बिल लेना है बस, और ये date of payment of duty.
देखिए इधर सर बिल ऑफ एंट्री, यहां देखिए, यहां यहां बिल ऑफ एंट्री और एंट्री इनवर्ड, एंट्री इनवर्ड तो बिल होता ही नहीं है तो बिल ऑफ एंट्री ले लिया। अराइवल डेट तो बिल होता ही नहीं है तो बिल ऑफ एंट्री डेट ले लिया। मतलब जो आप बिल फाइल करते हो उस डेट का रेट ऑफ एक्सचेंज। सर यहां पे एक्स बॉन्ड पहले इनटू होता है पहले, फिर होता है एक्स बॉन्ड, तो पहला कौन सा होता है, इनटू होता है, तो आपको इनटू लेना है। देखिए इधर into bond bill of entry. Sir यहां पे shipping bill and late export order फिर मिलता है, तो पहला बिल कौन सा होता है, शिपिंग बिल, तो आपको शिपिंग बिल लेना है। उसके बाद date of payment of duty, date of payment, other cases में डेट ऑफ पेमेंट ऑफ ड्यूटी। क्या ये पॉइंट क्लियर हो गया सर? मैं आपको फिर से बोल रहा हूं, सुन लीजिए। अगर आप डायरेक्ट क्लियरेंस की बात कर रहे हो, गुड्स वेसल से आए हैं या एयरक्राफ्ट या व्हीकल से देखना पड़ेगा, ठीक है। रेट ऑफ ड्यूटी की बात कर रहे हैं एंड रेट ऑफ एक्सचेंज की बात कर रहे हैं। ड्यूटी हमेशा डेफर होता है इसलिए लेटर होता है, एक्सचेंज हमेशा पहले होता है इसलिए फर्स्ट लिया जाता है। E for earlier, E for earlier, E का मतलब होता है अर्लियर, ठीक है। उसके बाद अगर आप वेयरहाउस में डाल रहे हो तो सर वेयरहाउस के केस में आपको देखना है इनटू या एक्स बॉन्ड। अब सुनिए, इधर बिल ऑफ एंट्री और व्हीकल का केस में entry inward whichever is later, vehicle का केस में वेसल एयरक्राफ्ट सॉरी वेसल का केस था, इनके केस में बिल ऑफ एंट्री और arrival date whichever is later, ठीक है सर, ये भी पॉइंट क्लियर है। उसके बाद इस दोनों में लेटर कौन सा है, एक्स बॉन्ड है सर, एक्स बॉन्ड ले लेंगे। सर अगर एक्सपोर्ट का मामला है, एक्सपोर्ट के मामले में आपको लेना है शिपिंग बिल और late export order whichever is later, तो लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर लिया जाएगा। एनी अदर केस में आपको date of payment of duty लेना है, ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब सुनिए, यहां एक्सचेंज हमेशा अर्लियर होता है। अर्लियर कौन सा है, अर्लियर बिल। आपको एक बात याद रखना है इधर sir, rate of exchange, exchange होता है ई, ई मतलब अर्लियर बिल, अर्लीस्ट बिल ले लेना आप। सर ये है बिल ऑफ एंट्री, ये है bill, bill of entry. Sir इसमें अर्लीस्ट होता है into, into bond bill of entry. Sir इसमें शिपिंग बिल होता है, ये तो बिल है ही नहीं, तो सर शिपिंग बिल। उसके बाद ये तो date of payment of duty होगा। क्या ये पॉइंट क्लियर हो गया? यस सर, पॉइंट क्लियर हो गया। रेट ऑफ एक्सचेंज में हमेशा ध्यान रखना, सीबीआई सर, सीबीआईसी का रेट लेना, आपको कभी भी आरबीआई एसबीआई नहीं लेना है। आप एग्जाम के लिए लिख के रखिए, एग्जाम में आपको इंटर बैंक देंगे, इंटर बैंक रेट मत लीजिएगा, एसबीआई का रेट देंगे मत लीजिएगा, आरबीआई का रेट देंगे मत लीजिएगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर हो गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आ जाइए। एक क्वेश्चन करा देता हूं ताकि आप एग्जाम में कर पाओ आराम से। चलिए एक काम कीजिए, ये क्वेश्चन को देखिए और इस क्वेश्चन का ये सब आप कर लोगे, हाँ ये कर ले। चलिए, आपको ड्यूटी कैलकुलेट करने बोला गया है। आपको अगर क्वेश्चन में सीआईएफ ऑलरेडी दिया हुआ है, ठीक है, अब बेसिक कस्टम ड्यूटी दिया हुआ है, सो आप मुझे बताइए, इसमें सब छोड़ दीजिए, आप मुझे बताइए रेट ऑफ एक्सचेंज कौन सा लोगे, आरबीआई लोगे, सीबीआईसी लोगे? सीबीआईसी लेंगे सर, बस उतना ही देखना था और कुछ नहीं है। बाकी मैं बताता हूं आपको, एक सेकेंड, ठीक है, हाँ चलिए, ये फुल फ्लेजेड क्वेश्चन है, इसको कर लीजिए, करिए। ये फुल फ्लेजेड क्वेश्चन है, इसको करिए, पूरा क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है। रेट ऑफ ड्यूटी लगाइए, रेट ऑफ एक्सचेंज लगाइए। देखिए मैंने आपको अभी तक कैलकुलेशन नहीं सिखाया है, लेकिन जैसे ही आपके पास सीआई वैल्यू आ जाता है ना, असेबल वैल्यू, उस पर आपको बेसिक कस्टम ड्यूटी कैलकुलेट करना पड़ता है। सर आपने क्यों नहीं सिखाया, ये मैं टाइप्स ऑफ ड्यूटीज चैप्टर में सिखाऊंगा। उसके बाद उस पर दस परसेंट सोशल वेलफेयर सरचार्ज लगता है, इस पे दस परसेंट सोशल वेलफेयर सरचार्ज लगता है। जो टोटल आता है उस पर आपको आईजीएसटी पे करना पड़ता है, बस इतना ध्यान रखिएगा। बाकी मैं आपको टाइप्स ऑफ ड्यूटीज चैप्टर में पढ़ाऊंगा। अभी तक मैंने आपको सिर्फ असेबल वैल्यू कैलकुलेट करना सिखाया है, ये सब मैंने आपको सिखाया नहीं है, ठीक है। आप मुझे बस एक बात बता दीजिए, ठीक है, सब छोड़ दीजिए, कुछ कैलकुलेट मत कीजिए। आप मुझे एक बात बताइए, rate of duty and rate of exchange बता दीजिए बस। रेट ऑफ ड्यूटी कौन सा लगेगा, रेट ऑफ एक्सचेंज कौन सा लगेगा, बस इतना बता दीजिए। ये रेट ऑफ ड्यूटी दिया हुआ है, ये रेट ऑफ एक्सचेंज दिया हुआ है, कौन सा लगेगा वो बताइए। गुड्स एयर से आए हैं, एयर से आए हैं तो रेट ऑफ ड्यूटी होता है बिल ऑफ एंट्री और arrival date whichever is later. Sir bill of entry का डेट क्या है? अराइवल डेट इज ट्वेंटी सेकेंड, ये अराइवल है। सर बिल ऑफ एंट्री ये है, ये बिल ऑफ एंट्री है। लेटर कौन सा है? ये है, तो सर दस परसेंट लगेगा। एक्सचेंज में आपको, अरे यहां सीबीआईसी वर्ड मिसिंग हो गया सर, ये क्या हो गया है, ठीक है, आप सीबीआईसी वर्ड लिख लीजिए, ठीक है। अब सुनिए, इसको काट दीजिए, ठीक है, इसको अगर मैं काट देता हूं तो क्यों, क्योंकि आरबीआई का रेट तो हमें देखना ही नहीं है। तो इन दोनों में अर्लियर कौन सा है? एक्सचेंज हमेशा ई फॉर अर्लियर होता है। अर्लियर कौन सा है सर? आपको अर्लीस्ट बिल लेना है, अर्लीस्ट बिल, तो सर सेवेंटी रुपीज होगा। क्या ये पॉइंट क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया है? क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं?
यस सर, पॉइंट क्लियरली समझ में आ गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सुनिए, अब आ जाइए टेक्स्ट बुक में, वापस आ जाइए chartbook में। अब अगर आप आगे देखोगे तो इधर लिखा हुआ है the provision above is not applicable to baggage goods imported by post और कोरियर। क्यों सर? क्योंकि बैगेज पोस्ट कोरियर के लिए अलग प्रोविजंस एप्लीकेबल होते हैं, अलग provision baggage post and courier के चैप्टर में डिस्कस करेंगे। ठीक है सर, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आ जाइए, अब अगर आप देखोगे तो इस चैप्टर में एक सेक्शन नंबर 19 आता है। सर सेक्शन नंबर 19 क्या बोलता है? सेक्शन नंबर 19 बोलता है special provision for classification of set of articles and accessories. मतलब अगर इंडिया के बाहर से समझ लीजिए ऐसे आपने एक्सेसरीज वगैरह मंगाए हैं और सारे सेट में आ गए, एक साथ आए हैं, मतलब आपने एक शेविंग किट मंगाया जिसमें बेसिकली ये सब कुछ एक साथ आया है, एक सेट में आया है, सेट में, तो सर अगर एक सेट आपने मंगाया है तो उस पर क्या रेट ऑफ ड्यूटी लगेगा? चलिए इसके लिए मैं आपको बुक से एक एग्जांपल कराता हूं, समझ में आ जाएगा। चलिए आ जाइए इधर। अगर आप देखोगे इधर तो समझ लीजिए आपने इंडिया के बाहर से मंगाया shaving kit, have been imported into India and rate of duty as applicable to the shaving kit is not present in the custom tariff act. Rate of duty shaving kit पे क्या लगेगा वैसा कस्टम टैरिफ एक्ट में नहीं लिखा हुआ है, लेकिन कस्टम टैरिफ एक्ट में अलग अलग आइटम का क्या रेट ऑफ ड्यूटी लगेगा वो बताया गया है। It consist of multiple article, total value of the shaving kit is rupees five hundred. कितना है टोटल वैल्यू? पांच सौ रुपए है सर। ठीक है सर, अब सुनिए, शेविंग किट का पांच सौ रुपए है, ठीक है, समझ लीजिए। अब इधर क्वेश्चन देखिए, इन, इन, इन लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, ये बोल रहे हैं सेक्शन नंबर 19 बोलता है आर्टिकल्स अगर लायबल है to the duty with reference to quantity then chargeable to that duty. Sir quantity wise valuation क्या होता है? इंडिया के बाहर से एक रिमोट लाओगे बोला गया है दस रुपए लगेंगे, परसेंटेज वैल्यूएशन नहीं है, क्वांटिटी के हिसाब से है। एक क्वांटिटी लाओगे दस रुपया, एक मोबाइल लाओगे पचास रुपया, ऐसा बोला गया है। समझ लीजिए आपने इंडिया के बाहर से ये सारे आइटम्स मंगा लिए और ये पूरा सेट आया है शेविंग किट का जिसका पांच सौ रुपया है। अब इस पे क्या रेट ऑफ ड्यूटी लगेगा, क्या ड्यूटी लगेगा वो समझ में नहीं आ रहा। हर एक आइटम का अलग अलग रेट ऑफ ड्यूटी प्रेस्क्राइब्ड है। शेविंग किट पे बोला हुआ है दस रुपए लगते हैं, ब्रश पे बोला हुआ है बीस रुपए लगते हैं, रेजर पे तीस रुपया बोला हुआ है, शेविंग लोशन पे चालीस। अब मुझे एक बात बताइए, अगर आपने एक शेविंग किट मंगाया जिसमें चार आइटम है और उसका टोटल अमाउंट पांच सौ रुपए का शेविंग किट है तो उस पर क्या ड्यूटी लगेगा? इन्होंने बोला बस सिंपल सा बात है, दस रुपए, बीस रुपए, तीस रुपए, चालीस रुपए, चारों को ऐड कर दीजिए, हो गया, सौ रुपए का ड्यूटी लगेगा शेविंग किट के ऊपर।
ठीक है सर, यही बोला गया है यहाँ पे कि अगर articles are liable to duty with reference to quantity तो it is chargeable to that duty. That duty मतलब जो ड्यूटी बोला गया है हर एक आइटम का उसको ऐड करना। तो आपने इंडिया के बाहर से पांच सौ रुपए का शेविंग किट मंगाया, इस पे दस रुपए एप्लीकेबल है, इस पे बीस रुपए, इस पे तीस रुपए, इस पे चालीस रुपए, तो चारों को ऐड कीजिए, ड्यूटी निकल के आ जाएगा। ठीक है सर। उसके बाद अगर आपने एक ऐसा सेट मंगाया है जिसमें बोला गया है articles are liable to duty with reference to value and liable to same rate, Baba percentage wise value पे जीएसटी रेट लग, sorry custom duty is on the value, ठीक है, और सारे पे सेम रेट है। ठीक है, एग्जांपल दिखाता हूं, इसको छोड़िए, सेकंड एग्जांपल में आ जाइए। समझ लीजिए आपने इंडिया के बाहर से एक शेविंग किट मंगाया पांच सौ रुपए का, ठीक है सर। अब शेविंग क्रीम, ब्रश, रेजर और शेविंग लोशन आया है, हर एक पे टेन परसेंट अप्लीकेबल है। तो इन्होंने बोला है पांच सौ रुपए पे सीधा सीधा टेन परसेंट लगाइए, पचास रुपए ड्यूटी निकल के आ गया। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। उसके बाद, उसके बाद ये एग्जाम्पल छोड़ दीजिए। अब आप, अब हम लोग थर्ड एग्जाम्पल में जाएंगे। Articles are liable to duty with reference to value, मतलब परसेंटेज दिया हुआ है ऑफ द वैल्यू, बट हर एक आइटम पे डिफरेंट डिफरेंट रेट एप्लीकेबल है। समझ लीजिए इस एग्जाम्पल को देखिए आप सर, शेविंग किट पे क्रीम पे लगता है दस परसेंट, ब्रश पे लगता है बीस परसेंट, रेजर पे लगता है तीस परसेंट, लोशन पे लगता है चालीस परसेंट। पांच सौ रुपए का आपने एक शेविंग किट मंगाया है, आपने एक शेविंग किट पांच सौ रुपए का मंगाया है। अब बताइए क्या रेट ऑफ ड्यूटी लगेगा? इन्होंने बोला हाईएस्ट रेट लगा देना। आप मुझे बताइए हाईएस्ट रेट क्या है? फोर्टी परसेंट, और इस पे फोर्टी परसेंट लगा दिया। ठीक है सर, ये थर्ड एग्जाम्पल भी समझ में आ गया। अगर अमाउंट वाइज मतलब क्वांटिटी वाइज वैल्यूएशन बोला हुआ है, क्वांटिटी पे कितना कितना रुपया लगेगा सारा टोटल कर देना। सर अगर सेम रेट बोला हुआ है एक रेट लगा देना, अलग अलग रेट बोला हुआ है हाईएस्ट रेट लगा देना। ठीक है सर, और समझा दीजिए। और देखिए articles not liable to duty, समझ लीजिए आपने इंडिया के बाहर से शेविंग किट मंगाया पांच सौ रुपए का, उसमें एक आइटम के ऊपर समझ लीजिए शेविंग लोशन के ऊपर ड्यूटी एप्लीकेबल नहीं है, लेकिन बाकी के ऊपर टेन परसेंट है, तो पूरा पांच सौ रुपए के ऊपर दस परसेंट लगा दिया जाएगा। ठीक है सर। सर समझ लीजिए अब थर्ड एग्जाम, फोर्थ एग्जाम्पल छोड़िए सर, नेक्स्ट एग्जाम्पल में आ जाइए। समझ लीजिए शेविंग लोशन पे कोई ड्यूटी एप्लीकेबल नहीं है और सब पे अलग अलग रेट ऑफ ड्यूटी एप्लीकेबल है, तो आपको हाईएस्ट रेट लगा देना है, वन फिफ्टी आ जाएगा। पांच सौ रुपए के ऊपर आपने तीस परसेंट लगा दिया और आ गया वन फिफ्टी। क्या आप लोगों को ये पांच पॉइंट समझ में आ गए जो यहाँ पे देखिए, articles not liable to duty chargeable to duty at the rate at which articles liable to duty with reference to value are liable under clause B. Clause B आपको लगाना पड़ेगा। Yes sir, everyone over here सुनिए सर, एक बात बताइए, ये एग्जाम्पल कहाँ है? आपके पास टेक्स्ट बुक होगा, पेज नंबर फोर पॉइंट टू वन में है ये।
आपको एग्जाम के एक दिन पहले इस एग्जाम्पल को करके जाना है कि सर अगर आपको दिया हुआ है कि हर एक आइटम पे अलग अलग क्वांटिटी पे अलग अलग रेट ऑफ ड्यूटी बोला हुआ है, शेविंग किट पाँच सौ रुपए का मंगाया है, चारों को ऐड कीजिए, ड्यूटी निकल के आ जाएगा। सर अगर रेट सेम है तो आप एक ही रेट लगा दीजिए, काम खत्म। अगर अलग अलग रेट है और आर्टिकल सेट में ही आए हैं तो सर आपको हाईएस्ट रेट लगाना है। सर अगर रेट सेम है लेकिन एक आइटम पे रेट ऑफ ड्यूटी है ही नहीं, आपने सेट में मंगाया ना नालायक, तो पूरे अमाउंट के ऊपर सेम रेट ऑफ ड्यूटी आ जाएगा। सर अगर एक आइटम पे ड्यूटी है ही नहीं और अलग अलग रेट ऑफ ड्यूटी एप्लीकेबल है तो हाईएस्ट रेट ऑफ ड्यूटी लगा दीजिएगा। क्या ये एग्जाम्पल हंड्रेड परसेंट क्लियर है? क्या ये एग्जाम्पल हंड्रेड परसेंट क्लियर है? चलिए आई होप आप लोगों को ये क्लियरली समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं। इसमें बोला हुआ है एक्सेसरीज, पार्ट्स एंड इंप्लीमेंट। समझ लीजिए आपने इंडिया के बाहर से एक मोबाइल फोन मंगाया, मोबाइल फोन के साथ एक चार्जर फ्री आ गया, ठीक है सर। मोबाइल फोन के साथ अगर चार्जर फ्री आया है तो मोबाइल और चार्जर का वैल्यूएशन बताइए। ये बोल रहे हैं यहाँ पे कि अगर आपने इंडिया के बाहर से कुछ सामान मंगाया और उसके बाद कोई एक्सेसरी आया है या कोई पार्ट आया है या कोई इम्प्लीमेंट्स आया है तो उसका क्या करना है। समझ लीजिए आपने एक मोबाइल फोन मंगा, एक बाइक मंगाया और बाइक के साथ समझ लीजिए कोई पार्ट साथ में दे दिया है तो क्या होगा। इन्होंने बताया अगर accessories, parts and implements compulsorily supplied along, मतलब फोन के साथ चार्जेस साथ में कंपल्सरीली दिया है और कोई सेपरेट चार्जेस नहीं दिया गया है, तो main article and accessories parts will be chargeable at the same rate of duty. मतलब मोबाइल आया, मोबाइल के साथ एक चार्जर भी आया और चार्जर साथ में फ्री में दिया, चार्जर के लिए कोई अलग चार्जेस नहीं लिया गया, तो ये बोल रहा है कंपलसरी दिया है और सर चार्जर के लिए कोई सेपरेट चार्ज नहीं लिया गया, तो मेन आर्टिकल एंड एक्सेसरी को सेम रेट ऑफ ड्यूटी लगेगा। मतलब मेन आर्टिकल पे जो रेट ऑफ ड्यूटी लगेगा वही एक्सेसरीज को लगा दिया जाएगा। ठीक है सर। अगर कंपल्सरीली दिया गया है और सेपरेटली चार्ज भी किया गया है, आप मुझे बता, बत, बत, बात बताइए, मोबाइल दिया और मोबाइल के साथ समझ लीजिए कोई एक्सेसरी दिया, एक एयरपोर्ट दे दिया साथ में, सर ये कौन है, ये मेरी वाइफ है, ठीक है छोड़ दे, हाँ सर ठीक है, मोबाइल है और मोबाइल के साथ एक एक्सेसरी समझ लीजिए एयरपोर्ट एक साथ में दिया है, एयरपोर्ट के लिए बोला कंपलसरी ले लेना तो पड़ेगा लेकिन अलग चार्जेस लिया है। सर मोबाइल के लिए अलग लिया, एयरपोर्ट के लिए अलग चार्जेस लिया है, तो अलग अलग रेट ऑफ ड्यूटी लगेगा, बस इतना ही बोला है। Sir main article and accessories chargeable at their individual rate. अगर सर ये दोनों साथ में दिया और अलग अलग चार्जेस नहीं लिया गया, सर कंपलसरी साथ में दिया, अलग चार्ज इसके एक्सेसरी के लिए नहीं दिया गया, तो सर एक ही रेट ऑफ ड्यूटी लगेगा, मोबाइल का रेट ऑफ ड्यूटी। अलग अलग सर दोनों को कंपलसरी दिया गया लेकिन अलग अलग चार्ज किया गया है तो अलग अलग रेट ऑफ ड्यूटी लगेगा। ठीक है सर।
अगर एक्सेसरीज ऑप्शनल दिया गया है और कोई सेपरेट चार्ज नहीं लिया गया है, मुझे एक बात बताइए, बोला मोबाइल के साथ एयरपोर्ट तो मिलेगा ही, लेना है तो लो, नहीं लेना है तो फेंक के चले जाओ, क्या रेट ऑफ ड्यूटी लगेगा? हाईएस्ट रेट ऑफ ड्यूटी लगेगा। ये nothing other than mix supply है सर। और इन्होंने बोला है इफ ऑप्शनली सप्लाइड है, लेना है तो लो, नहीं लेना है मत लो, ये तो कॉम्बो है सर। उन्होंने एक कॉम्बो बना दिया और बोला लेना है तो साथ में लो, नहीं लेना है मत लो, जो चाहिए ले लो, लेकिन ये कॉम्बो तो रहेगा ही, मतलब इतना तो आपको ऑप्शनल है, नहीं लेना है मत लो, छोड़ दो। तो इन्होंने बोला है main article and accessories chargeable at highest rate of duty. ठीक है सर। उसके बाद if accessories are optionally supplied along and chargeable separately, sir optional है, लेना है तो लीजिए, अगर लोगे तो चार्जेस लगेंगे। अरे सर तब तो अलग अलग सप्लाई हो गया ना, ऑप्शनल है, लेना है तो लो। मैं मैं एप्पल स्टोर में गया, उन्होंने बोला लेना है तो लो, मत लेना है मत लो, लोगे तो अलग चार्जेस लगेंगे, अलग अलग चार्जेस तो अलग अलग लगेंगे ना। Sir main article and accessories at their respective rate of duty. आपको इतना ही ध्यान रखना है। अगर समझ लीजिए हेडफोन साथ में फ्री में दिया और बोला फ्री में दिया, कोई चार्जेस नहीं लिए, तो सर मेन आर्टिकल का प्राइस लगा दीजिएगा। ठीक है sir, same rate of duty, मतलब जो rate of duty main article पे लग रहा है वही एक्सेसरी पे लगा दीजिएगा। सर अगर समझ लीजिए कंपल्सरी दिया है लेकिन अलग अलग चार्जेस लिए हैं तो अलग अलग रेट लगेंगे, इसका रेट इस पे लगेगा, इसका रेट इस पे लगेगा। ठीक है सर। अगर एक्सेसरीज ऑप्शनली सप्लाइड अलोंग है, ऑप्शनली मतलब लेना है तो लीजिए, नहीं लेना है मत लीजिए, लेकिन चार्ज हम अलग से नहीं कर रहे हैं, हम साथ में ही दे रहे हैं। मतलब उसने ऑलरेडी फोन में एक कॉम्बो बना दिया है, फोन प्लस एयरपोर्ट का एक कॉम्बो बना दिया है, तो इसमें लगेगा हाईएस्ट रेट ऑफ ड्यूटी। ठीक है सर। अगर एक्सेसरीज बोला है ऑप्शनल है, लेना है तो लीजिए सर। मोबाइल के साथ पावर बैंक सर आपको लेना है तो लीजिए, पावर बैंक लोगे तो अलग चार्जेस लगेंगे। अगर सर अलग अलग आइटम ही है, अलग अलग चार्जेस ही लग रहा है, तो अलग अलग चार्जेस लगा, अलग अलग रेट ऑफ ड्यूटी लगाइए ना। बोल रहा है chargeable at their respective rate. I hope आप लोगों को एक्सेसरीज वाला बात समझ में आ गया होगा। यस सर, पॉइंट क्लियर हो गया है। एक बार एग्जाम से पहले पढ़िएगा, नहीं तो भूल जाओगे। अब सुनिए, मैंने आपको अभी तक क्या सिखाया कि अगर इंडिया के बाहर से इंपोर्ट करते हैं तो आपको कस्टम ड्यूटी देना होता है on the CIF value multiplied by rate of duty into rate of exchange. मैंने आपको सीआईएफ निकालना सिखा दिया, मैंने आपको रेट ऑफ ड्यूटी, किस दिन का रेट ऑफ ड्यूटी लेना है, किस दिन का रेट ऑफ एक्सचेंज लेना है, वो सिखा दिया। सेक्शन नंबर 14 में हमने ये सीख लिया। अब सुनिए, सेक्शन नंबर 15 मैंने ये आपको सिखा दिया। Section number 16 rate of duty with respect to exports वगैरह की बात करता है, वो भी सिखा दिया आपको। अब सुनिए सर, एक बात बताइए मुझे, अगर मैं एक्सपोर्ट करता हूं, इंडिया से एक्सपोर्ट कर रहा हूं, तो बेटा एक बात याद रखना, आप जब एक्सपोर्ट करते हो इंडियन पोर्ट से जब एक्सपोर्ट कर रहे हो यूएस पोर्ट, समझ लीजिए आप भेज रहे हो ऑस्ट्रेलिया, तो आपको हमेशा एक बात याद रखना है, इधर लेना होगा सी I F नहीं लेना है, ये तो एफओबी होता है ना, आपको एफओबी वैल्यू लेना है। जब इंपोर्ट करते हो आपको सीआईएफ वैल्यू लेना होता है, जब एक्सपोर्ट करते हो तो आपको हमेशा ध्यान रखना है, एक्सपोर्ट करने के समय at the port of exportation value लिया जाता है। Sir at the port of exportation value मतलब ये रहा, ये रहा। फॉर एक्सपोर्ट फ्रॉम इंडिया अगर होता है at the time and place of exportation लिया जाता है। अगर इंडिया से एक्सपोर्ट कर रहे हो तो आपको बोला गया है, देखिए इंपोर्ट करते हो तो at the place of importation CIF value, export करते हो तो बस इतना ही है, एफओबी लीजिएगा, इंडियन पोर्ट पे FOB value multiplied by rate of exchange into rate of duty. Rate of exchange and rate of duty जो मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया है एक्सपोर्ट का केस में, बस आपको सीआईएफ नहीं लेना है, एफओबी वैल्यू लेना है। सर एक क्वेश्चन करा दीजिए ना, समझ में आ जाएगा। यस बाबा, एक क्वेश्चन करा देता हूं, इजीली समझ में आ जाएगा। जस्ट ए मिनट, देखिए इधर ये रहा, ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन को कीजिए, दो मिनट दे रहा हूं। क्या दो मिनट दे रहे हो सर? एफओबी वैल्यू दिया हुआ है, एफओबी वैल्यू लेना है। अब इधर शिपिंग बिल का प्रेजेंटेशन डेट कौन सा है, ये शिपिंग बिल का डेट है, ठीक है, और ये लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर दिया है ऑफिसर ने, ये लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर का डेट है। रेट ऑफ ड्यूटी, ड्यूटी हमेशा डेफर होता है, शिपिंग बिल और late of export order whichever is later, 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 rate of duty later. Sir rate of exchange earlier, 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 earlier मतलब सर पहला बिल शिपिंग बिल, तो आपको करना है एक लाख, एक लाख को मल्टीप्लाई करना होगा सेवेंटी रुपीज से, इंडियन रुपीज आएगा, उस पर आठ परसेंट ड्यूटी मैंने आपको बता दिया, आठ परसेंट ड्यूटी लगाना होगा। डन सर, पॉइंट क्लियर है। एक काम कीजिए, एक और क्वेश्चन है यहाँ पे, ये तो सेम है, ये सेम है, इसको क्या कराऊं मैं, ये कर ले, चल क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन फटाफट कीजिए, एक मिनट का टाइम दे रहा हूं, फटाफट कीजिए, फटाफट कीजिए। डन सर, हो गया। सुनिए, आपको सीआईएफ नहीं लेना है, आपको एफओबी लेना है, ठीक है, एफओबी ले लीजिएगा। Shipping bill presentation twenty nine April, shipping bill का डेट है ये। PO gave late export order on second, ये लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर का डेट है, ठीक है सर। अब सुनिए, rate of duty, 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 duty हमेशा डेफर होता है, डेफर मतलब जो बाद में है, एक्सचेंज हमेशा अर्लियर होता है, अर्लियर ये रहा, अर्लियर मतलब शिपिंग बिल, ठीक है सर। तो two lakh US dollar Australian dollar लेना है, टू लाख को मल्टीप्लाई करना है सेवेंटी से, मल्टीप्लाइड बाय टेन परसेंट, टू लाख लेना है मतलब multiplied by seventy multiplied by ten percent, आपका ड्यूटी आ गया।
क्लियर है सर, क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? यस सर, समझ में आ गया है। अब सुनिए, अब बाबा मैंने आपको कस्टम्स में एक्सपोर्ट वैल्यूएशन सिखा दिया, इंपोर्ट वैल्यूएशन सिखा दिया, rate of exchange, rate of duty निकालना सिखा दिया, बस खत्म। हमने वैल्यूएशन चैप्टर में क्या क्या पढ़ा? वैल्यूएशन चैप्टर में जब आप इंपोर्ट करते हो तो इंपोर्ट करने पे आपको कस्टम ड्यूटी देना पड़ता है। Custom duty is equal to, custom duty किस पे देते हो? C I value multiplied by rate of duty into rate of exchange. मैंने आपको ये सिखा दिया इंपोर्ट करने पे। एक्सपोर्ट करने पे आपको देना पड़ता है सर कस्टम ड्यूटी, जो एक्सपोर्ट ड्यूटी होता है उसको बोलते हैं एफओबी वैल्यू पे multiplied by rate of duty into rate of exchange. ये सर ये पॉइंट भी क्लियर है, ठीक है। मैंने आपको उसके अलावा आर्टिकल्स इन ए सेट का स्टोरी भी बता दिया। मेरे को एक छोटा सा पॉइंट याद आया है जो मैं आपको समझाना चाहता हूं। सर क्या समझाना चाहते हो? सुनिए, यहां जब मैंने आपको डिडक्टिव वैल्यू पढ़ाया था कि सर इंडिया इंडिया में जो सेलिंग प्राइस होगा, इंडिया में जो सेलिंग प्राइस होगा उससे हम लोग को एक्सपेंस डिडक्ट करते हुए पोर्ट का वैल्यू पे आना है। क्या आपको याद आ रहा है? क्या आपको ये पॉइंट याद आ रहा है कि इंडिया में जो सेलिंग प्राइस होगा उससे डिडक्ट करते हुए हमें पोर्ट के वैल्यू पे आना है? यस एवरीवन, क्या आपको ये पॉइंट याद आ रहा है? इंडिया में जो सेलिंग प्राइस होगा उससे हमें डिडक्ट करते हुए पोर्ट के वैल्यू पे आना है। यस सर, ये पॉइंट हमें याद आ रहा है। अब सुनिए, इंडिया का कौन सा प्राइस लेंगे? Resale unit price in greatest aggregate quantity लेंगे। सर ग्रेटेस्ट एग्रीगेट क्वांटिटी मतलब, सुनिए मैं आपको समझाता हूं। इंडिया का जो रीसेल प्राइस होगा वो ग्रेटेस्ट एग्रीगेट क्वांटिटी में जो सेल हुआ होगा वो लेना है। देखिए अगर आप यहां देखोगे इंडिया का रीसेल प्राइस हमें लेना है। इंडिया का रीसेल प्राइस कौन सा लेंगे? सौ में भी बिकता है वो सामान, 95 में भी बिकता है वो सामान और नब्बे में भी बिकता है। अगर कोई एक व्यक्ति एक से दस यूनिट लेता है तो सौ रुपए में बिकता है। अगर मैं किसी आदमी को ग्यारह से पच्चीस यूनिट भेजता हूं तो मैं 95 लेता हूं। अगर मैं किसी व्यक्ति को मोर देन 25 यूनिट्स बेचता हूं तो मैं उससे नब्बे रुपए लेता हूं। बताइए ग्रेटेस्ट एग्रीगेट क्वांटिटी कैसे निकालोगे? सुनिए सर, सौ रुपए में मैंने क्या किया, टेन इंटू फाइव यूनिट्स मतलब पचास यूनिट बेचे, प्लस पांच यूनिट, पांच सेल किए, पांच लोगों को सेल किया तीन यूनिट, तो पंद्रह यूनिट मतलब पैंसठ यूनिट बेचे हैं। सर नंबर ऑफ सेल पांच सेल हुआ है ग्यारह यूनिट्स का, पचपन सेल, पचपन मतलब क्वांटिटी बिका है, ठीक है, नाइन्टी फाइव रुपीज में पचपन क्वांटिटी बिका है। सर एक सेल हुआ तीस यूनिट का, एक सेल हुआ पचास यूनिट का, अस्सी यूनिट बिका है कितने? नब्बे रुपए में। अब मुझे एक बात बताइए, ग्रेटेस्ट एग्रीगेट क्वांटिटी सबसे ज्यादा यूनिट कौन लेके गया? सर मोस्ट क्वांटिटी तो अस्सी यूनिट बिके हैं और अस्सी यूनिट का बेचने का प्राइस क्या था? नब्बे रुपए थे। तो आपने जब बेचा किसी को, greatest aggregate quantity, highest amount of sale ग्रेटेस्ट एग्रीगेट क्वांटिटी में कौन लेके गया? सर इधर एक सेल हुआ था, दो सेल हुए हैं, 80 यूनिट बिके हैं नब्बे रुपए में, तो आपको 80 यूनिट जो 90 में बिका है, देखिए इधर ग्रेटेस्ट एग्रीगेट क्वांटिटी पैंसठ था, इधर ग्रेटेस्ट एग्रीगेट क्वांटिटी पचपन था, इधर ग्रेटेस्ट एग्रीगेट क्वांटिटी कितना है अस्सी रुपया। अस्सी रुपए में कितना यूनिट्स बिका था? अस्सी रुपए में क्या सेलिंग प्राइस था? जब अस्सी यूनिट बिका, ग्रेटेस्ट एग्रीगेट क्वांटिटी बिका, तो क्या सेलिंग प्राइस था? नब्बे रुपए था। ऑफिसर क्या करेगा, इधर नब्बे रुपए लेगा, उससे एक्सपेंस डिडक्ट करते हुए असेसेबल वैल्यू पे पहुंच जाएगा। आपको ग्रेटेस्ट एग्रीगेट क्वांटिटी लेना है कि सर एग्रीगेट कितना यूनिट ज्यादा सेल हुआ, मतलब हाईएस्ट सेल। सर इधर तो पचास यूनिट बिके थे, इधर अस्सी यूनिट इस प्राइस में, आ, इस प्राइस में सिर्फ पैंसठ यूनिट बिके हैं, इस प्राइस में पचपन यूनिट बिके हैं, इस प्राइस में अस्सी यूनिट बिके हैं। सर ग्रेटेस्ट क्वांटिटी किस प्राइस में बिके हैं? नाइंटी रुपीज में अस्सी यूनिट सबसे ज्यादा बिके हैं। नब्बे रुपए में यह सामान सबसे ज्यादा बिकता है, मतलब ये थॉट है। ये सामान कितने रुपए में सबसे ज्यादा बिका है, मतलब आपने जब नब्बे रुपए में बेचा तो हाईएस्ट सेल हुआ, तो सर आपको इधर नब्बे रुपए लेना है। क्या ये पॉइंट आपको समझ में आ गया, greatest aggregate quantity? Yes sir, ये पॉइंट समझ में आ गया है। देखिए बाबा, अब बस आपको टेक्स्ट बुक पढ़ लेना है आराम से, क्वेश्चन आंसर सॉल्व कर लेना है और हमारा चैप्टर यहां पे डन है। राइट एवरीवन, यहां मैं अपना chapter of valuation under customs का पूरा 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 डिस्कशन क्लोज करता हूं। कॉन्ग्रेचुलेशंस पीपल, चैप्टर खत्म।